Hello everyone, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel Nitin Sharma maths और मैं हूं आपका दोस्त नितिन। एक बार फिर से हाजिर है, लगातार बैक टू बैक एक के बाद एक प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन लेकर आपके सामने आ रहे हैं। और आज हम D double S B T G T maths तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस फीमेल Shift वन का पेपर सॉल्यूशन आपके सामने लेकर हाजिर है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, D double S B T G T maths तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस female shift one paper solution number five. जी हाँ, इससे पहले हमने D double S B T G T math दो हज़ार इक्कीस के चार पेपर के सॉल्यूशंस ऑलरेडी कवर कर लिए हैं, आपने देख भी लिए होंगे। अगर नहीं देखें तो आप जरूर देखिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट का लिंक आपको मिलेगा जिसमें आपको D double S B T G T maths के सभी प्रीवियस ईयर्स पेपर के सॉल्यूशंस मिल जाएंगे। और एक ही क्लास के अंदर, जी हाँ, एक ही क्लास में कंप्लीट पेपर का सॉल्यूशन कवर करेंगे एक से लेकर सौ तक। और ये रहने वाला है पेपर सॉल्यूशन नंबर फाइव। ठीक इससे पहले हमने D double S B T G T maths दस नौ दो हज़ार इक्कीस फीमेल Shift सेकंड का पेपर सॉल्यूशन नंबर वन कवर किया है। ठीक उसके बाद हमने चार नौ दो हज़ार इक्कीस male shift one paper solution number two हमने कवर किया था। और इसके बाद हमने नंबर थर्ड और फोर्थ ये दोनों पेपर भी हमने कवर कर लिए। तो कुल मिलाकर अपन ने चार प्रीवियस ईयर्स पेपर के सॉल्यूशंस कवर कर लिए हैं। और अब बढ़ते हैं previous years paper solution number five की तरफ। ये फाइव अपना आज रहने वाला है, ठीक है ना। और इस प्लेलिस्ट को आप जरूर विजिट कीजिएगा। और अगर आपने ये वाला वीडियो देखना स्टार्ट कर दिया तो इसको पूरा देखें, और इसको देखने के बाद जो बाकी के प्रीवियस ईयर्स पेपर सॉल्यूशन है उनको भी आप जरूर देखिएगा, ठीक है ना। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन जरूर दबाना और वहां पर एक ऑल वाला बटन जरूर ऑन कर ले, ताकि जब भी नया वीडियो आए, नया अपडेट आए, आपको इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिले, आप देख पाएँ। आपको कोई भी बात पसंद आती है तो ज़रूर उसको लाइक करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें, है ना। क्योंकि इतनी मेहनत से चीज़ें तैयार होती हैं तो हम चाहते हैं कि आप उन चीज़ों को आगे तक फॉरवर्ड करें, कहीं ना कहीं आपके लिए और दूसरे दोस्तों के लिए भी आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा, ठीक है ना। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके चलें। और आपने अभी तक हमारे application Nitin Sharma maths app को डाउनलोड नहीं किया तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। इस ऐप को डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। साथ के साथ अगर आप चाहें तो गूगल प्ले स्टोर से भी इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। हमें WhatsApp करेंगे तो वहाँ पर भी आपको ऐप डाउनलोड करने का लिंक मिल जाएगा। और ये ऐप आप, ये वाला ऐप आपको इसलिए ज़रूर डाउनलोड करना है क्योंकि आपको जब ये प्रीवियस पेपर सॉल्यूशंस हम करा देंगे उसके बाद आप इसकी पीडीएफ फाइल की तरफ भागोगे। आप देख पा रहे हैं कि पूरा का पूरा पेपर कंप्यूटर द्वारा टाइप किया हुआ है, बहुत बढ़िया तरीके से टाइप किया हुआ है। डी डबल एस बी के ओरिजिनल पेपर जो आते हैं उनके बहुत बारीक फॉन्ट होते हैं, उनमें कुछ गलतियाँ भी होती हैं, तो आप ठीक से पढ़ नहीं पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे। तो इस प्रकार का पेपर अगर आपको चाहिए पीडीएफ फाइल में तो उसके लिए आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। जैसे ही आप हमारा ऐप, हमारे एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करेंगे तो ऐप ओपन होते ही सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में तीन डंडियां मिलेगी, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर एक free study material section open होगा। जैसे ही आप उस फ्री स्टडी मटेरियल में जाओगे तो वहाँ पर आपको DSSSB Tgt Maths के नाम से एक फोल्डर मिलेगा। उस फोल्डर में आपको DSSSB Tgt Maths का सिलेबस भी मिलेगा, साथ के साथ जितने भी प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन हमने करवाए हैं उनके सबकी पीडीएफ फाइल आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो इस ऐप को आप जरूर डाउनलोड करें और पीडीएफ फाइल को कैसे लेते हैं वो तरीका मैंने आपको बता दिया। फिर बाद में आप कमेंट करते हैं सर पीडीएफ फाइल नहीं मिल रही है, तो ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिली हुई है, आप इसको जरूर देखिएगा। चलिए बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ। और प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन लगातार दिए जा रहे हैं आपको। आप देखेंगे अगर आपने पिछले प्रीवियस सॉल्यूशन भी देखकर आपने देखे हैं तो बहुत से कॉन्सेप्ट ऐसे हैं जो लगातार किसी दूसरे पेपर में काम आ रहे हैं। तो जो कॉन्सेप्ट आप सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, उनको नोट करके चलें, रिवीजन के समय आपको काम आएंगे। फिलहाल इस प्रकार का क्वेश्चन भी ऑलरेडी हम पीछे किसी ना किसी पेपर सॉल्यूशन में कवर कर चुके हैं। कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, टोटली फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है और ये सब चीज़ें आपको क्लास में करवाई हुई है। देख, आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन देखते ही मालूम हो जाए क्या कह रहा है। देखिए, find out the number of equivalence relations that can be defined by this set. एक सेट में तीन एलिमेंट है, फोर फाइव सिक्स। इन थ्री एलिमेंट से कितने इक्विवेलेंस रिलेशन बनाए जा सकते हैं? इसका एक सिंपल सा फॉर्मूला है और ये फॉर्मूला क्या कहता है, अगर किसी सेट में तीन एलिमेंट है और तो उसके लिए क्या कॉन्सेप्ट काम करेगा, और तीन से कम है, दो है, एक है, तो सबके लिए बता रहा हूं मैं आपको। N less than equal to three, n का मतलब यहां पर होता है number of elements in the given set. अगर n की वैल्यू तीन है या तीन से कम है, एक है, दो है, तो सब पे काम करेगा, तीन तक काम करेगा, तीन से ज्यादा पे काम नहीं करेगा। तो नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशन का जो कॉन्सेप्ट है, number of equivalence, number of equivalence relation, number of equivalence relations that's equal to two की power n minus n। Yes, ये वाला फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे। इस फॉर्मूले से डायरेक्ट आपको नंबर ऑफ इक्विवेलेंस रिलेशन मालूम हो जाएगा। n यहां पर क्या है, number of elements in the given set. n less than equal to three पर काम करेगा ये। अब यहां पर तीन एलिमेंट है तो इसका मतलब अपने पास n की वैल्यू कितनी है, थ्री है। जैसे हम यहां पर n की वैल्यू पुट करेंगे, टू की पावर थ्री माइनस थ्री, दो की पावर तीन आठ होता है, आठ में तीन घटाएंगे तो फाइव, यानी कि अपना option number D is the right answer. तो इस प्रकार के सारे कॉन्सेप्ट आपको सिखा रखे, समझा रखे। Chapter number one sets and relation आपको जो पढ़ा है वहां पर मैंने number of equivalence relations, number of symmetric relation और reflexive relation, transitive relations etcetera सभी प्रकार के आ, ये जो रिलेशंस होते हैं उनकी शॉर्टकट फॉर्मूले रिजल्ट्स आपको सिखा रखे हैं। तो इनके अलावा ऐसे और भी बहुत सारे शॉर्टकट आपको बताए हुए, तो आप उनको जरूर नोट करके चले, आपके काम आएंगे, है ना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, calculate the number of asymptotes of the functions f x is equal to x upon में एक्स स्क्वायर माइनस वन। ये एक प्रकार का रैशनल फंक्शन आप देख पा रहे हैं, है ना। कैसा फंक्शन है ये दोस्तों? रैशनल फंक्शन है। रैशनल फंक्शन किस प्रकार का होता है? R x that's equal to P x upon में क्यू एक्स। इस प्रकार का फंक्शन क्या होता है? रैशनल फंक्शन, जहां पर कंडीशन ये होती है कि क्यू एक्स यानी कि denominator not equal to zero होता है। तो इस प्रकार का जो फंक्शन होता है वो रैशनल फंक्शन होता है। तो इस प्रकार के कॉन्सेप्ट, ये भी एक ट्रिकी कॉन्सेप्ट है, ट्रिक से निकालेंगे। सारे ट्रिक्स जो बता रहा हूं उनको नोट करके चले, बहुत काम आने वाले हैं। सबसे पहले तो अपन ये जानते हैं भैया एसिम्प्टोट्स क्या होता है। देखिए एसिम्प्टोट्स की अगर हम बात करें दोस्तों, एसिम्प्टोट्स होता क्या है पहले तो ये जान लेते हैं, है ना। एसिम्प्टोट्स होता क्या है? एसिम्प्टोट्स का मतलब होता है मेरे दोस्तों अनंत स्पर्श रेखा, अनंत स्पर्शी, एक प्रकार का टेंजेंट होता है कर्व के ऊपर जो किसी के इनफाइनाइट पॉइंट पर जाकर कर्व को टच करता है। तो इन एसिम्प्टोट्स क्या होता है? एक टेंजेंट लाइन होती है मेरे दोस्तों। एसिम्प्टोट्स क्या होता है? एक टेंजेंट लाइन होती है, और वहां कहां, वो कहां पर मिलती है? At infinity, at infinity. तो इस प्रकार का जो टेंजेंट लाइन होता है जो किसी कर्व को इन्फिनिटी पर टच करता है वो अपना एसिम्प्टोट्स कहलाता है। यह है एसिम्प्टोट्स का बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन। लेकिन अब एसिम्प्टोट्स की बात करें तो बेसिकली एसिम्प्टोट्स तीन प्रकार से होते हैं। मैं थोड़ा टाइप और एडवांस में कुछ चीज़ें एक्स्ट्रा बता के चलूँगा आपको, जो कहीं अदर क्वेश्चन में आपके काम आ सकती है। अगर हम एसिम्प्टोट्स को मान के चले, समझा के, समझ के चले, तो बेसिकली तीन प्रकार के एसिम्प्टोट्स होते हैं। एक तो हो, होता है horizontal, horizontal asymptotes, horizontal asymptotes, और फिर होता है वर्टिकल, वर्टिकल एसिम्प्टोट्स, ठीक है ना, और फिर एक अपना होता है ओब्लिक्यू, ओब्लिक्यू, ओब्लिक्यू मतलब तिरछा एक तरीके से। Horizontal parallel to the ground, you can say that parallel to the x axis. Vertical बोले तो vertical means perpendicular to the ground means parallel to y axis. और एसिम्प्टोट्स क्या होता है? तिरछा होता है एक प्रकार से। और इसका अगर हम समझने की कोशिश करें, बेसिक इसकी लाइन को अपन बेसिक इसको मैथमेटिकली डिफाइन करें तो इस प्रकार का होता है, y is equal to m x plus c. इस प्रकार का एसिम्प्टोट्स, इस प्रकार की स्ट्रेट लाइन होती है। M क्या होता है? Slope of the line, and c क्या होता है? c वहां पर इंटरसेप्ट ऑन वाई एक्सिस होता है, है ना। अगर हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स की बात करें तो इसकी इक्वेशन क्या होती है? Y is equal to a, upon suppose कर लेते हैं, a की वैल्यू जीरो भी हो सकती है, पॉजिटिव हो सकती है, नेगेटिव भी, क्योंकि y is equal to a है, y is equal to zero है, y is equal to five है, y is equal to three है। फॉर ग्राफ से समझते हैं ना, जैसे मान लो जी, मान लीजिए ये है y is equal to two, तो ये जो लाइन आप देख पा रहे हैं y is equal to two, ये क्या है? पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, तो तभी तो इसका नाम हॉरिजॉन्टल पड़ा है। हॉरिजॉन्टल बोले तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस। अब यहां पर लिख भी लीजिए आप, parallel to, parallel to x axis, है ना। मैं आपको टाइप वाइज समझा रहा हूँ सारा। तो एसिम्प्टोट्स क्या होता है, एक टेंजेंट लाइन होती है जो इन्फिनिटी पे टच करती है। हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स का मतलब जो पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है, बेसिकली इस प्रकार से लिखा जाता है। ए की वैल्यू जीरो हो सकती है, पॉजिटिव नेगेटिव एक्सेट्रा कुछ भी हो सकती है। अब बात कर ले वर्टिकल एसिम्प्टोट्स की, तो वर्टिकल एसिम्प्टोट्स कुछ इस प्रकार से होता है। एक्स इक्वल टू बी मान लेते हैं, बी की वैल्यू पॉजिटिव नेगेटिव जीरो कुछ भी हो सकती है। अब वर्टिकल है तो ये क्या होगा, पैरेलल टू वाई एक्सिस होगा, पैरेलल टू वाई एक्सिस होगा। और ऑब्लिक्यू इस प्रकार का ही अपना एक टेंजेंट लाइन होती है। एम क्या होता है, स्लोप होता है, C intercept on Y axis, इस प्रकार का। तो बेसिकली इस प्रकार तीन प्रकार से एसिम्प्टोट्स अपने देखने को मिलते हैं, है ना। मैं ये तो अपन ने बिल्कुल बेसिक आइडिया लिया है एसिम्प्टोट्स का। एक मैं आपको एग्जाम्पल से थोड़ा और समझाता हूँ, इस क्वेश्चन पर भी आएंगे, है ना। ये आप चीज़ें आप नोट करके चलना, ठीक है। अब देखिए मैं कुछ इन इसी क्वेश्चन में कुछ एग्जाम्पल से आपको चीज़ें समझाने की कोशिश करता हूँ। सपोज करो अपने पास एक फंक्शन है y is equal to one by x, इस क्वेश्चन पर भी आएंगे, फिलहाल एक थोड़ा एग्जाम्पल से और समझते हैं। सपोज करो अपने पास एक फंक्शन है y is equal to one by x, इसका ग्राफ कैसे बनेगा, जाना माना फंक्शन है तो बहुत सी किताबों में आपने पढ़ा होगा, एनसीईआरटी किताबों में भी ये बिल्कुल वेल नोन एग्जाम्पल है, काफ़ी किताबों में मिल जाता है। तो y is equal to x का ग्राफ कैसा होता है, y is equal to x का ग्राफ कुछ ऐसा होता है मेरे दोस्त, कुछ ऐसा होता है, बिल्कुल एक्स एक्सिस के क्लोज से गुजरता है, टच नहीं करता है, टच नहीं करता है। मैं थोड़ा और अच्छे से बनाता हूँ, टच तो नहीं करेगा, बिल्कुल इसके पास से गुजरता है, कुछ ऐसा, बिल्कुल एक्स एक्सिस के बिल्कुल क्लोज से गुजरता है, टच नहीं करता है, बट एट इन्फिनिटी कहीं ना कहीं ऐसा महसूस होता है कि इन्फिनिटी पर टच करता है, ऐसा होता है कुछ। इस साइड से भी बनता है। नेगेटिव पॉइंट्स के लिए इधर की तरफ ग्राफ बनेगा, पॉजिटिव पॉइंट्स के लिए ऊपर की तरफ, और नेगेटिव पॉइंट इधर चलेंगे तो नीचे की तरफ आएगा। ये किसका graph, y is equal to f x, y is equal to one by x का ग्राफ है, यानी कि एफ एक्स के अपने यहाँ अपना एफ एक्स क्या है यहाँ पर वन बाई एक्स, है ना, इसका ग्राफ है। अब देखिए ये अपना ग्राफ है। अब इस ग्राफ का एसिम्प्टोट्स कौन है, इस ग्राफ का एसिम्प्टोट्स कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ये अपनी क्या है, एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस, और एक्स एक्सिस की इक्वेशन क्या होती है, y is equal to zero. तो कहीं ना कहीं आप देख पा रहे हैं जैसे जैसे एक्स की वैल्यू यहाँ पर जीरो है तो वन टू थ्री फोर ऐसे जैसे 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 एक्स की वैल्यू को बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे एट इन्फिनिटी, जैसे जैसे एक्स की वैल्यू बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, तो कहीं ना कहीं ये जो एक्सिस है एक्स एक्सिस, इस कर्व को इस कर्व को इस कर्व को एट इन्फिनिटी पर टच करते हुए महसूस होगी। मतलब अपन ये कह सकते हैं कि जैसे जैसे एक्स की वैल्यू को बढ़ाएंगे, एक्स की वैल्यू, जाहिर सी बात है एक्स की वैल्यू बढ़ती जाएगी, तो वन अपॉन जैसे मान लो वन अपॉन टेन है, वन अपॉन हंड्रेड है, वन अपॉन वन थाउजेंड है, वन अपॉन वन करोड़ है, तो जैसे जैसे एक्स की वैल्यू बढ़ेगी कहीं ना कहीं ये पॉइंट बिल्कुल एक्स एक्सिस के क्लोज होता चला जाएगा।
ये कर्व कहीं ना कहीं एक्स एक्सिस को टच करते चले जाएगी। तो मतलब टेंजेंट एट इन्फिनिटी ही तो एसिम्प्टोट्स होता है। तो कहीं ना कहीं ये लाइन जो टेंजेंट का काम करेगी इस कर्व के लिए एट इन्फिनिटी, तो ये अपना एसिम्प्टोट्स है। कौन है ये? एक्स एक्सिस। इसकी इक्वेशन क्या है? Y is equal to zero. तो कहीं ना कहीं ये अपना एक एसिम्प्टोट्स है। और इधर एक्स के जब नेगेटिव करेंगे minus one, minus two, minus three इस प्रकार से, तो जैसे जैसे एक्स की वैल्यू नेगेटिव यानी कि माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच करेंगे तो भी कहीं ना कहीं ये जो एक्स एक्सिस है वो इस कर्व को टच करते हुए महसूस होगी। इधर एक्स की वैल्यू जब बढ़ती जाएगी प्लस इन्फिनिटी की तरफ तो भी टच करते हुए महसूस होगी। तो कहीं ना कहीं x axis in both the directions is asymptotes for this curve, वो इस फंक्शन का जो ग्राफ है, जो कर्व है उसको। इसी प्रकार वाई एक्सिस भी देखिए, जैसे जैसे y की वैल्यू बढ़ती जाएगी वन टू थ्री, जैसे जैसे y की वैल्यू बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी, और जैसे जैसे y infinity को अप्रोच करेगा, इन्फिनिटी की तरफ जाएगा, तो ये y axis ही कहीं ना कहीं इस कर्व को एट इन्फिनिटी, इन्फिनिटी पर टच करती महसूस होगी, कहीं ना कहीं एक एसिम्प्टोट्स का काम करेगी। तो अपनी ये y axis की इक्वेशन क्या है? X is equal to zero. तो कहीं ना कहीं x is equal to zero एक एसिम्प्टोट्स है, एक टेंजेंट लाइन है इन्फिनिटी पर इस कर्व के लिए। अब ये नेगेटिव वाई एक्सिस की बात करें तो negative minus one, minus two, minus three, तो जैसे जैसे y की वैल्यू नेगेटिव नेगेटिव बढ़ती जाएगी, माइनस इन्फिनिटी की तरफ अप्रोच करेगा y, तो ये जो वाई एक्सिस है इस कर्व को इन्फिनिटी पर टच करता महसूस होगा। तो कहीं ना कहीं ये वाई एक्सिस इस कर्व के लिए एक टेंजेंट है एट इन्फिनिटी, मीन्स एसिम्प्टोट्स है। तो कहीं ना कहीं अपने पास इस फंक्शन के लिए, इस फंक्शन के लिए जो वन बाई एक्स की फॉर्म में डिफाइंड है, इसके पास दो एसिम्प्टोट्स है, y is equal to zero यानी कि x axis, x is equal to zero यानी कि वाई एक्सिस, है ना। ये क्या है अपनी वाई एक्सिस। तो आप समझ सकते हैं जो मैंने एसिम्प्टोट्स का कॉन्सेप्ट बताया है कि टेंजेंट एंड इन्फिनिटी को एसिम्प्टोट्स कहते हैं, हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स और वर्टिकल एसिम्प्टोट्स, दोनों चीज़ें अपने यहाँ पर देख लिए। ये हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स है, ये वर्टिकल एसिम्प्टोट्स। अब वापस इसी क्वेश्चन पर आता है, यहाँ पर अपने को और भी चीज़ें देखने को मिलेगी, है ना। चलिए अब मैं इस क्वेश्चन पर आता हूँ, और ये क्वेश्चन अपने पास क्या है, f x is equal to x upon x square minus one. तो कहीं ना कहीं ये जो फंक्शन अपना एक रैशनल फंक्शन है, आर एक्स, आर बोले तो रैशनल के लिए मैं डिनोट कर रहा हूँ, एक्स एक फंक्शन एक्स का, और rational function p upon q form में होता है दोस्त, पी अपॉन क्यू फॉर्म में। पी भी एक फंक्शन होता है एक्स का और क्यू भी एक फंक्शन होता है एक्स का, इस प्रकार का। अब ये फंक्शन है न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में फंक्शन, तो फंक्शन है पॉलिनोमियल फॉर्मेट में है या किसी भी फॉर्मेट में, उसके पास एक डिग्री होती है अपनी, है ना। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये पॉलिनोमियल फॉर्मेट में, ये लीनियर है, ये क्वाड्रेटिक है, है ना, पॉलिनोमियल फॉर्मेट में। तो मैं जनरली बात करूंगा जो इस, इस क्वेश्चन में भी काम आएगा और अदर क्वेश्चन पे भी काम आएगा। सपोज करो इसकी डिग्री एन है जो पॉलिनोमियल ऊपर बनेगी, और इसकी डिग्री सपोज करते हैं डिनोमिनेटर में क्या है, एम है। न्यूमरेटर में जो फंक्शन है पी एक्स उसकी डिग्री एन है, और डिनोमिनेटर में जो फंक्शन है उसकी डिग्री क्या है, एम। थोड़ा और मैं समझा के चलता हूँ अच्छे से, आप आपको अब ज़्यादा बेटर आप समझ पाएंगे। X to the power n be x to the power m. मतलब मैंने डिफाइन कर लिया एक तरीके से, मैंने सपोज कर लिया पी एक्स इस प्रकार से और क्यू एक्स इस प्रकार से, है ना। एक्स की हाईएस्ट पावर डिग्री होती है यहाँ पर, तो ए और बी तो एज ए कांस्टेंट काम कर रहे हैं समझाने के लिए, है ना। अब इसमें तीन केसेस बनेंगे मेरे दोस्त। पहला केस, केस नंबर वन, कुछ रिजल्ट हैं, ट्रिक्स जो आपके बहुत काम आएंगी। जब भी रैशनल फंक्शन का फॉर्मेट हो और आपसे एसिम्प्टोट्स पूछा जाए तो अपन ये देखेंगे कि न्यूमरेटर की डिग्री और डिनोमिनेटर की डिग्री क्या है। अगर पहले केस में n less than m आ रहा है, मतलब न्यूमरेटर में डिग्री कम है, डिनोमिनेटर में डिग्री ज़्यादा है। जब n less than m आता है तो उस केस में अपने पास एक हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स बनता है। क्या बनता है? हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स बनता है। हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स बनता है। Y is equal to, y is equal to, यहाँ लिख लीजिए y is equal to zero, ये अपना हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स बनता है। हम्म, मतलब मीन्स एक्स एक्सिस बनती है। Case number two, case number two की बात करें, n और m बराबर हो जाए, भैया n और m की डिग्री, दोनों की डिग्री बराबर ही हो सकती है। सपोज करो, इसी में समझ लेते हैं, अगर n और m की डिग्री बराबर है तो इस केस में x की पावर n और x की, अ, x की पावर m, मतलब इन दोनों की डिग्रीज कैंसिल हो जाएंगी, दोनों की, इसकी दोनों n और m बराबर है ना, तो उस केस में अपने पास क्या बचेगा, y is equal to a upon b। ये मैंने एक जनरल सा एग्जाम्पल लिया है समझाने के लिए, है ना, मतलब कहीं ना कहीं इस प्रकार का एक कांस्टेंट फॉर्मेट आएगा। Y is equal to a upon b क्या है, अब ये लाइन कैसी है, पैरेलल है एक्स एक्सिस के, y is equal to a upon b, चाहे नेगेटिव पॉजिटिव कुछ भी हो, तो ये भी एक हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स बनेगा अपना। कैसा बनेगा, हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स बनेगा अपना। इस केस में भी अपने पास हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स बनता है, करेक्ट। दो केस हो गए। तीसरा केस और ले लेते हैं, तीसरा केस और ले लेते हैं, केस थर्ड। केस थर्ड अपन ले लेते हैं n greater than m। जी हाँ, आप सही सोच रहे हैं, मैं n greater than m पर ही आने वाला हूँ। n less than m, horizontal asymptote, horizontal asymptotes y is equal to zero, n is equal to m, degree दोनों की बराबर हो जाएगी, कहीं ना कहीं कांस्टेंट आएगा, एक लाइन आएगी parallel to x axis, means एक हॉरिजॉन्टल एसिम्प्टोट्स आएगा। और जब n greater than m होगा तो उस केस में अपने पास बनेगा ऑब्लिक्यू, एक तिरछी लाइन आएगी, ऑब्लिक्यू, है ना, और जो बेसिकली इस प्रकार का होता है, y is equal to, y is equal to m x plus c format का होता है, y is equal to m x plus c। c क्या होता है, intercept on, intercept on y axis, m क्या होता है, slope of this line, means इस ऑब्लिक्यू, ऑब्लिक्यू भी टेंजेंट एक लाइन ही होती है। तो ये तीन केसेस पॉसिबल, पॉसिबल है in case of rational function. किस केस में भैया, जब बात करेंगे रैशनल फंक्शन की, जब बात करेंगे रैशनल फंक्शन की तो उस केस में ये तीन पॉसिबिलिटीज हैं अपने पास। जब बात करेंगे रैशनल फंक्शन की, ठीक है, तो रैशनल फंक्शन के केस में तीन केसेस बनने वाले हैं। अब फिलहाल इस क्वेश्चन पर आते हैं।
यहां पर x की पावर देखें तो वन है, और यहां पर x की हाईएस्ट, मतलब यहां पर n की वैल्यू कितनी है दोस्त, वन है, मतलब न्यूमरेटर में हाईएस्ट जो डिग्री आ रही है वो वन आ रही है, डिनोमिनेटर में हाईएस्ट डिग्री टू आ रही है, मतलब m की वैल्यू कितनी है दोस्त, टू है। तो कहीं ना कहीं कौन सा केस है, n less than m वाला केस है, n less than m वाला केस है। तो मतलब कौन से केस में आए अपन, पहले केस में आ चुके हैं। तो जब पहले केस में आएंगे तो y is equal to zero इसका एक एसिम्प्टोट्स तो बन चुका है, means y is equal to zero, यहां लिख दूं क्या, तो इस केस में अपने पास y is equal to zero एक एसिम्प्टोट्स तो आ चुका है। अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, अभी और भी तरीके हैं। अब अपन डेफिनेशन की तरफ जाएंगे, है ना। अभी अपन इस क्वेश्चन का रैशनल जो फॉर्मेट है उस हिसाब से अपन, अपन ने ऑब्जर्व किया तो पहले केस में आते हैं और पहले केस के हिसाब से एक एसिम्प्टोट्स तो मिल चुका है, लेकिन अभी काम खत्म नहीं है, पूरा और भी चेक करना है। अपने को ये देखना है कि ये फंक्शन जो है, फंक्शन बोले तो एफ एक्स, मतलब y is equal to x upon में एक्स स्क्वायर माइनस वन, मतलब ये देखना है कि y infinity को कब अप्रोच करता है, ऐसा कौन सा वैल्यू है x की, ऐसा कौन सा पॉइंट है जहां पर y approach करता है इन्फिनिटी को, क्योंकि जब y approach करेगा इन्फिनिटी को, कहीं ना कहीं जो कर्व है उसका जो पॉइंट है, एक ऐसा इनफाइनाइट पर एक ऐसा पॉइंट मिलेगा जहां पर एक टेंजेंट मिलेगा अपने को इन्फिनिटी पर, मीन्स एक एसिम्प्टोट्स मिलेगा। थोड़ा ध्यान से देखें, अपने पास एक्स के माइनस नाइन वाला कॉन्सेप्ट दिया हुआ है। अब थोड़ा दिमाग लगाए, जब x की वैल्यू थ्री होगी तो जैसे ही x यहां पर थ्री पुट करेंगे दोस्त, तो थ्री पुट करने पर थ्री का square nine, nine minus nine zero, three upon something zero, तो कहीं ना कहीं इन्फिनिटी को मिलेगा। तो जैसे ही x अप्रोच, x की वैल्यू थ्री होएगी, y अपना अप्रोच करेगा इन्फिनिटी को, तो कहीं ना कहीं x is equal to three पर, x is equal to three पर अपने को एक एसिम्प्टोट्स मिलने वाला है, एक, एक बोले तो एक वर्टिकल एसिम्प्टोट्स मिलने वाला है, क्योंकि x इक्वल टू थ्री है तो पैरेलल टू वाई एक्सिस मिलेगा। तो जैसे ही x की वैल्यू थ्री रखेंगे यहाँ पर, एफ एक्स बोले तो y, y approach करेगा इन्फिनिटी को, मतलब x इक्वल टू थ्री एक लाइन जो है इस फंक्शन के ग्राफ पर, इस फंक्शन के कर्व पर एसिम्प्टोट्स बनाएगा। आपके दिमाग में एक बात और चल रही होगी, sir ji x is equal to minus three पर भी फंक्शन डिफाइंड नहीं होगा, एक इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा। बिल्कुल, जैसे माइनस थ्री रखेंगे, माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, नाइन माइनस नाइन जीरो, तो कहीं ना कहीं y फिर से अप्रोच करेगा इन्फिनिटी को। तो कहीं ना कहीं ये जो line x equal to minus three, ये एक लाइन है, वर्टिकल लाइन है पैरेलल टू वाई एक्सिस, तो इस लाइन पर भी एसिम्प्टोट्स मिलने वाला है, डेफिनेटली मिलेगा। तो अब देखिए मैंने तीन एसिम्प्टोट्स निकाल के दिखाए हैं आपको। एक तो y is equal to zero जो इस कॉन्सेप्ट से आता है, इस by definition of this concept oblique, sorry by definition of this rational function जो एसिम्प्टोट्स को डिफाइन करता है। दूसरा x is equal to three पर मिल रहा है और x equal to minus three. चलिए आइए इन तीनों एसिम्प्टोट्स को देखते हैं ग्राफिकली कि ये कैसे दिखते हैं, कैसे समझते हैं। थोड़ा मैं डिटेल में जा रहा हूँ चीज़ें ताकि आपको अच्छे से महसूस हो पाए और ऐसे क्वेश्चन कर पाए और फ्यूचर में दूसरा कोई क्वेश्चन आए तो उसको भी आप कर पाए। तो बेसिकली तीन एसिम्प्टोट्स यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं, तो अपने पास option number A is the right answer. आप ही इसी चीज़ को मैं ग्राफिकली दिखाता हूँ, आप थोड़ा और अच्छे से ऑब्जर्व कर पाएंगे। क्वेश्चन अपना हो चुका है, है ना।
देखिए अगर इस फंक्शन अपने पास जो गिवन है y is equal to x upon में एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, इसका ग्राफ अगर अपन ऑब्जर्व करें, ड्रा करें तो कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। देखो इसके ग्राफ की बात करें तो इसका ग्राफ अपने को कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा, कुछ ऐसा, कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। थोड़ा उधर लेते हैं ताकि एक ही लाइन से काम हो जाए। कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा, कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा। अब देखिए थोड़ा ध्यान से, x is equal to three की बात करें तो ये जो लाइन आप देख पा रहे हैं, कलर चेंज करते हैं, ये लाइन जो आप देख पा रहे हैं, ये line x is equal to three, इस फंक्शन का ग्राफ मैंने व्हाइट कर्व से शो किया है। तो ये x is equal to three है, देखिए इस कर्व को यहाँ पर इन्फिनिटी पे टच कर रहा है, जैसे जैसे नीचे x equal to three पे जाएंगे तो y अपना कहीं ना कहीं नीचे की तरफ जाएगा, इन्फिनिटी की तरफ जाने वाला है। इधर भी अगर अपन कोशिश करें ड्रा करने की तो जैसे x की वैल्यू ऊपर की तरफ जाएगी तो इन्फिनिटी टच कर रहा है। तो कहीं ना कहीं अपने x equal to three पर एक अपने को एसिम्प्टोट्स मिलने वाला है। इसी प्रकार यहाँ पर थोड़ा नेगेटिव की साइड चले तो यहाँ पर भी अपने को, यहाँ पर भी अपने को x equal to minus three पर एक एसिम्प्टोट्स यहाँ पर मिलने वाला है। मतलब x की वैल्यू माइनस थ्री, जैसे x की वैल्यू माइनस थ्री होगी तो ये जो लाइन है इस कर्व को इन्फिनिटी पर टच करेगी। अब आपके दिमाग में चल रहा होगा sir x equal to three की तो बात हो गई, x equal to minus three की बात भी हो गई, y is equal to zero कहाँ कैसे शो हो रहा है? देखो ध्यान से देखो, ये जो लाइन है एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस क्या होती है अपनी y is equal to zero होती है। हुँ? तो ये लाइन देखिए, ये लाइन जो जा रही है एक्स एक्सिस, इस कर्व को इधर की तरफ जाएंगे तो ये कहीं ना कहीं ऐसे जा रहा है तो इन्फिनिटी पर टच करेगा जैसे जैसे इधर की तरफ जाएंगे, और ऐसे इधर की तरफ इन्फिनिटी पर जाएगा और ठीक इधर जा रहे हैं तो इधर भी इन्फिनिटी की तरफ टच करेगा। तो कहीं ना कहीं ये जो लाइन है अपनी एक्स एक्सिस यानी कि y is equal to zero, ये भी इस पॉइंट जो इन्फिनिटी की तरफ जाएगा उधर और इधर, कहीं ना कहीं एक टेंजेंट लाइन है एट इन्फिनिटी, एक एसिम्प्टोट्स का काम करने वाला है। तो ओवरऑल हम बात करें तो अपने पास यहाँ पर तीन प्रकार के एसिम्प्टोट्स देखने को मिलेंगे, तो इस वजह से अपना option number A is the right answer. उम्मीद करता हूँ चीज़ें क्लियर हो रही हैं आपको, समझ आ रही है आपको, थ्री पर, माइनस थ्री पर और y is equal to zero x axis किस प्रकार से एसिम्प्टोट्स बना रहे हैं। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट चलते हैं। और आगे बढ़ने से पहले कुछ हमेशा की तरह कुछ बातें जो फ्री बातें आपके लिए काम की हैं, बहुत से लोग इन चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं, बहुत फ़ायदा उठा रहे हैं, बहुत काम आ रहे हैं, और आप भी इन चीज़ों को फ़ायदा उठाइएगा।
हाँ, कुछ फ्री बातें हैं, प्लेलिस्ट है अपने पास D double S B T G T maths previous paper solution के नाम से। इस प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, तो वहाँ पर जाइए, इस प्लेलिस्ट को देखिए और बहुत सारे प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन का फायदा उठाइएगा। तो 2014 का पेपर का सॉल्यूशन अपन ने ऑलरेडी कवर कर लिया है, जिसमें एक ही पेपर होता था मेल और फीमेल का। 18 के अंदर हम बात करें तो एक मेल का और एक फीमेल का पेपर सॉल्यूशन अपन ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, है ना। अब ये काम चल रहा है 2021 के ऊपर। 2021 का जो पेपर सॉल्यूशन है फीमेल का 10/9/2021 का Shift सेकंड ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, है ना। फिर उसके बाद 2021 पेपर सॉल्यूशन मेल का 4/9/2021 Shift फर्स्ट का, उसके बाद उसके बाद फीमेल 11/9/2021 का Shift थर्ड का, और उसके बाद हम बात करें 2021 पेपर सॉल्यूशन मेल 2/9/2021 Shift फर्स्ट। ये अपन चारों पेपर सॉल्यूशन कवर कर चुके हैं और पांचवा पेपर सॉल्यूशन अपना अभी चल रहा है, है ना, जो 13/9/2021 का है। अब देखिए कुछ पेड कोर्स की बातें करते हैं, ये तो होगी फ्री की बात है। पेड कोर्स के माध्यम से अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो हमारे app application Nitin Sharma maths आपको जरूर डाउनलोड कीजिएगा। अगर आप पेड कोर्स में इंटरेस्टेड है, समझना चाहते हैं कॉन्सेप्ट को गहराई से और चीज़ों को और अच्छे से समझना चाहते हैं, तो आप जरूर पेड कोर्स के साथ जुड़ें। पेड कोर्स हमारे पास D double T G T maths के दो कोर्सेज है, एक फोर मंथ कोर्स, एक सिक्स मंथ कोर्स। बहुत से लोग पूछते हैं दोनों में डिफरेंस क्या है। डिफरेंस सिर्फ फीस का और वैलिडिटी का होता है, अदरवाइज कॉन्सेप्ट दोनों में सेम टू सेम होते हैं। जो नए स्टूडेंट हैं, जो फ्रेशर है, उनके लिए six month course most suitable होता है। मैं काफ़ी बार रिकमेंड करता हूँ कि सिक्स मंथ कोर्स को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि सिलेबस काफ़ी बड़ा है, फोर मंथ में कवर नहीं कर पाओगे। फोर मंथ कोर्स उन्हीं के लिए जो ऑलरेडी पहले काफ़ी कुछ चीज़ें पढ़ चुके हैं, पहले से काफ़ी चीज़ें आती हैं, फटाफट थोड़ा बहुत पढ़ना चाहते हैं, मैक्सिमम चीज़ें इलेवन ट्वेल्थ की पढ़ी हुई है, ओनली ग्रेजुएशन पढ़ना है, तो आप फोर्थ मंथ कोर्स की तरफ जाएँ। फोर मंथ कोर्स के अंदर आप देखेंगे फाइव हंड्रेड का डिस्काउंट चल रहा है अभी, और आपको थ्री ट्रिपल नाइन में ये कोर्स मिलेगा फोर मंथ के लिए। जिस दिन ज्वाइन करते हैं वो फर्स्ट डे काउंट होता है, अगले फोर मंथ के लिए यूज कर सकते हैं। सिक्स मंथ कोर्स पर वन थाउजेंड का डिस्काउंट चल रहा है और ये आपको फोर ट्रिपल नाइन में मिलेगा सिक्स मंथ के लिए, है ना। दोनों में सेम कंटेंट होता है, वैलिडिटी का और फीस का डिफरेंस होता है। और इसके अलावा अगर हम बात करें कोर्स में क्या क्या चीज़ें मिलेंगी, मैं वीडियो में काफ़ी बार हर वीडियो में ये चीज़ें मैंने बताई हुई है, फिर भी आप लोग ध्यान नहीं देते हैं, तो उनको सुना करो, समझा करो, ताकि आपको कोर्स को यूज करना आसानी से समझ में आ जाए। कोर्स में क्या क्या चीज़ें मिलेंगी, कोर्स के अंदर चैप्टर वाइज वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे। सारे के सारे लेक्चर्स जो होते हैं बेसिक से एडवांस होते हैं मेरे दोस्त, है ना, बेसिक टू एडवांस। बहुत से लोग पूछते हैं सर कोर्स ज्वाइन करने के बाद एनसीईआरटी पढ़नी पड़ेगी क्या? कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा, एनसीईआरटी सारी ऑलरेडी इसके अंदर कवर है, आईआईटी लेवल तक एडवांस क्वेश्चन भी इसके अंदर कवर है। कोर्स के अंदर 50 चैप्टर आपको देखने को मिलेंगे। 50 चैप्टर में पहले जो 30 चैप्टर होते हैं, 1 से 30 चैप्टर जो होते हैं वो होते हैं इलेवन ट्वेल्थ क्लास के, और 31 से 50 तक के जो चैप्टर होते हैं वो होते हैं ग्रेजुएशन के। आपने D double S T G T maths का सिलेबस भी डिस्कस कवर सिलेबस भी अपन ने डिस्कस किया हुआ है, तो वो सारा सिलेबस अपन ने इस कोर्स में कवर किया हुआ है, है ना। तो इसमें इंपॉर्टेंट चैप्टर भी मैंने बता रखे हैं इकतीस से पचास तक कि कौन कौन से चैप्टर करने, सारे नहीं करने हैं, जो इंपॉर्टेंट है उन पर ज़्यादा फोकस करना है। इसके अलावा चैप्टर वाइज स्टडी मटेरियल मिलेगा आपको, जो भी कॉन्सेप्ट वीडियो लेक्चर में समझाया जाएगा उन सबका स्टडी मटेरियल पीडीएफ फाइल मिलेगा। फिर से दोहरा देता हूँ, पीडीएफ फाइल ऐप से बाहर नहीं दी जाती है, उसका प्रिंट आउट नहीं दिया जाता है, पीडीएफ फाइल ऐप के अंदर ही मिलेगी। सभी स्टूडेंट्स अपने नोट्स बनाकर स्टडी करते हैं, तो अगर आपको पीडीएफ फाइल बाहर नहीं चाहिए, सिर्फ सीखने से मतलब है, क्वेश्चन में ऐप के अंदर चार हज़ार क्वेश्चंस मिलेंगे, इंटरेस्टेड हैं तो ही आप कोर्स को ज्वाइन करें, ये बात का ध्यान रखना है। मटेरियल सारा मिलेगा लेकिन ऐप से बाहर नहीं मिलेगा। अगली बात, चैप्टर वाइज एक्सरसाइज मिलेगी, मास्टर क्लास मिलेगा, असाइनमेंट्स। अगर इन तीनों को कनेक्ट करें तो अपने पास कोर्स के अंदर चार हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, सारा का सारा मटेरियल ऐप के अंदर मिलता है। चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज है, ये इलेवन ट्वेल्थ की टेस्ट सीरीज है, पहली तीस चैप्टर की टेस्ट सीरीज है, ये फ्री होती है, कोर्स के अंदर मिलते हैं। इसमें छः सौ के आसपास क्वेश्चन होते हैं, six hundred question in test series के अंदर, ईच चैप्टर में ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं। शॉर्टकट ट्रिक्स के 41 वीडियो लेक्चर्स फ्री मिलेंगे कोर्स के साथ। प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशंस अपन करवाते ही हैं, यूट्यूब पर सारे प्रीवियस ईयर सॉल्यूशन फ्री करवा रखे हैं आपके लिए, है ना। कोर्स के अंदर भी होते हैं और यूट्यूब पर सारे फ्री के फ्री हैं। इसके बाद मोर देन फोर थाउजेंड क्वेश्चंस मिलेंगे प्रैक्टिस करने के लिए। रिकॉर्डेड कोर्स होता है, अपने हिसाब से कभी भी देखो भैया, इतना बड़ा कोर्स लाइव में पूरा कभी नहीं होता, रिकॉर्डेड कोर्स होता है। ज्वाइन करके अपने अकॉर्डिंग किसी भी चैप्टर को कितनी बार भी पढ़ो, है ना। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, वीडियो लेक्चर्स जो होते हैं उनको आप डाउनलोड करके विदाउट इंटरनेट ऑफलाइन मोड पर भी देख सकते हो। जब तक वैलिडिटी है तब तक वे वीडियो डाउनलोड रहेंगे, उनको अपने सुविधा अनुसार कभी भी देखो। तो ये सारी बातें मैंने आपको बता दी, आप ज़्यादा समय नहीं लेंगे। इसके अलावा अगर आप पीजीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो dsssb PGT की कोर्सेज भी हैं, four month six month same discount है इनके ऊपर भी। और टीजीटी प्लस पीजीटी वाला कोर्स भी है, इसके ऊपर वन थाउजेंड का डिस्काउंट है, ये आपको फाइव ट्रिपल नाइन मिलेगा। जिन स्टूडेंट्स को दोनों एग्जाम देने हैं टीजीटी प्लस पीजीटी, उनके लिए ये वाला कोर्स है। कुछ लोग ओनली पीजीटी वाला ज्वाइन कर लेते हैं और उनको टीजीटी के कुछ चैप्टर के दो तीन चैप्टर का डिफरेंस होता है, फिर वो पीजीटी में नहीं मिलेंगे। तो बेटर यही है कि अगर आप दोनों एग्जाम देने हैं तो फिर ये वाला कोर्स ज्वाइन करो आप। इसके अलावा अगर आपको स्टेट का एग्जाम देना है तो स्टेट वाले कोर्सेज भी अपने पास मिल जाएंगे आपको। इसके अलावा यूपी के, यूपी टीजीटी पीजीटी दोनों कोर्सेज मिल जाएंगे आपको। केवीएस के, एनवीएस के, ईएमआरएस के, ये सारे कोर्सेज भी हैं। अगर आप इंटरेस्टेड है तो ज़रूर कोर्स को ज्वाइन करें, है ना। कोर्स ज्वाइन करने से पहले कोर्स को डिस्क्रिप्शन को अच्छे से पढ़ ले, वहाँ पर क्या क्या बातें लिखी होती है। अगर आप टर्म्स एंड कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं, एग्री करते हैं, तो वही आप उसके बाद ज्वाइन करें। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the new find the new echelon form of this matrix. Matrix को एचेलन फॉर्म पता करना चाह रहा है और मैं normal form, echelon form, canonical form, ये सारी अपन ने chapter number thirty one linear algebra के अंदर सीखी हुई है। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, दो तीन स्टेप में हो जाएगा। तो आपको कुछ बेसिक बातें पता होनी चाहिए। जब अपन जब भी किसी मैट्रिक्स को इचलन फॉर्म में यानी कि कन्वर्ट करते हैं तो सबसे पहला ध्यान ये होता है जब पहली रो होती है उसका पहली एंट्री वन होनी चाहिए, अगर नहीं है तो उसको बनाते हैं। उसके बाद सेकंड जो रो होती है अपनी, उसका फर्स्ट एलिमेंट्स के नीचे वाला एलिमेंट को जीरो होना चाहिए और उसके बाद सेकंड एलिमेंट को फिर से वन बनाते हैं। तो ये एक फॉर्मेट होता है एचेलन फॉर्म को बनाने का, सारा बेसिक कॉन्सेप्ट समझा रखा है, अपन सीधा क्वेश्चन कॉन्सेप्ट को अप्लाई करते हैं। मतलब पहली एंट्री अपनी वन होनी चाहिए दोस्त। तो यहाँ पर देखिए टेन है, तो अपन इस पहली रो को, ये अपनी आर वन रो है, ये अपनी are to रो है, अगर पहली रो को टेन से डिवाइड कर दे, मतलब आर वन को चेंज कर रहे हैं अपन, किस प्रकार से कर रहे हैं भैया, आर वन को टेन से डिवाइड कर दें तो अपने पास ये मैट्रिक्स जो इसके इक्विवेलेंट मैट्रिक्स आएगी वो क्या आएगी, ये इक्विवेलेंट का साइन है। तो टेन से डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा अपने पास वन, ये बन जाएगा टू, और फिर नीचे सेकंड रो में मैंने कोई चेंज नहीं किया, ओनली आर वन रो पे चेंज किया, तो ये थर्टी रहेगा और ये अपना फोर्टी रहेगा। अब जैसा कि मैंने आपको बताया फर्स्ट एलिमेंट वन होता है पहली रो का, इसको आ, आ, क्या बोलते हैं, यूनिटी एलिमेंट बोलते हैं, फर्स्ट एलिमेंट बोलते हैं इसको। और इसके जस्ट इसके नीचे वाला जो एलिमेंट होता है उसको अपने को जीरो बनाना होता है। वो जीरो कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर थर्टी है दोस्त, यहाँ पर जीरो चाहिए तो अपन क्या करेंगे, are to को चेंज करना पड़ेगा, are to में से माइनस कर देंगे क्या, thirty times of R one. इस पहले एलिमेंट को तीस से गुना करें तो इसमें से घटा दे तो ये जीरो आ जाएगा, सीधी सी बात है, है ना। तो इसके इक्विवेलेंट मैट्रिक्स क्या बनेगी अपने पास, यहाँ पर फर्स्ट रो को छेड़ना नहीं है, सेकंड रो में देखिए यहाँ तीस से गुणा करेंगे, घटाएंगे, तीस माइनस तीस जीरो हो जाएगा। इसको तीस से गुणा करेंगे, दो गुणा तीस साठ होते हैं, चालीस में साठ घटाएंगे तो माइनस के बीस आ जाएंगे, माइनस के बीस आ जाएंगे, करेक्ट। अब इतना देखने के बाद देखिए अपन एक काम और कर लेते हैं, अगर ऑप्शन की तरफ जाएं तो one two zero minus twenty, तो one two zero minus twenty यहाँ पर आ रहा है, वन टू जीरो वन यहाँ पर आ रहा है। तो ये काम और करते हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि यहाँ पर एलिमेंट वन है तो ठीक इसके नीचे एलिमेंट जीरो होना चाहिए, और अगर ये एलिमेंट जीरो है तो इस सेकंड रो का जो लीडिंग एलिमेंट जिसको बोलते हैं, जो जीरो के बाद जो नेक्स्ट एलिमेंट आएगा वो अपना वन होना चाहिए। फर्स्ट एलिमेंट जीरो तो जस्ट इसके बाद वाला एलिमेंट वन होना चाहिए। तो यहाँ पर तो दोस्त माइनस ट्वेंटी है, तो इसको वन कैसे बनाएंगे, अपन क्या करेंगे, are to को फिर से डिवाइड कर देंगे, किससे डिवाइड कर देंगे दोस्त, माइनस ट्वेंटी से। सेकंड रो को माइनस ट्वेंटी से डिवाइड कर देंगे, तो डिवाइड करेंगे तो अपने पास नई मैट्रिक्स, इक्विवेलेंट मैट्रिक्स क्या बनेगी, पहली रो को तो छेड़ना नहीं है दोस्त, तो इसको माइनस ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे तो जीरो तो जीरो रहेगा, इसको माइनस ट्वेंटी से डिवाइड करेंगे तो वन बन जाएगा। तो ये अपना जो डेफिनेशन है एचेलन फॉर्म का वो क्लियर हो गया कि आप पहला जो लीडिंग कोफिशिएंट है, लीडिंग एलिमेंट है वो वन होना चाहिए, और ठीक उसके नीचे सेकंड रो का एलिमेंट जीरो होना चाहिए और उसका नेक्स्ट वाला एलिमेंट वन होना चाहिए। तो ध्यान से देखो, पहला एलिमेंट वन है, ठीक इसके नीचे जीरो है, और ये नेक्स्ट वाला एलिमेंट सेकंड रो का second element one, first row का फर्स्ट एलिमेंट वन, ये दोनों प्रॉपर्टी अपन ने यहाँ पर दिखा दी है। अब अपनी ये रो एचेलन फॉर्म बनकर तैयार हो चुकी है। ऑप्शन में चलते हैं, one two zero one, one two zero minus twenty गलत, वन टू जीरो वन ये ऑप्शन बी सही है, ये गलत है और ये भी अपना गलत है, तो option B is the right answer. उम्मीद करता हूँ क्लियर है, बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट है और आपको सिखा रखा है, समझा रखा है, थोड़ा मैंने एक्सप्लेन किया इसलिए टाइम लग रहा है, अदरवाइज ये क्वेश्चन मुश्किल से दस सेकंड का ही है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो, y is equal to one upon x square then the derivative of, अरे भैया क्या पूछ रहे हो डेरिवेटिव, इतना सिंपल क्वेश्चन, इसका डायरेक्ट आंसर भी होता है ना, टू अपॉन मैक्स की पावर माइनस टू अपॉन मैक्स की पावर थ्री, सिखा रखा आपको। जैसे अपने पास क्या पूछ रहा है, y is equal to one upon x square, मैंने बता रखा है जब भी इस प्रकार का फॉर्मेट हो, अगर ऊपर कांस्टेंट टर्म आ रही है तब तो जो पावर यहाँ पर है वो नेगेटिव हो जाएगी और इसमें एक बढ़ाकर नीचे लिखना है। अब बेसिक अगर इसको सोल्व करें तो क्या होता है, इसको सोल्व करें तो ऊपर लाके ऐसा हो जाएगा, डेरिवेटिव करेंगे d y by d x, तो पहले पावर को उतारेंगे माइनस टू, फिर पावर में एक कम करते हैं तो minus two minus one minus three, तो ये क्या हो जाएगा अपना माइनस टू अपॉन में एक्स की पावर थ्री। हाँ, इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं। जैसे सपोज करो अपन से पूछे कि वन अपॉन एक्स की पावर फोर का डेरिवेटिव क्या होगा, तो फोर है तो माइनस फोर, ठीक इसके नीचे कर देंगे पावर बढ़ाकर एक, तो पावर पाँच, ये इसका आंसर। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, माइनस टू अपॉन एक्स की पावर थ्री, तो option B is the option B is the right answer. उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा, सिंपल है, क्या क्लियर, सिंपल बेसिक बात। नेक्स्ट देखो, which one is true when a matrix is in row echelon form. अभी एक क्वेश्चन किया है रो एचेलन फॉर्म का, जस्ट उसी के ऊपर क्वेश्चन क्वेश्चन बनकर आया है। कह रहा है कि जब कोई मैट्रिक्स रो रो एचेलन फॉर्म में है तो विच वन इज ट्रू, कौन सी बात ट्रू होती है। देखो समझो, पहले पढ़ो क्या कह रहा है। The first non zero number from left, left side से पहला नॉन जीरो एलिमेंट जिसको लीडिंग कोएफिशिएंट बोलते हैं, is always right to the first, is always right to the first non zero element in the row above, above row से। Rows are not attached to all zero at the bottom of the matrix, मतलब ऐसी कोई रो जिसके सारे के सारे एलिमेंट जीरो हैं वो बॉटम में अटैच नहीं होती, गलत। जब भी रो एचेलन फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं, अगर किसी रो के अंदर सारे एलिमेंट जीरो हैं तो उसको बॉटम में रखते हैं। ये कह रहा है नोट, ये गलत है। देखो मैं थोड़ा और बताता हूँ अच्छे से। अभी थोड़ी देर पहले मैंने एग्जाम्पल से पीछे क्वेश्चन गए, मैंने बोला था कि पहली रो का पहला एलिमेंट जिसको लीडिंग कोएफिशिएंट बोलते हैं वो वन होना चाहिए, अगर नहीं हो तो बनाना पड़ता है। उसके बाद के एलिमेंट चाहे कुछ भी हो, जीरो हो, नेगेटिव हो, पॉजिटिव, कुछ फर्क नहीं पड़ता। और जस्ट इसके नीचे जो रो आती है, सेकंड रो जो आती है, ये अपनी आर वन रो है। अब सेकंड रो जो आएगी अपनी, तो उसका इस एलिमेंट के नीचे, मतलब सेकंड रो का पहला एलिमेंट अपने को जीरो रखना है और जो सेकंड एलिमेंट होगा वो अपने को वन रखना है, बाद वाला एलिमेंट चाहे कुछ भी हो। सपोज कर लेते हैं इस मैट्रिक्स में तीन रो है और अगर किसी इस मैट्रिक्स में तीनों तीसरी रो में या किसी दूसरी चार रो है, पांच रो या कोई पहली ऊपर की दो रो में भी सारे एलिमेंट्स अगर जीरो हैं तो वो सारे एलिमेंट जीरो है तो उनको भैया बॉटम में रखेंगे। किस में रखेंगे? नीचे रखेंगे, बॉटम में। अगर किसी मैट्रिक्स से सारे के सारे एलिमेंट्स अगर जीरो आते हैं तो उस मैट्रिक्स, उस रो को बिलो में रखा जाएगा। तो अब देखिए इसमें क्या बोला है, the first non zero element from left, left side से, ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है, तो लेफ्ट साइड से देखो इधर पढ़ो पहले क्या कर रहा है, the right The first non zero element left leading coefficient is always right to the first non zero number in row above. जैसे ये, ये रो है तो इसके अबो रो ये है अपनी, तो मतलब जो अबो रो है उसका जो फर्स्ट नॉन जीरो एलिमेंट है उसके राइट में होगा। अगर हम इस रो की बात करें, are to की बात करें, तो are to का पहला नॉन जीरो एलिमेंट कौन है? ये है। ये एलिमेंट राइट है, किसके राइट है? अबो रो के नॉन जीरो एलिमेंट के राइट में है। देखो वही तो कह रहा है द फर्स्ट नॉन जीरो, ये मतलब सेकंड रो की बात कर रहा है, या इससे सेकंड हो सकती है, थर्ड हो सकती है। अगर थर्ड की बात कर रहे हैं तो सेकंड वाली रो देखेंगे, फोर्थ की बात कर रहे हैं तो थर्ड रो को देखेंगे। अब मैंने एग्जांपल में तीन रो लिए तो मैं सेकंड रो के हिसाब से चलूँ तो मुझे फर्स्ट रो को राइट देखना पड़ेगा। The first non zero element left, left side से पहला नॉन जीरो एलिमेंट जिसको लीडिंग कोएफिशिएंट कहते हैं, is always to the right. इस रो का पहला नॉन जीरो एलिमेंट राइट है, किसके राइट है भैया? First non zero number in the row above, above वाली रो का, तो इसके अबो रो है तो इसके नॉन जीरो एलिमेंट के राइट में है, आर बोले तो राइट में है। तो ये बात तो सही है, ये वाली स्टेटमेंट तो सही कही जा रही है। Row are not attach to the zero, all zero at the bottom. ये कह रहा है अगर किसी रो के सारे, अ, अ, एलिमेंट जीरो हैं तो उसको बॉटम में अटैच नहीं करेंगे, ये गलत बात। अगर जब भी रो एचेलन फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो फाइनली जो रो एचेलन फॉर्म बनकर तैयार होती है उसमें सभी जीरो एलिमेंट्स बिलो यानी कि बॉटम वाली रो में आते हैं। ये कह रहे हैं नो, जबकि आते हैं, तो ये तो होगी गलत बात और ये होगी सही बात। अब देखिए ऑप्शन में चलते हैं, कह रहा है कि both statement are true, both तो ट्रू नहीं है क्योंकि बी तो गलत है, ओनली ए, ये बात सही है, ओनली ए, ए तो सही है, नाइदर ए नोर भी नहीं भाई, और ओनली बी गलत बात, तो option B is the right answer. अभी पीछे एग्जाम्पल क्या है उसी एग्जाम्पल से सारी बातें क्लियर हो जाएंगी। पीछे जो क्वेश्चन गया सेकंड वाला उसी के जैसा है, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो, the area of an ellipse is, Khalistan blank में पूछा है, when the semi axis have length A and B. Semi axis समझ रहे हो ना, अरे भैया एलिप्स के बारे में काफी कुछ बत-, बताई हुई है आपको, है ना। मेजर एक्सिस माइनर एक्सिस बोलते हैं, सेमी मेजर सेमी माइनर। तो यहाँ से यहाँ तक की लेंथ टू ए होती है, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ टू बी होती है। अब ये यहाँ से यहाँ तक की बात कर रहा है ए और यहाँ से यहाँ तक की बात कर रहा है बी, तो एरिया क्या होगा, पाई ए बी। ये बिल्कुल बेसिक रिजल्ट फॉर्मूला क्वेश्चन पूछा है, आपको थोड़ा याद रखने की ट्रिक बताता हूँ। जैसे अपने पास सर्कल होता है तो सर्कल में मान लो ये रेडियस are है, तो यहाँ पर भी रेडियस क्या होती है, आर ही होती है। तो सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो इसको लिखे तो क्या हो जाएगा, पाई आर इंटू में आर, लिख सकते हैं ना, पाई आर इंटू में आर, तो इसको क्या लिखेंगे, पाई ए इंटू में बी, पाई ए बी। कहीं ना कहीं सर्कल और इलिप्स एक ही फैमिली से बिलोंग करते हैं, कुछ सिमिलरिटी, कुछ बेसिक कंडीशन दोनों में काम करती है, है ना। यहाँ पे आर इंटू आर होता है तो पाई आर स्क्वायर, यहाँ पर ए इंटू बी होता है तो पाई ए बी। जब ए और बी बराबर हो जाते हैं तो सर्कल बन जाता है, तो उस केस में ए और बी बराबर हो जाएंगे तो पाई ए स्क्वायर या पाई बी स्क्वायर। तो कुछ चीजें कॉन्सेप्ट आपस में रिलेट करके याद रखो। अगर मैंने सर्कल का एग्जाम्पल साथ में बताया है तो ये फॉर्मूला आप कभी नहीं भूलोगे, याद रहेगा आपको, ये याद रहता ही है आपको। अब ये भी आपको याद रहेगा कि इलिप्स का एरिया पाई ए बी होता है। ध्यान रखना, A semi major semi minor को ही नोट करना है, है ना, कहीं अलग चीज समझ के बैठो। तो option B is the right answer. Area पूछा था ना, तो option B is the right answer, pi A B. आगे बढ़ते हैं। जीसीडी पूछा है, ये तो नौवीं दसवीं छठी सातवीं के बच्चे इस क्वेश्चन को कर देंगे। ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर 18 के अगर फैक्टर करें तो क्या होता है, दोनों में 18, दो गुना में तीन की पावर दो, और 30 के करें तो क्या होता है, दो तीन छः, छः पाँच तीस। तो ग्रेटेस्ट कॉमन, दोनों में ग्रेटेस्ट कॉमन क्या आ रहा है, दो दोनों में आ रहा है, जी हाँ, तीन इसमें भी है इसमें भी है, तो दो गुणा में तीन बोले तो छः इसका ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर है। दो और तीन दोनों में आ रहा है, है ना, छः दोनों में आ रहा है, तो option C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। The spin field और रोटेशनल फील्ड और टर्निंग फील्ड, अरे भैया तीन नाम दे दिए इसने तो, कह दिया स्पिन फील्ड कहो या रोटेशनल फील्ड कहो या टर्निंग फील्ड, मतलब घूमने वाला, थोड़ा फिजिक्स से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है और कहीं ना कहीं वेक्टर की तरफ जा रहा है। Goes around the origin instead away from it. Spin field जो होता है गोज अराउंड the origin की तरफ जाता है, इंस्टीड फ्रॉम it, origin की तरफ मूव करता है। दो तरह के कॉन्सेप्ट होते हैं, एक स्पिन फील्ड होता है, एक रेडियल फील्ड होता है। स्पिन फील्ड ओरिजिन की तरफ मूव करता है, जबकि रेडियल फील्ड जो होता है ओरिजिन से आउट होता है, ओरिजिन से अवे फ्रॉम होता है। चीज ध्यान रखना, बहुत काम आएंगे आगे। The field is S, इसको एस से नाम कर दिया। ये कह रहा है अपने पास एक स्पिन फील्ड है, उसको अपन एस से डिनोट कर रहे हैं भैया, बोले तो एस वेक्टर से डिनोट कर रहे हैं। If S is perpendicular to R, R बोले तो एक रीजन है जिस पर ये चीजें काम कर रही है, एक आर एक रीजन है जिस पर ये चीजें काम कर रही है। ए ये लीजिए, ये अपना हो गया आर। कह रहा है जो स्पिन फील्ड है उसका जो वेक्टर कंपोनेंट है वो परपेंडिकुलर है किसके, रीजन are के ऊपर। तो ये एक तरीके से आप समझ सकते हैं, पोजीशन वेक्टर भी समझ सकते हैं, इसको आर वेक्टर से डिनोट कर दिया हमने। तो कह रहा है then there dot product, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या होगा। पहली बात तो इसने सिंपल सिर्फ खुद ही बोल दिया परपेंडिकुलर है। जब भी कोई दो वेक्टर परपेंडिकुलर होते हैं मेरे दोस्त, तो अपन ने एक बात पढ़ी थी क्या, उनका dot product A dot B that's equal to magnitude of A magnitude of B cos theta.
थीटा वहां पर एंगल होता है, थीटा यहाँ पर कितना है, जब परपेंडिकुलर तो थीटा कितना हो जाएगा 90, तो कोस 90 कितना होता है जीरो, तो जब ये जीरो है तो ये सारा जीरो। इसी प्रकार देखो ये दोनों वेक्टर परपेंडिकुलर है तो डॉट प्रोडक्ट पूछ रहा है S vector dot R vector, तो magnitude of S magnitude of R cos, इन दोनों के बीच में एंगल कितना है भाई, परपेंडिकुलर है, तो कोस 90 जीरो होता है, तो सारा जीरो हो जाएगा, तो option number C is the right answer. कुछ भी नहीं है, बस थोड़ा कॉन्सेप्ट बता के समझा पूछना चाह रहा है, सीधी सी बात यह है, इनका डॉट प्रोडक्ट पूछ रहा है, अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर है तो that's it, option C is the right answer. Next देखो, which one is not possible row operation on a matrix. Matrix पे जो रो ऑपरेशन लगाते हैं अपन, अपन ने पढ़ा था ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा है, इन्वर्स निकालते हैं मैट्रिक्स का तो रो ऑपरेशन लगाते हैं, या कोई इक्विवेलेंट मैट्रिक्स फाइंड करते हैं तो भी अपन रो ऑपरेशन लगाते हैं, पीछे भी अपन ने रो ऑपरेशन लगाई है। तो कहता है रो ऑपरेशन लगाते हैं तो क्या होता है, विच वन is not, कौन सी चीज़ ऐसी है जो पॉसिबल नहीं है जब रो ऑपरेशन लगाते हैं तो क्या लाए, interchange of any two row. भाई ये रो तो इंटरचेंज कर सकते हैं, बिल्कुल आराम से करते हैं। दो प्रकार के ऑपरेशन होती है, एक रो ऑपरेशन एक column operation. Maximum question row operation पर आते हैं, रो ऑपरेशन पर ही क्वेश्चन सोल्व करते हैं अपन। तो रो ऑपरेशन जब लगाते हैं तो दो रो को आपस में इंटरचेंज कर सकते हैं, जैसा अपन लिखते थे ना R one interchange R two, तो ये डबल एरो जो होती है वो इंटरचेंज के लिए इस्तेमाल करते थे अपन, याद आ रहा है। Turn the number into bottom row into positive, ये कह रहा है कि जो बॉटम रो है उसके एलिमेंट्स को आ, मतलब turn the number in the bottom row into positive, जो बॉटम रो के एलिमेंट्स उनको पॉजिटिव में कन्वर्ट करते हैं। नहीं भाई ये बात तो कुछ जमी नहीं। Multiple one row by a non zero constant, ये बात ठीक है, अपन पीछे भी क्वेश्चन किया था। किसी भी रो को सपोज करो आर वन को अपन टू से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, टू से डिवाइड कर सकते हैं, किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो ये बात भी सही है। Add any two row together, किन्हीं दो रो को ऐड कर सकते हैं, हाँ भाई बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे अपन करते थे ना आर वन में अपन are to add कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो एडिशन कर सकते हैं, किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, इंटरचेंज कर सकते हैं, ये बात भी ठीक है। Turn the number into bottom row into positive, मतलब जो बॉटम रो के एलिमेंट्स उनको पॉजिटिव में कन्वर्ट कर सकते हैं, नहीं ये बात जमी नहीं भाई। तो नोट पॉसिबल की बात कर रहे हैं तो option B is the right answer. अपन से नोट पूछा है तो नोट के हिसाब से बात करें तो option B is the right answer, है ना। Turn the number in the bottom row into positive, positive में टर्न नहीं करेंगे, मतलब नंबर को बदल नहीं बदलेंगे, नंबर जैसे वैसे ही रहेंगे, नंबर को चेंज नहीं करेंगे, है ना। हाँ ऑपरेशंस लगाते हैं, किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये वो बात तो ठीक है भाई। अगर नंबर अगर नेगेटिव आ रहे हैं या जीरो आ रहा है तो अपन उन, उन नेगेटिव नंबर को किसी नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करके तो कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करके पॉजिटिव तो बना सकते हैं, लेकिन उन नंबर को डायरेक्ट नेगेटिव से पॉजिटिव नहीं कर सकते। ऑपरेशन लगाकर किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, है ना, लेकिन नंबर को नेगेटिव से डायरेक्ट पॉजिटिव में नहीं करेंगे। हाँ फिर अगर करेंगे तो फिर अपना इस सी वाला ऑप्शन में चले जाएंगे, कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करने वाले पर।
तो मतलब नोट के हिसाब से चले तो इसमें मोस्ट करेक्ट जो आंसर कहीं रहेगा तो ऑप्शन बी रहेगा। डायरेक्ट अपन नेगेटिव को बोथ टर्मों को पॉजिटिव में कन्वर्ट नहीं करेंगे, अगर करेंगे तो फिर अपने को फिर ये वाला ऑप्शन की तरफ जाना पड़ेगा, ऑप्शन सी, सी मतलब कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करके जाना पड़ेगा। तो option B is the right answer. Next देखो, what is the volume of a cone of height h and radius r. अरे भैया नाइन टेंथ का क्वेश्चन, अपने को बचपन से पढ़ते आए, एक बटा तीन पाई आर स्क्वेयर एच होता है, आर रेडियस होती है, एच हाइट होता है। लेकिन यहाँ पर कह रहा है जब हाइट एच है कैपिटल एच और रेडियस आर है तो वॉल्यूम ऑफ कोन क्या हो जाएगा? अरे भैया एक बटा तीन पाई आर या कैपिटल आर और कैपिटल एच, पाई एक बटा तीन पाई आर स्क्वेयर एच, एक बटा तीन पाई आर स्क्वेयर एच, ये लीजिए option number D is the right answer. Hmm, clear है। अच्छा इसने एक चीज़ छोड़ दी, यहाँ पे आर कह रहा है तो यहाँ पे कैपिटल आर कर लेना मेरे दोस्त, है ना, यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है, कैपिटल आर आएगा क्योंकि अगर कैपिटल आर किस हिसाब से पूछ रहा है, अरे नहीं ना, आ, हाँ कैपिटल, कैपिटल आर के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर आर क्यूब है तो ये गलत हो जाएगा, आर स्क्वायर भी गलत हो जाएगा, आर क्यूब ये भी गलत हो जाएगा, हम्म, और यहाँ पे एक बटे दो की वजह से गलत हो रहा है ये, एक बटा तीन तो ठीक है, लेकिन जब एक बटा तीन है तो आर स्क्वायर आना चाहिए, है ना, तो उसका और कैपिटल आर आएगा यहाँ पर, तो option number D is the right answer, capital R आएगा। ठीक करवा देंगे इसको नेक्स्ट जब पीडीएफ फाइल देंगे आपको तब। अरे भैया फिर से वही आएगा, जीसीडी पूछ रहा है बारह और बीस का, चार तीन बारह, चार पाँच बीस, है ना, तो option number C is the right answer. भाई बारह क्या होता है, दो की पावर दो गुणा में तीन, बीस क्या होता है, दो की पावर दो, चार पंजू बीस, तो चार, दो की पावर दो चार, दोनों में कॉमन आ रहा है, तो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर बीस हो गया, सॉरी चार हो गया। हम्म, नेक्स्ट देखो, which one is not true for equivalence relation. Equivalence relation के लिए होने के लिए अगर कोई रिलेशन इक्विवेलेंस है तो उसके लिए क्या चीज नॉट ट्रू पूछ रहा है। रिलेशन आर इज सिमेट्रिक, अगर भैया इक्विवेलेंस रिलेशन है तो it means वो सिमेट्रिक तो है ही है ही, है ना, क्योंकि कोई रिलेशन अगर रिफ्लेक्सिव है, सिमेट्रिक है, ट्रांजिटिव है, जब तीनों की बात होती है रिलेशन के पास तो वो इक्विवेलेंस होता है, और इक्विवेलेंस है it means वो सिमेट्रिक तो है, ये बात तो सही है। रिलेशन आर इज रिफ्लेक्सिव, ये बात भी ठीक है। ए रिलेटेड टू आ ए और A related to B then B related to A, ये सिमेट्रिक के लिए, रिफ्लेक्सिव के लिए, ये तो डेफिनेशन है, है ना, होता ही है। तो relation is transitive, A related to B, B related to C, then A related to C, ये बात भी ठीक है। तो भैया रिफ्लेक्सिव भी होता है, सिमेट्रिक भी, ट्रांजिटिव, तीनों बात सही है। तो कह रहा है नो ट्रू, तो नॉन ऑफ द वो, मतलब कि अगर गलत बात की तरफ जाएं तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है, तो नॉन ऑफ द वो is the right answer. Reflexive, symmetric, transitive तो होगा ही होगा, अगर नोट कह रहा है तो फिर नॉन ऑफ द वो, कुछ भी इसमें ट्रू नहीं है, मतलब सारे ही ट्रू है, नोट तो वाली बात तो है नहीं इसके अंदर।
नेक्स्ट देखिए कितने हो गए भैया, बारह हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन में चलते हैं। द डेरिवेटिव ऑफ फंक्शन क्या होता है? रेंज होता है? नहीं भाई। ऑर्डर होता है? नहीं भाई। रेट ऑफ चेंज होता है। अरे भैया एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव पढ़ा रखा है आपको, चैप्टर नंबर शायद ट्वेंटी टू है, ट्वेंटी वन या ट्वेंटी टू है। जब एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव को पढ़ते हैं तो एनसीईआरटी बुक को पढ़ो या किसी भी बुक को पढ़ो, सबसे पहला कॉन्सेप्ट रेट ऑफ चेंज का मतलब होता है derivative of a function with respect to another function. जैसे अपन सपोज एक अपन एरिया का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, एरिया चेंज होता है किसी सर्कल का जब रेडियस को बढ़ाते हैं, तो अपन नहीं करते थे D A by D R, area change होता है विद रिस्पेक्ट टू रेडियस, तो एरिया में change with respect to radius, ये क्या rate of change of radius with respect to rate of change of area with respect to radius, ये क्या रेट ऑफ चेंज मतलब डेरिवेटिव ही है। और देखिए वॉल्यूम केस में क्या पढ़ते थे, rate of change of volume with respect to height या rate of change of volume with respect to radius, पढ़ते थे कि नहीं पढ़ते थे? ये सब क्या है, रेट ऑफ चेंज डेरिवेटिव का ये एप्लीकेशन है, तो रेट ऑफ चेंज ये आएगा इसका करेक्ट आंसर, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। Zero of x square minus sixty four, और भैया नाइन्थ क्लास का बच्चा बता देगा। जीरो जब भी निकालते हैं तो उस पॉलिनोमियल को इक्वल टू जीरो रख देते हैं, और इक्वल टू जीरो रखने पर अपने पास यहाँ पर क्या आएगा, x square is equal to sixty four, तो x is equal to plus minus sixty four, तो x is equal to plus minus eight. अरे सीधी सी बात है, एट यहाँ रखेंगे, चौंसठ माइनस चौंसठ, जो नंबर यहाँ पर सेटिस्फाई करेगा पॉलिनोमियल का वही इसका जीरो होगा। अपन ने पढ़ा था कि अगर कोई पी एक्स अपने पास पॉलिनोमियल है तो कोई number x is equal to k by definition of zero of polynomial क्या होता है, कोई भी number x equal to k वो जीरो कहलाता है किसी पॉलिनोमियल का। कब? जब p k is equal to zero होता है तो it means के उसका जीरो होता है। तो आठ और माइनस आठ दोनों के दोनों जीरो हैं, क्योंकि माइनस आठ का स्क्वायर भी सिक्सटी फोर होता है, तो उसका मतलब option D is the right answer, option D is the right answer. Next देखो, two triangles consisting of one plus two plus three dot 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 plus n, एक मतलब अपने पास दो ट्राइंगल है, उन ट्राइंगल्स के अंदर इतने नंबर हैं, क्या है, पेबल्स। पेबल्स जानते हो क्या होता है? पेबल्स बचपन में खेलते थे ना, कंकड़ के टुकड़े, रोड़िया जिसको अपन बोलते हैं, पेबल्स बोले तो कंकड़, हिंदी भाषा में क्या होता है कंकड़, रोड़ी के टुकड़े जो होते हैं कंकड़, है ना, उस प्रकार के छोटे छोटे टुकड़े, बारीक से पत्थर के टुकड़े होते हैं कंकड़ जिसको अपन बोलते हैं। And fit them together with additional diagonal of n plus one. ये क्वेश्चन है बहुत सिंपल लेकिन बहुत कम लोगों को समझ में आता है। मैं आपको क्लियर करता हूँ कहानी क्या है इसकी। दो ट्राइंगल है, उनके अंदर कुछ कंकड़ डाल दिए। अब आप समझो कैसे चीज में कैसे होगा ये। जैसे सपोज करो अपने पास ये एक ट्राइंगल है दोस्त, अब इसके अंदर मैंने पेबल्स छोटे छोटे कंकड़ डाल दिए, ये लीजिए एक ट्रायंगुलर बॉक्स था, उसके अंदर देखो फिट कर है ना, यानी फिट देम टुगेदर, तो इसमें कुछ टुकड़े डाल दिए मैंने कंकड़ के, पेबल्स बोले तो कंकड़, और ये दो ट्राइंगल है, इनको टुगेदर फिट कर दिया, जोड़ दिया। एडिशनल डायगोनल, एक और डायगोनल का काम, और डायगोनल पता कहाँ है, देखो ध्यान से देखो, वो डायगोनल आपको यहाँ दिखाई देगा, थोड़ा अच्छे से बनाऊंगा इसको, ए वो यहाँ दिखाई देगा आपको। पहले तो आप दो ट्रायंगल देखिए, ए बी सी, एक ट्रायंगल तो ये, इसमें मैंने कितने पेबल्स, कितने पेबल्स डाले हैं, कितने कंकड़ डाले हैं, मैंने डाले इसके अंदर वन प्लस टू प्लस, तो इनको जोड़ लो कितना होता है। अरे भैया सारा सिखा रखा है, इनका जोड़ कितना आएगा, sum of first n natural number, बोले तो समेशन एन, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला है n into n plus one by two. अगर किसी को फॉर्मूला याद नहीं है तो भी बता देता हूँ ट्रिक। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का sum of formula, n terms का फॉर्मूला क्या होता है, n by two a plus l नहीं होता क्या? तो ये ए पी बना रहा है, तो n by two number of terms n इसके अंदर, तो फर्स्ट टर्म क्या है वन और लास्ट टर्म क्या है एल, तो a first term last term l, तो वन ये फर्स्ट टर्म ये लास्ट टर्म, तो यही फॉर्मूला बनेगा। तो कहने का मतलब ट्राइंगल के अंदर इन सबको जोड़े तो n into n plus one by two इतने पेबल्स उसके अंदर डाले हुए हैं। तो मतलब इस ट्राइंगल में कितने पेबल्स हैं, n into n plus one by two. Similarly इस ट्राइंगल्स के अंदर भी पेबल्स हैं, इसमें भी कितने पेबल्स हैं, n into n plus one by two. अच्छा जी, दोनों ट्राइंगल्स के अंदर पेबल्स की बात कर दी और दोनों को ऐड कर दिया। ऐड किस तरीके से किया है मेरे दोस्त, डायगोनली। ये डायगोनल है, ये है डायगोनल, दिख रहा है। ऐड करने पर ये आपको डायगोनल है, और इस डायगोनल के ऊपर भी कुछ इन्होंने पेबल्स रखे हैं यहाँ पर ऐसे, इन डायगोनल्स के ऊपर, इन डायगोनल्स के ऊपर भी कुछ पेबल्स इन्होंने रख दिए हैं। और वो कितने हैं मेरे दोस्त, n into n, n plus one है, सॉरी कितने हैं, एन प्लस वन। ये कहाँ, ये कहाँ से आया, ये खुद बता रहा है। एडिशनल डायगोनल, डायगोनल जो है उसके, उस एडिशनल डायगोनल जो है उसके ऊपर भी रखे हुए हैं, कितने हैं, एन प्लस वन। तो क्या पूछ रहा है, done sum of all pebbles, total कितना होगा। देखो इस ट्रायंगल में कितने हैं, n into n plus one by two, इसमें कितने हैं, n into n plus one by two, और इसमें कितने हैं, एन प्लस वन। तीनों को जोड़ लो, मतलब एक जमा दो और जमा तीन, तीनों को जोड़ो। हाँ जी, यहां से एन को अंदर लेकर आओ, n square plus n by two, n bracket में आ गया, इधर से भी n square plus n by two और प्लस इनको जोड़ लो एन प्लस वन। अब ये क्वांटिटी सेम आ रही है, दो बार रिपीट हो रही है, तो हाफ हाफ करेंगे तो ऐड होके क्या हो जाएगी, एन स्क्वायर प्लस एन। इन दोनों को जोड़ेंगे भाई टू टाइम्स हो जाएगी ना, दो सौ दो कट गया, और प्लस में ये कितना है, एन प्लस वन।
अब देखिए एन और एन कितना हो गया, टू एन, तो ये बन गया एन प्लस वन का होल स्क्वायर है। खोल के देखो, A square plus B square plus two A B, बोले तो टू एन, तो एन प्लस वन का होल स्क्वायर, तो option C is the right answer, option C is the. उम्मीद करता हूँ तीनों को ऐड करके ये कैसे आया समझ में आ रहा, बहुत बेसिक से बारीक सा कॉन्सेप्ट है, है ना। नेक्स्ट चलो, the area of the region trapped between the curve, एक कर्व ये क्या है, अपवर्ड पैराबोला, और एक ये लाइन है भैया, इन दोनों लाइन से बनने वाला एरिया। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। देखो अपवर्ड पैराबोला कैसा होता है मेरे दोस्त, कुछ ऐसा होता है, और ये पैराबोला ओरिजिन जीरो जीरो को सेटिस्फाई कर रहा है, तो इसका वर्टेक्स ओरिजिन पर मिलेगा। अब ये लाइन देखो क्या है, इस लाइन की इक्वेशन आप बनाएंगे तो बहुत आसान है मेरे दोस्त, है ना। दो पॉइंट निकाल लो, x की वैल्यू जब जीरो लेंगे तो y की वैल्यू दो आएगी, y की वैल्यू जीरो लेंगे x की वैल्यू माइनस का दो आएगा। तो मतलब पॉइंट कहाँ मिलेगा, देखिए माइनस दो मान लेते हैं यहाँ पर है, और दो मान लेते हैं यहाँ पर है। मैंने तो रिपीट कर दी, तो मैंने तो रिपीट कर दिया, रिपीट कर दिया। y zero लेंगे, जब y zero लेंगे तो x minus दो आएगा। हम्म हाँ जी। अब देखो x की वैल्यू जीरो लेंगे तो y की वैल्यू कितनी आएगी, दो, मान लेते दो यहाँ पर है, और जब y की x की वैल्यू माइनस टू लेंगे तो y zero आएगा। तो ये अपना कुछ ऐसे होकर जाएगा, ये अपना एरिया बनेगा। हम्म तो एक पॉइंट तो अपने को यहाँ पर ये लाइन, ये लाइन और ये पैराबोला यहाँ पर इंटरसेक्ट करेगा, और एक करेगा यहाँ पर, ये लीजिए। तो अपना एरिया कौन सा बनेगा, एरिया ट्रैप्ड बिटवीन, तो बिटवीन एरिया कौन सा है, ए, ये वाला है, ये वाला जो पैराबोला और लाइन से बाउंडेड है, ये वाला है ना, ये वाला एरिया। तो अपन क्या करेंगे दोस्त, ये जो एरिया आप देख पा रहे हैं इस अपर कर्व, अपर कर्व कौन है, लाइन है, और लोअर कर्व कौन है अपनी, ये पैराबोला। तो अपर कर्व का एरिया जो यहाँ से यहाँ तक आएगा, ए नीचे तक, ये वाला एरिया भी आएगा और ये वाला भी आएगा, है ना। तो अगर ये वाला पॉइंट पता करें तो क्या है, देखो बहुत आसान है, दोनों साइड्स को, दोनों को इंटरसेक्टिंग पॉइंट ही तो होगा। ये वाला पॉइंट क्या है, बहुत आसान है पता लगाना। देखिए कैसे पता लगाएंगे, x square is equal to x plus two, भाई सीधी सी बात है, दोनों की लेफ्ट साइड वाई वाई है तो राइट साइड बराबर। कहने का मतलब ये वाई की वैल्यू यहाँ से उठा के यहाँ रख दो, तो x square minus x minus two is equal to zero, क्या पॉइंट आएगा, एक्स स्क्वायर माइनस का minus two x plus x minus two is equal to zero, ये लीजिए माइनस टू एक्स स्क्वायर आएगा। तो एक तो बनेगा अपने पास एक्स माइनस टू और एक बनेगा अपने पास एक्स माइनस वन।
x plus one बनेगा, है ना। तो x minus two, x square minus two x plus x करेंगे तो कितना आएगा अपने पास, x square plus x minus two x minus two, यही आएगा अपने पास, x square minus x plus minus two. तो अपने पास यहाँ से तो आएगा माइनस वन और यहाँ से आएगा अपना एक्स इक्वल टू टू। बस देखिए इस क्वेश्चन को मैं दो तरीके से करा सकता हूँ। एक तो है upper curve minus lower curve, एक क्या है ये ए पॉइंट मान लेते हैं ये वाला, ये बी पॉइंट मान लेते हैं, ये सी, ये सी पॉइंट और ये डी पॉइंट। एक ट्रेपिज्म बन रहा है मेरे दोस्त, ध्यान से देखो, ऐसा शेप का। ये ए बी कितना है, वन, वन लेंथ है। क्योंकि जब एक्स की वैल्यू माइनस वन रखेंगे तो एक्स की वैल्यू माइनस वन रखने पर वाई कितना आएगा, वन आएगा। तो ये लेंथ तो होगी वन, और ये लेंथ कितनी होगी यहाँ से यहाँ तक की, एक्स कितना है टू, तो यहाँ टू रखेंगे तो वाई कितना आएगा अपने पास टू और टू फोर, तो ये लेंथ कितनी होगी चार, ये टू ये फोर, यहाँ से यहाँ तक की कितनी लेंथ है, ये दो इधर है और माइनस वन इधर है, टोटल कितनी होगी थ्री। ट्रेपिज्म का एरिया कितना होता है one by two sum of parallel sides, दो और चार छः, मल्टीप्लाई बाई हाइट, हाइट कितनी है थ्री, तो लीजिए तीन पे कट गया, तीन तीन नौ, तो अपने पास नौ आ गया एरिया इस ट्रेपिज्म का। अब अपने को ये वाला एरिया, कौन सा एरिया, ये वाला एरिया इस पैराबोला के नीचे ये वाला, इस इस पूरे ट्रेपिज्म में से इस लोअर एरिया को घटा दे तो ऊपर वाला जो रिक्वायर्ड एरिया वो आ जाएगा अपने पास, है ना। वो कैसे आएगा देखिए, वो कहाँ से कहाँ तक जाएगा, माइनस वन से टू तक, माइनस वन से टू तक। और क्या अपने पास एक्स स्क्वायर डी एक्स, भाई ये जो कर्व है वो क्या है, y is equal to x square है। तो लोअर एरिया निकाल रहे हैं नीचे वाला, है ना, पूरे ट्रेपिज्म में से ये नीचे वाला एरिया घटा देंगे तो ये वाला बच जाएगा हमारे पास, है ना, ये रिक्वायर्ड बच जाएगा। इसको नाम दे दो वन, और ये नंबर टू एरिया है ना, ये टू है, ये वाला टू घटा देंगे पूरे में से वन बच जाएगा। हाँ जी, इसका क्या हो जाएगा, एक्स की पावर थ्री अपॉन में थ्री, करेक्ट है, और माइनस वन से टू, तो क्या आएगा, एक बटा तीन तो बाहर निकाल लो, दो की पावर तीन कितना होता है आठ, और माइनस और माइनस वन की पावर में तीन, एक बटा तीन और आठ एक नौ हो जाएगा, तीन पे कट जाएगा मेरे दोस्त, कितना आएगा थ्री। एक्स की पावर टू बाई थ्री कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, ये एरिया जा रहा है माइनस वन से टू तक जा रहा है, ठीक है, तो माइनस वन से टू तक एक्स की पावर थ्री बाई थ्री, और एक बार रखा अपर लिमिट, दो की पावर तीन आठ, फिर माइनस वन की पावर तीन, तो आठ एक नौ, नौ बटे में तीन, तीन आया, और वहाँ से कितना आ रहा है हमारे पास नौ आ रहा है। हम्म, कुछ छोड़ तो नहीं दिया अपन ने, one by two sum of parallel side, ये अपन ने जोड़ने में गलती कर दी, यहाँ जोड़ने में यहाँ पर गलती कर दी, यहाँ पर वन है, वन है, वन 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 वन, ये वन है, क्या है ये, ये वन है, है ना, अभी तो निकाला है। यहाँ पर वाई की वैल्यू वन है और ये चार, तो एक और चार कितने होते हैं, पाँच होते हैं मेरे दोस्त। पाँच से पंद्रह बटे में दो आएगा, पंद्रह बटे में दो, ट्रेपिज्म के लिए कितना आएगा, पंद्रह बटे दो। तो पंद्रह बटे दो तो आया अपने पास पूरे ट्रेपिज्म का एरिया, पंद्रह बटे दो आया, मैं तीन क्यों लिख रहा हूँ, और माइनस का कर देंगे ये वाला तीन, तो कितना आ जाएगा, दो यहाँ पर पंद्रह माइनस का आ, तीन दूनी छः, नौ बटा में दो, नाइन बाई टू। तो option A is the right answer, option A is the right answer, correct है। आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, क्या तरीका है, upper area minus lower area, इस प्रकार से माइनस वन से टू, अपर एरिया में क्या है, लाइन है, और वो लाइन क्या है अपने पास, एक्स प्लस टू, ये हो गया अपर एरिया माइनस का लोअर एरिया, इस तरीके से भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से भी करेंगे तो अपना कितना आएगा, नाइन बाई टू आएगा। मैंने पूरा ट्रेपिज्म में से लोअर वाला एरिया घटा दिया, बात एक ही है, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, find out whether the statement true और false in case of monotony. F dash x greater than zero, f x increasing, ये बात सही है क्या? बिल्कुल सही बात है भाई। डेरिवेटिव ग्रेटर देन जीरो होता है, पॉजिटिव होता है तो इंक्रीजिंग होता है, और जब derivative less than zero negative होता है तो डिक्रीजिंग होता है। तो बहुत स्टेटमेंट ट्रू है, बहुत की बहुत ट्रू है। ये कह रहा है बहुत फॉल्स, गलत बात, statement true, one false, one true, second false, गलत बात। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है बाय डेफिनेशन। तो option number A is the right answer. Next देखो, the polynomial x square plus eight x plus sixteen, no zero, one positive zero, one two imaginary zero, three real zero, three तो कैसे होंगे? अरे भैया जब डिग्री टू है तो थ्री तो होंगे नहीं। One positive and two imaginary, ये बात भी गलत, मतलब तीन थोड़ी ना हो सकते हैं। नो जीरो अभी चेक कर लेते हैं, इसको कैसे लिख सकते हैं, एक्स प्लस फोर का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना। तो यहाँ से दो जीरो आएंगे, एक माइनस चार माइनस चार, दो जीरो आएंगे, दोनों दोनों क्या आएंगे, नेगेटिव आएंगे, तो two negative zero, option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं, Which statement does not satisfy the condition for the radial field and spin field? कौन सी स्टेटमेंट है, which statement does not satisfy condition for the radial field and spin field? Radial field और स्पिन फील्ड को कौन सी, अभी पीछे स्पिन फील्ड गया, टर्निंग फील्ड जिसको बोलते हैं, मैंने बोला था कि दो तरह के फील्ड होते हैं, टर्निंग फील्ड एक रेडियल फील्ड। तो पहले अपन बात कर ले रेडियल फील्ड की, रेडियल फील्ड और एक होता है स्पिन फील्ड। कुछ नई नई बातें वो नोट कर लेना भैया, बहुत काम आएंगी आपके। तो अगर मैं बात कर लूँ रेडियल फील्ड की, तो रेडियल, रेडियल फील्ड जो होता है वो पॉइंट करता है, पॉइंट मतलब किसकी तरफ जाता है, point to the curve, curve की तरफ मूव करता है, और आउट या away from the origin, out of the origin.
ओरिजिन से दूर भागता है और कर्व के तरफ पॉइंट करता है, उसकी तरफ मूव करता है। जबकि स्पिन फील्ड में क्या होता है, ये सर्कल के टेंजेंट, ये क्या होता है, circle, tangent to the circle, tangent to the circle और अराउंड द ओरिजिन, ओरिजिन की तरफ जाता है, अराउंड द ओरिजिन। पीछे भी गया था ये, मतलब ये कहीं ना कहीं ओरिजिन की तरफ जाता है, सर्कल की तरफ टेंजेंट बनाते हुए, और ये ओरिजिन से आउट मतलब उससे दूर जाता है। इन दोनों में डिफरेंस ये होता है। एक बात और, रेडियल, रेडियल के केस में अपन रेडियल फील्ड को आर से दिखाते हैं, तो आर अपॉन आर और आर अपॉन आर स्क्वायर और आर, ये तीनों क्या बनाते हैं, ग्रेडियंट बनाते हैं। क्या बनाते हैं दोस्त, ग्रेडियंट बनाते हैं। और स्पिन फील्ड को एस से दिखाते हैं, तो एस और एस अपॉन आर ये ग्रेडियंट नहीं बनाते हैं, ग्रेडियंट नॉट ग्रेडियंट, ये ग्रेडियंट नहीं बनाते हैं। और अगर हम बात करें एस अपॉन आर स्क्वायर की, ये ग्रेडियंट बनाता है, ये क्या बनाता है, ग्रेडियंट बनाता है in the polar form, in the polar form. और पोलर फॉर्म थीटा अपन ने बहुत पढ़ा है, tan inverse y by x, ये होता है। ये कुछ बातें नोट करके चलनी है आपको, किसके बारे में, एक तो रेडियल फील्ड के बारे में, दूसरा स्पिन फील्ड के बारे में। ये चीज़ें बहुत काम आने वाली है, नोट करके चलना है। चलिए अब ऑप्शन में आते हैं। नोट सेटिस्फाई ये पूछ रहा है, द स्पिन फील्ड एस और S by R are not gradient, ये बात तो ठीक है। एस और एस बाई आर ग्रेडियंट नहीं होते, ये बात तो ठीक है। डज नॉट पूछा वन से, ठीक है, ये बात तो ठीक है। The spin field S by R square is gradient to the polar, ये बात भी ठीक है। ये देखो ग्रेडियंट होता है S upon S upon R square. The radial field having multiple of R, देखिए ये थोड़ी बात नोट करनी है आपको, जो रेडियल फील्ड होता है जिसका मल्टीपल आर होता है वो उसको इस प्रकार से एक्सप्रेस करते हैं, X I plus Y J, और यहाँ पर उल्टा कर रखा है इसने, negative Y Y plus X, ये ही गलत है इसका, ये भी सही है। द रेडियल फील्ड आर और R by R, R by S के आर ग्रेडियंट्स फील्ड, ये बात भी ठीक है, मैंने बता रखा है। ये सब क्या होता है, ग्रेडियंट फील्ड होता है। तो radial field having multiple of R, R बोलते पोजीशन वेक्टर की फॉर्मेट में, तो ये वाला तो नहीं होता, ये होता है। तो नोट पूछा है, डज नोट पूछा है, डज नोट के हिसाब से चलेंगे तो ऑप्शन सी राइट है, है ना। ये हटा दूं सारा, तो डज नोट के हिसाब से अपना ऑप्शन सी राइट है, बाकी तीनों ऑप्शन करेक्ट है। हाँ, नई बात है वो नोट करते चलना।
Question number twenty, if u is equal to x square then the derivative of x की पावर फोर। चार ऑप्शन, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। देखो u किसके बराबर है, x square के। अपन से x की पावर चार का डेरिवेटिव पूछ रहा है इन टर्म्स ऑफ u, कहीं ना कहीं चेन रूल लगाएंगे। तो अगर u square अपन वो अपन x की पावर चार पे चले तो दोनों साइड स्क्वायर कर दें तो u square x की पावर चार, भाई इनका दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया ना। अब डेरिवेटिव निकालना है तो दोनों तरफ डेरिवेटिव कर दो, d by d u d by d x, d x करना है, ओहो ओहो, d by d x करना है, d by d x, d by d x u square d by d x x की पावर चार, है ना। तो इसका क्या हो जाएगा, टू you, भाई पहले पावर करेंगे, two u d u by d x, इसका तो अपन से पूछा ही था, इसका तो अपन से पूछा ही था कि इसका डेरिवेटिव क्या होगा, ये होगा। ऑप्शन देखो, u d u by d x, two u d u by d x, three four, तो option B the right answer. Simply chain rule का कॉन्सेप्ट है, है ना। ये पूछना चाह रहा है कि इसका derivative d by d x this क्या है, ये है, है ना। क्लियर है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी वन में चलते हैं। If A and B are any two real numbers then which one of the following is not true. कह रहा है कि अगर ए और बी अपने पास कोई दो रियल नंबर है तो which one of the following is not true. चार ऑप्शन आपके सामने है, कह रहा है कि कौन सा ऑप्शन ऐसा है जो ट्रू नहीं है। सिंपल है, देखिए, कह रहा है if a greater than equal to zero, b greater than equal to zero, then a plus b is equal to mod a plus mod b. ये बात तो ठीक है भाई। अब ए पॉजिटिव और या जीरो है, बी पॉजिटिव या जीरो है, यानी कि नॉन नेगेटिव है। तो जब ए नॉन नेगेटिव है तो mod a always non negative आएगा, नेगेटिव नंबर तो नहीं आएगा, या तो जीरो आएगा या पॉजिटिव आएगा। इसी प्रकार मोड बी भी नॉन नेगेटिव आएगा, जीरो आएगा या पॉजिटिव आएगा। कहने का मतलब जो रिजल्ट यहां से मिलेगा एग्जैक्टली वो यहां पर है, और जो यहां से मिलेगा वो यहां पर रहेगा। तो ऐसे केस में क्या रहेगा, दोनों चीजें बराबर रहेंगी क्योंकि दोनों के दोनों कैसे हैं, ए और बी नॉन नेगेटिव है, तो ये बात तो सही है। सेकंड ऑप्शन देखिए, a greater than equal to zero, b greater than equal to zero, मतलब जीरो या जीरो से बड़ा, यानी कि नॉन नेगेटिव है दोनों, तो उनका हम जोड़ करेंगे तो वो जोड़ या तो जीरो आएगा या जीरो से बड़ा आएगा, ये बात भी ठीक है। भाई जब ए और बी दोनों जीरो रहेंगे तो उनका जोड़ भी जीरो रहेगा, और जब दोनों पॉजिटिव रहेंगे तो उनका जोड़ भी क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, ये बात भी ठीक है, है ना। नेक्स्ट देखिए, a less than equal to zero, b less than equal to zero, मतलब दोनों के दोनों नॉन पॉजिटिव, जीरो या नेगेटिव मतलब नॉन पॉजिटिव। तो जब दोनों नेगेटिव रहेंगे तो उनका जोड़ भी नेगेटिव आएगा, और जब दोनों जीरो रहेंगे तो उनका जोड़ भी क्या आएगा, जीरो आएगा। तो ऑप्शन सी भी सही है।
A greater than equal to zero, B less than equal to zero, यहाँ पर थोड़ा गड़बड़ मिलेगा। देखो A plus B is equal to mod A plus mod B, अब यहाँ पर गलती है, देखो कैसे, A greater than equal to zero मतलब ए नॉन नेगेटिव, सपोज करो ए की वैल्यू दो है, B less than equal to zero मतलब बी नॉन नॉन पॉजिटिव मतलब बी नेगेटिव भी हो सकता है, तो बी की वैल्यू माइनस वन ले ले, तो क्या ये लेफ्ट और राइट बराबर है? देखो कैसे, ए की वैल्यू कितनी है दो, बी की वैल्यू कितनी है माइनस वन, तो mod two plus mod minus one, तो यहाँ से दो में से एक हटाएंगे तो एक आएगा, ये दो, मोड नेगेटिव का मोड लेंगे तो पॉजिटिव आएगा फाइनली हमारे, हमारे पास, तो दो और एक तीन, तो वन और इक्वल टू क्या थ्री होते हैं? नहीं होते, तो ये बात तो गलत है, फॉल्स है। तो मतलब not which one the following is not true पूछा है, तो इसका मतलब option D is the right answer. Simple question है, थोड़ा सा पढ़ते ही आंसर आ जाता है, कोई बड़ा काम नहीं है करना। नेक्स्ट चलते हैं, which is the formula of logistic growth. ये ऐसे फॉर्मूले, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ का फॉर्मूला, लॉजिस्टिक ग्रोथ का फॉर्मूला और मैथमेटिकल मॉडल के फॉर्मूला, ऐसे फॉर्मूले बहुत सारे प्रीवियस पेपर जो अपने डिस्कस किए हैं उनमें कहीं ना कहीं यूज हुए हैं। तो ये ऑलरेडी क्वेश्चन अपन कवर कर चुके हैं पिछले प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्यूशन में, और आगे आने वाले प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन में भी देखने को मिलेगा, बहुत काफ़ी बार यूज हुआ है फॉर्मूला ना। तो लॉजिस्टिक ग्रोथ फॉर्मूला क्या है, सीधी सी बात है, D N by D T is equal to R N, पहला ही ऑप्शन करेक्ट है, D N by D T is equal to R N. R क्या होता है, रेट ऑफ इंक्रीज, एन क्या होता है, पॉपुलेशन साइज को दिखाता है, D N by D T जो पॉपुलेशन साइज में टाइम के रेस्पेक्ट में जो चेंज आता है वो D N by D T. तो काफ़ी बार यूज हुआ है, ऑप्शन ए राइट है, पढ़ते ही मालूम हो रहा है, पीछे भी अपन ने काफ़ी प्रीवियस पेपर सोल्यूशन में इसका इस्तेमाल किया है ना। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है, if A and B are any two real numbers then mod A minus B Khalistan, ये ब्लैंक है, इसमें अपने को फिल करना है, mod of mod A minus mod B, ये पूछ रहा है इस ब्लैंक में क्या आएगा, चार ऑप्शन है, इक्विवेलेंट आएंगे, लेस देन इक्वल टू आएगा, ग्रेटर देन इक्वल टू आएगा, इक्वल टू आएगा। ये बेसिकली ट्रायंगल इनइक्वलिटी का क्वेश्चन है, चार प्रकार से अपन ने पढ़ी है ट्रायंगल इनइक्वलिटी, याद आ रहा है, ट्रायंगल इनइक्वलिटी, ट्रायंगल इनइक्वलिटी, ये ट्रायंगल इनइक्वलिटी का कॉन्सेप्ट बड़ा मजेदार है, ये कॉम्प्लेक्स नंबर्स के केस में भी इस्तेमाल होता है, वेक्टर के केस में भी इस्तेमाल होता, होता है। चैप्टर नंबर 26 वेक्टर का पढ़ा है, वहां पर भी ट्रायंगल इनइक्वलिटी देखने को मिलती है, और कॉम्प्लेक्स नंबर में ट्रायंगल इनइक्वलिटी कॉम्प्लेक्स की फॉर्म में देखने को मिलती है। बेसिकली चार प्रकार की होती है, मैं आपको चारों बताऊंगा, कहीं दूसरे पेपर में आप एग्जाम में कहीं ना कहीं आपके काम आ सकता है इन फ्यूचर। पहली तो क्या होती है, देखिए मैं ट्रिक ही बताऊंगा याद रखने की, mod A plus B less than equal to mod A plus mod B. दूसरी क्या होती है, mod A minus B less than equal to mod A plus mod B. तीसरी क्या होती है, mod A plus B greater than equal to mod of mod A minus mod B, फिर पूरे का मोड। चौथी क्या होती है, mod A minus B greater than equal to mod of mod A minus mod B और पूरे का मोड। देखिए इनमें थोड़ा बेसिक सा डिफरेंस है, याद रखने का ट्रिक बताऊंगा आपको क्या। देखिए जब भी लेस देन इक्वल टू का साइन आए, ध्यान सुन लीजिए, less than equal to, less than equal to, हमेशा यहां पर प्लस का साइन आएगा। क्या आएगा? हमेशा प्लस का साइन आएगा। यहां तो चाहे प्लस हो या माइनस हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। जब भी लेस देन इक्वल टू आएगा तो प्लस का साइन ही आएगा। इन दोनों को एक कॉम्पैक्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं मिक्स करके। कैसे? Mod A plus minus B less than equal to mod A plus mod B. मतलब जब भी लेस देन इक्वल टू आएगा तो प्लस का साइन इधर ही आएगा, फिर चाहे यहाँ प्लस हो या माइनस हो, फिर चाहे प्लस हो या माइनस, यहाँ प्लस का साइन ही आएगा लेस देन इक्वल टू के केस में। यहाँ देखो इन दोनों में जब भी ग्रेटर देन इक्वल टू आ रहा है, ग्रेटर देन इक्वल टू आ रहा है तो यहां पर हमेशा माइनस ही आएगा। ये पूरे का मोड, क्योंकि एक्चुअली मोड क्या होता है, नॉन नेगेटिव क्वांटिटी होती है। फाइनली लेफ्ट साइड में जो क्वांटिटी है वो कभी भी नेगेटिव नहीं होगी, जीरो या जीरो से बड़ी होगी, तो इसलिए यहाँ पर मोड लिया जाता है। कल को मान लो मोड ए बड़ा है और मोड बी छोटा है, तब तो पॉजिटिव ही आएगा, लेकिन मोड ए छोटा है और ये बड़ा है, सपोज करो इसकी वैल्यू दो है और इसकी वैल्यू तीन, तो दो में से घटाएंगे तीन तो माइनस वन, तो नेगेटिव नंबर तो आ नहीं सकता नहीं, तो इसलिए इसको हमेशा क्या दिखाया जाएगा, पॉजिटिव नंबर लिया जाएगा, मोड लगाया जाता है नॉन नेगेटिव। तो जब भी यहां पर, कहने का मतलब क्या है, मैं क्या बताना चाह रहा हूं, जब भी यहां पर ग्रेटर देन इक्वल टू आएगा यहां पर माइनस का साइन ही आएगा मेरे दोस्त, फिर चाहे यहाँ प्लस हो या माइनस हो। इन दोनों को इकट्ठा करके भी लिख सकते हैं। कैसे? A plus minus B, mod A plus minus B greater than equal to mod A minus mod B, पूरे का मोड। ऐसे समझ रहे हैं, समझ रहे हैं ना? बिल्कुल समझ रहे हैं सर। ऐसे याद रखो इन चीजों को। जब भी लेस देन इक्वल टू आएगा हमेशा प्लस आएगा, जब भी ग्रेटर देन इक्वल टू आएगा इधर माइनस आएगा। तो ऐसे अपन चीजों को याद रख सकते हैं, है ना। यहाँ प्लस ही आएगा, प्लस हो या माइनस हो, प्लस हो या माइनस हो। अब यहाँ मोड नहीं लगाते हैं, चाहो तो लगा भी सकते हैं क्योंकि ऑलवेज पॉजिटिव रहेगा ये तो कभी नेगेटिव रहेगा नहीं, लेकिन यहाँ पर माइनस होने से ये छोटा या बड़ा हुआ तो नेगेटिव आ सकता है, इसलिए मोड लगाया जाता है, है ना। यहाँ मोड लगाओ या ना लगाओ, पूरे बाहर मोड लगाओ या ना लगाओ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, है ना। इस बात का ध्यान रखना। अब देखिए अपन से पूछा क्या गया, अपन से पूछा है ये वाली, ये नंबर चार पूछी है, इन चारों में से नंबर चार यहाँ पर इस्तेमाल हो रही है, काफी बार बताया मैंने आपको। तो जब ये वाली बात है, यहाँ मोड ए माइनस बी है greater than equal to mod A minus mod B पूरे का मोड, तो इसका मतलब अपने पास क्या है, ग्रेटर देन इक्वल टू आएगा। तो option number C is the right answer. जब भी नेगेटिव हो इधर तो इधर ग्रेटर देन इक्वल टू आएगा। क्लियर है, याद रहेगा आपको, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, the relationship between logistic growth and population growth, फिर से रिपीटेड क्वेश्चन है। पिछले प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन में logistic growth, population growth, data, इन सब के क्वेश्चंस काफी बार इस्तेमाल हुए हैं, तो पढ़ते ही याद आ रहा है। ऑप्शन देखिए one upon Y D Y D T D Y D T, ये तो नहीं है। D Y D T R Y into A minus Y, yes option B he right है, ऑप्शन बी ही राइट है, है ना, ये तो बिल्कुल भी नहीं है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा बता के चलता हूँ, अपन पीछे अपन एक लॉजिस्टिक ग्रोथ का फॉर्मूला पढ़ के आए थे, क्या, D N by D T that's equal to R N, पीछे क्वेश्चन क्या है, और इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो D Y by D T that's equal to R Y. यहाँ पर एन पॉपुलेशन साइज को दिखाता है, यहाँ पर आर वाई जो होता है वो पॉपुलेशन डेंसिटी यानी कि पॉपुलेशन साइज का ही काम करता है। तो ये इस तरीके से पूछा जाए तो भी लॉजिस्टिक ग्रोथ का फॉर्मूला होता है, इस तरीके से पूछे तो भी लॉजिस्टिक ग्रोथ ही होता है। फर्क क्या है, यहाँ पर वाई पॉपुलेशन डेंसिटी होती है या एन पॉपुलेशन साइज को दिखाता है, बस चीज़ें वही होती है। अब देखिए अपन से पूछा क्या दोस्त, अपन से पूछा है रिलेशनशिप पूछा है पॉपुलेशन डाटा और लॉजिस्टिक ग्रोथ के बीच में, तो अपना option number B is the right answer, D Y D T R Y D Y by D T. ये चीज़ें बेसिक सी है, इनको नोट करके चलो। R Y into A minus Y, काफ़ी चीज़ें काम आती हैं, बहुत सारे प्रीवियस पेपर में रिपीट हो रहा है ये क्वेश्चन। तो कोई ये थोड़ा मैंने बोला ना, हर बार पेपर में आठ दस क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो नए बनकर आते हैं, तो अगर इन बाई चांस ये रिपीट होते हैं पेपर में तो इनको नोट कर लो, कोई बड़ा काम नहीं है, दो तीन बार एक पेज के ऊपर एक, एक या दो तीन पेज भरेंगे आपके जो नए क्वेश्चंस बन रहे हैं, वन लाइनर क्वेश्चन की तरीके से उनको लिख लो, दीवार पे चिपका दो, सुबह शाम देखो, दो चार दिन में वो दिमाग में छप जाएंगे, याद हो जाएंगे, है ना। कोई बड़ा बर्डन पैनिक होने की जरूरत नहीं है, बहुत सिंपल सी बातें हैं यहाँ पर। आर की बात करें तो रेट ऑफ इंक्रीज होता है यहाँ पर, रेट ऑफ इंक्रीज। और अगर ए की बात करें तो ए क्या होता है, कैरिंग कैपेसिटी होता है। याद आ रहा है पिछले पेपर में मैंने ये यूज भी किया था, कैरिंग कैपेसिटी, है ना। और वाई क्या होता है अपना, पॉपुलेशन डेंसिटी को दिखाता है, पॉपुलेशन, पॉपुलेशन डेंसिटी। तो चीज़ें नोट करके चलो, इन फ्यूचर काम आएगी। तो ऑप्शन बी राइट है यहाँ पर। नेक्स्ट चलते हैं, what is the order of the order of this equation. Twelfth class का और डिफरेंशियल इक्वेशन का क्वेश्चन है, पढ़ते ही आंसर आएगा कुछ सेकंड के अंदर ही। ऑर्डर क्या होता है, highest order derivative differential equation में जो होता है। यहाँ पर देखिए सेकंड ऑर्डर इस्तेमाल हो रहा है, हाईएस्ट तो यही, ये तो ऑर्डर वन है, तो ऑर्डर हाईएस्ट ऑर्डर देखा जाता है, पावर नहीं देखते हैं यहाँ पर। पावर तीन लगा के तीन नहीं लगाना है। हाईएस्ट ऑर्डर कितना है, दो ही है, तो ऑर्डर कितना है इसका, ऑर्डर इसका कितना है, ऑप्शन सी टू है। अगर डिग्री पूछे तो हाईएस्ट ऑर्डर की ही पावर देखते हैं, तो इसकी पावर कितनी है, वन है, तो इसकी डिग्री तो हो जाएगी वन। पूछ ले एग्जाम में, पूछ ले तो डिग्री वन, और इसका ऑर्डर कितना है भैया, हाईएस्ट ऑर्डर कितना है, टू है, तो option C is right answer.
Which may which one may or may not take form of model. ये कह रहा है कि चार ऑप्शन आपके सामने, कौन सा ऐसा जो मॉडल नहीं बनाता है। मैथमेटिकल मॉडल से रिलेटेड मैंने चैप्टर नंबर 50 पढ़ा रखा है, वहाँ चार पांच नई नई बातें हैं वो सब मैंने बता दी हैं और उनको आप नोट करके चले। और जो चार दो चार बातें अगर रह भी गई हैं तो वो मैंने प्रीवियस ईयर्स पेपर सोल्यूशन में कवर कर लिया है। तो जहाँ अगर आप नोट्स बना रहे हैं, चैप्टर 50 पढ़ाया है मैंने आपको मिसलेनियस के नाम से, वहाँ पर ही मैथमेटिकल मॉडल, पॉपुलेशन डेंसिटी से रिलेटेड, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ फंक्शन सब पढ़ा रखे हैं, वहाँ पर इन चीज़ों को नोट करके चले। अगर दो चार बात रह भी गई है तो या प्रीवियस पेपर से आपको कवर हो जाएंगी। देखिए मॉडल से मतलब यहाँ पर क्या है, मॉडल से मतलब यहाँ पर मैथमेटिकल मॉडल की बात कर रहा है। ये जानना चाह रहा है ऐसा कौन सा है जो मैथमेटिकल मॉडल फॉर्म कर नहीं करता है, बनाता नहीं है, प्रॉपर्टी को शो नहीं करता है। तो कुछ बातें आप नोट करके चलेंगे। सबसे पहले एक आता है डायनामिक का, डायनामिक मॉडल जो बनाते हैं पहले मैं उनके बारे में बताऊं, डायनामिक मॉडल। फिर आता है एक स्टैटिस्टिकल, सांख्यिकी वाला स्टैटिस्टिकल मॉडल, और फिर अपना आता है डिफरेंशियल इक्वेशन वाला, डिफरेंशियल इक्वेशंस मॉडल। ये तीन ऐसे डाटा हैं। एक गेम थ्योरी का भी इस्तेमाल होता है, एक गेम थ्योरी का भी इस्तेमाल होता है, game theoretical model, yes, game theoretical theoretical model. ये तीन ऐसे हैं, ये चार स्पेशली चार टाइप के हैं। एक इकोनॉमिकल से रिलेटेड डाटा भी होता है, पॉपुलेशन डाटा वो इसी के अंदर आ जाता है। ये ये चार ऐसे डाटा होते हैं जो अपना कहीं ना कहीं मैथमेटिकल मॉडल फॉर्म करते हैं। अब इसमें एक देखिए ऑप्शन की तरफ जाता है, डिफरेंशियल इक्वेशन मैथमेटिकल मॉडल बनाएगा, बिल्कुल बनाएगा जी, बिल्कुल बनाएगा, बिल्कुल बनाएगा। गेम थ्योरी बिल्कुल बनाएगा, स्टैटिकल मॉडल जरूर बनाएगा। अब बच रहा है ऑप्शन सी। देखिए लॉजिकल मॉडल में क्या होता है, लॉजिकल फैक्ट पर काम होता है, और लॉजिकल फैक्ट में दो प्रकार की बातें चलती है मेनली, है ना। एक तो चलती है सब टाइप्स की बातें, सब टाइप्स की बातें, एक होती है सुपर टाइप्स। हालांकि अपने कोई ज़्यादा इंटरेस्ट इस पर दिखाना नहीं है, इसका अलग से कोर्स होता है, अलग से एक पाठ्यक्रम होता है। अपने यहाँ यूनिवर्सिटी लेवल में बहुत कम मैथमेटिकल मॉडल पढ़ाया जाता है, फिजिक्स से रिलेटेड चीज़ें हैं, पॉपुलेशन सोशल वर्क से रिलेटेड चीज़ें हैं, तो अपने बहुत कम यूज होता है। अपने तो पॉपुलेशन इंक्रीज डिक्रीज निकालना ही ज़्यादातर क्वेश्चन अपने पढ़े, मैथमेटिकल मॉडल से रिलेटेड चीज़ें अपन कम पढ़े। सब टाइप्स और सुपर टाइप्स के बीच में रिलेशनशिप जो होता है ना, उसको शो करता है लॉजिकल मॉडल। इनके बीच रिलेशनशिप, या आप कहो इनके कनेक्शन को शो करता है। और ये कनेक्शन जो होता है ना, रिलेशनशिप जो होता है सब टाइप सुपर टाइप्स के बीच में, ये मे और मे नोट भी मैथमेटिकल मॉडल लॉजिकली बिहेव करता है तो बना भी लेता है, नहीं भी बनाता। तो अगर इससे पूछा जाए मे नॉट टेक, तो इसमें option C is the most correct answer. बाकी ये सब चीज़ें बनाते हैं, ये नहीं बनाता है। ये नई चीज़ मैंने बताई, इसको भी नोट करके चलना, डायनामिक, डायनामिक मॉडल को भी कहीं ना कहीं काम आ सकता है आपके, है ना। आगे बढ़ते हैं। The ordinary differential equation is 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 पूछ रहा है, ये डिफरेंशियल इक्वेशन आपके सामने यहाँ दी हुई है, पूछ रहा है कि लीनियर है या होमोजीनियस, नॉन होमोजीनियस है, linear homogeneous, non linear homogeneous, non linear homogeneous. Basically दो प्रकार की बात पूछना चाह रहा है, एक तो लीनियर नॉन लीनियर की बात और दूसरा होमोजीनियस और नॉन होमोजीनियस। देखिए देखते ही मालूम चलेगा। पहले मैं आपको कुछ बेसिक बात बताता हूँ, लीनियर पहचान करने सिखाता हूँ। देखिए लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन मेरे दोस्त इस प्रकार से पाई जाती है। यहाँ पर देखिए ऑर्डर कितना है, सेकंड ऑर्डर है, उस ऊपर नहीं जा रहा है, है ना। Ordinary differential equation second order की है। D square y by d x square plus में p d y by d x plus में क्यू वाई और इज इक्वल टू आर। अपन ने, मैंने आपको चैप्टर पढ़ा रखा है, चैप्टर नंबर 46 है शायद, चैप्टर 45 तो कौन सिलेंडर का है, हाँ चैप्टर 46 पढ़ा रखा है मैंने आपको। एक चैप्टर 47, 48, ये सब differential equation, partial differential equation से रिलेटेड चीज़ें। तो मेरे दोस्त इस प्रकार की जो डिफरेंशियल इक्वेशन होती है और जो ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन होती है वो अपनी लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन होती है। थोड़ा और जानकारी के लिए बता दूं, यहाँ पर जो पी इस्तेमाल हो रहा है, जो क्यू इस्तेमाल हो रहा है, जो आर, पी क्यू और आर जो होते हैं वो क्या होते हैं, फंक्शंस होते हैं। किसके, only x, functions of x only. ये एक्स के फंक्शन होते हैं, यहां पर आपको वाई नहीं मिलेगा, कांस्टेंट मिल सकता है, एक्स मिल सकता है। ये पहचान होती है मोटे मोटे तौर पर। अच्छा, ये होती है लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन की, second order linear differential equation की पहचान। आप देखो ये d square by d x अपना रहा, ये रहा, और यहाँ पर डी और डी एक्स तो नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ पर डी, इसको चलो मैं थोड़ा इसका इसकी पैटर्न बना कर दिखाता हूँ, इसको अपन देखो कैसे लिख सकते हैं, d square y by d x square, correct, plus में zero d y by d x. मैं इसकी शकल को मॉडिफाई करके बना रहा हूं ताकि आप इससे कंपेयर कर पाएं, थोड़ा पेशेंस रखो। आगे देखो, plus minus four x square y is equal to minus cos x. देखो मैंने शकल बना दी इसकी जैसी, ताकि इसको मैंने ऐसा लिख दिया, लिख सकते हैं, क्यों लिखा, देखो देखो ध्यान से देखो, यहां पर p कितना है अपना, जीरो, p कितना है जीरो, तो कांस्टेंट हो सकता है। क्यू कितना है अपना, क्यू कितना है अपना, माइनस फोर एक्स स्क्वायर, वाई के कंपेयर में। आर कितना है अपना, माइनस का कोस एक्स। तो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन इस तरह की होती है जहां पर P Q R function of x होते हैं। तो यहां से देखो ये क्या ये लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन फॉर्मेट नहीं बन रहा भाई, ये जो है वो यही तो है। पी कितना है, जीरो है, क्यू कितना है, देखो क्यू पी क्यू और आर किसके फंक्शन है, एक्स के फंक्शन है, कांस्टेंट भी कहीं ना कहीं एक्स का फंक्शन है। तो इस प्रकार से अपन देख पा रहे हैं कि ये लीनियर तो ही है, तो इसका मतलब ऑप्शन सी और डी तो इसमें नॉन लीनियर आ रहा है, ये तो कल गलत। अब बच रहा है कि भाई होमोजीनियस है या नॉन होमोजीनियस। तो होमोजीनियस की पहचान बताता हूं, देखो यहीं से बता देता हूं। अगर अपने पास सेकंड ऑर्डर है तो होमोजीनियस ये कहता है कि जितना ऑर्डर अपने पास डेरिवेटिव है उतना ही ऑर्डर का एक्स मतलब एक्स का फॉर्म वहां पर मिल, मिलता है। X square d square y by d x square, कहने का मतलब अगर सेकंड ऑर्डर है तो यहां पर एक्स स्क्वायर ही मिलेगा, होमोजीनियस की पहचान है। प्लस में x d y by d x ही मिलेगा मेरे दोस्त। अगर एक ऑर्डर का डेरिवेटिव है फर्स्ट ऑर्डर का तो यहाँ पर एक्स मिलेगा, और प्लस में y is equal to x. ये एक जनरली बेसिक सी पहचान होती है होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन की, अगर सेकंड ऑर्डर की है तो। अगर d square by d x square तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर मिलेगा दोस्त, एक्स स्क्वायर ही मिलेगा, ना पावर तीन मिलेगी ना सिंगल एक्स मिलेगा। डी और डी एक्स से तो एक्स मिलेगा, यहाँ पर वाई और ये, ये फंक्शन राइट साइड में फंक्शन ऑफ एक्स मिलेगा या कांस्टेंट जीरो मिलेगा। तो अब ये इधर से देखो जरा, अपने पास ये जो अपने पास इक्वेशन गिवन है इसके साथ क्या एक्स स्क्वायर है? बिल्कुल भी नहीं है। और लगाना चाहें तो फिर यहाँ पर वो चीज़ें बनेंगी भी नहीं अपने पास, है ना। तो कहीं ना कहीं अपन देखें इस फॉर्मेट को देखें तो यहाँ पर अपने पास एक्स स्क्वायर वाला कॉन्सेप्ट नहीं है, तो इसका मतलब अपने पास ये नॉन होमोजीनियस वाला केस आ रहा है, है ना। लीनियर वाली बात तो नहीं है, कैसा है नॉन होमोजीनियस, मतलब जो ओरिजिनल डिफरेंशियल इक्वेशन है उसमें ये फॉर्मेट नहीं है। कहीं आप दिमाग लगाओ भाई एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो, वो नहीं करना है अपने को, है ना। एक्स स्क्वायर से अपने को मल्टीप्लाई नहीं करना है, अपने को देखना ये है कि जो ओरिजिनल गिवन डिफरेंशियल इक्वेशन है वो ये फॉर्मेट बना रही है कि नहीं बना रही है, ठीक है ना। तो ये लीनियर तो है लेकिन होमोजीनियस नहीं है, तो option A is the right answer. Homogeneous होने के लिए d square by d x के साथ एक्स स्क्वायर होना चाहिए, तो option A is the right answer, है ना। नेक्स्ट चलते हैं। A divergent infinite series that does not diverge to plus minus infinity. अगर कोई सीरीज डाइवर्ज नहीं कर रही है तो उसके बाद दो पॉसिबिलिटी है, या तो वो कन्वर्जेंट करेगी, कन्वर्ज करेगी, या फिर ऑक्सीलेट करेगी, या फिर वो ऑक्सीलेटरी होगी। और ऑक्सीलेटरी होगी तो दो बातें होंगी, या तो फाइनाइट या इनफाइनाइट। पढ़ा रखा है सारा का सारा चैप्टर नंबर 32 डिटेल में पढ़ा रखा है, सीक्वेंस एंड सीरीज को बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ा रखा है। तो ये कन्वर्जेंट वाला ऑप्शन देखो, लीनियर ऑक्सीलेटरी नॉन लीनियर तो है ही नहीं, तो ये वाला ऑप्शन में तो है ही नहीं भाई, डाइवर्जेंट प्लस माइनस इन्फिनिटी नहीं है तो क्या बात हो सकती है। कन्वर्जेंट ऑप्शन में नहीं है, ऑक्सीलेटरी हो सकता है, फाइनाइट इनफाइनाइट दोनों तरह की बातें हैं, तो option B is the right answer. Oscillatory की तरफ जाएंगे, बाकी option arbitrary non linear linear के बारे में इनका कोई कनेक्शन नहीं बन रहा है यहाँ पर, है ना। तो option C, option B is the right answer, है ना।
नेक्स्ट देखो, what is the solution of this differential equation. बहुत सिंपल और बेसिक सा क्वेश्चन पूछा है। ऑर्डिनरी डिफरेंशियल इक्वेशन में इस प्रकार के डिफरेंशियल इक्वेशंस को सॉल्यूशन बनाना आपने कितनी बार कितने क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, सैकड़ों क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, इसके बाद तो कुछ बचेगा नहीं। देखो सबसे पहले बनाते हैं, इसको सिंप्लीफाई करें, d square y by d x square, इसको उठाकर राइट में लाएं तो प्लस का y is equal to zero हो गया। तो यहाँ से अगर एक्सिलरी इक्वेशन बनाएं तो कैसे बनाएंगे, इसको तो अपन क्या करेंगे, एम स्क्वायर बनाएंगे, d y d x m होता है, d square by d x square m square होता है, है ना। और यहाँ वाई के साथ क्या है, प्लस वन है, तो plus one is equal to zero. ये बन गई अपनी एक्सिलरी इक्वेशन। यहाँ से दो वैल्यू आएंगी एम की, एम क्या आएगा, प्लस माइनस आयोटा, है ना, क्यों, क्योंकि m square is equal to minus one हो जाएगा ना, स्क्वायर रूट लेंगे तो प्लस माइनस आयोटा। अब यहाँ पर अपने पास एम किस फॉर्मेट का आ रहा है, अपना एम फॉर्मेट आ रहा है alpha plus minus iota beta. कहने का मतलब इमेजनरी आ रही वैल्यूज, और जब इमेजनरी वैल्यूज आती है तो अपन जो सॉल्यूशंस बनाते हैं जिसको कंप्लीमेंट्री फंक्शंस बोलते हैं, कंप्लीट फंक्शन बोलते हैं, वो किस प्रकार से बनाते हैं, y is equal to complete solution कैसे बनाते हैं, y is equal to e की power alpha x c one cos x c one cos beta x plus c two sine beta x. Exactly sir जी, आपने बता रखे हैं सारे फॉर्मूले, रियल के केस में बता रखा है, इमेजिनरी केस में बता रखा है, सारी बातें बता रखी है। अब देखो अल्फा की वैल्यू कितनी है यहाँ पर, यहाँ पर इसको कैसे ले सकते हैं, जीरो प्लस माइनस आयोटा, तो अल्फा तो यहाँ पर जीरो हो गया और बीटा कितना हो गया, आयोटा का मल्टीपल वन, बस ये फॉर्मूला होता है, सीधा पुट करो इसके अंदर। अल्फा की वैल्यू कितनी है, जीरो, तो ई की पावर जीरो वन हो जाएगा, उसको छोड़ दो। सी वन कोस बीटा कितना है वन, तो cos x, C two sine x, ये अपना आंसर आएगा, है ना। राइट साइड का तो इसका राइट साइड जीरो, तो पर्टिकुलर इंटीग्रल निकालने की जरूरत है नहीं, सीधा सी एफ से ही काम हो जाएगा। ऑप्शन की तरफ चलते हैं, y is equal to tan x गलत, कोट एक्स गलत, a cos x plus b sine x, हाँ ये ठीक है, a sine x minus b cos x ये गलत। अब देखो आप कहोगे सर जी आपने तो यहाँ पर सी वन सी टू बताया, यहाँ पर ए और बी, अरे भैया कॉन्स्टेंट होते हैं, ए और बी यूज कर लो, सी वन सी टू यूज कर लो, D one D two use कर लो, आप चाहो तो यहाँ पर ए यूज कर लो, ये लो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ये तो कॉन्स्टेंट का काम कर रहे हैं ना, तो ए यूज कर लो, बी यूज कर लो, सी वन कर लो, सी टू कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। Option C is the right answer. उम्मीद है क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं। Which one is the Malthus equation. एक महान मैथमेटिशियन होते हैं, अठारहवीं शताब्दी उन्नीसवीं शताब्दी की बात है, Thomas Robert Malthus, Thomas Thomas Robert Malthus, M A L T H U S, Malthus. और इनकी एक सी थ्योरी दी थी, इन्होंने एक थ्योरी दी थी, जो थ्योरी इन्होंने पब्लिश की थी वो थी मैथलेशन थ्योरीज। मैथलेशन थ्योरीज के नाम से फेमस हुई थी। और उस थ्योरी के अंदर इन्होंने population density function, population size, population growth, logistic growth, इन सब पर इन्होंने काम किया था। और उसी थ्योरी के अंदर इन्होंने जो इक्वेशन दी थी वो इक्वेशन क्या थी भैया, D N by D T that's equal to B minus D into में एन, ये होती है। और इसके अंदर बी क्या चीज़ है मेरे दोस्त, बर्थ रेट होती है। ये चीज़ें नोट कर लेना, आगे काम आ सकती है, पेपर में रिपीट हो रहे हैं क्वेश्चन, इस बार भी हो सकता है काम आ जाए आपके। ये होता है डी वो बोले तो डेथ रेट, एन बोले तो पॉपुलेशन साइज। जो जो नई नई बातें उनको नोट करके चलो मेरे दोस्त। तो डी ए पॉपुलेशन साइज का टाइम के रेस्पेक्ट में जो चेंज होता है वो होता है। तो ऑप्शन नंबर अपन जाएंगे बी की तरफ, ऑप्शन सी की तरफ जाएंगे, D N by D T B minus D into N, हाँ ये वाला फॉर्मूले की तरफ जाएंगे। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। सिंप्लीफाई करना है, और भाई ये पांचवी क्लास का बच्चा कर देगा इसको सिंप्लीफाई। तीन एक्स नीचे क्या है, पांच एक्स प्लस वन और माइनस का दो, तो क्या हो जाएगा थ्री एक्स पाँच एक्स, एक में दो घटाएंगे तो माइनस वन, तो three x upon five x minus one. ये लीजिए, option C is the right answer, option C is the right answer, option C right है। ये माइनस है भैया, है ना। क्या क्वेश्चन पूछा है, ऑप्शन ए तो नहीं है इसमें, दूर दूर तक नहीं है, बी भी नहीं है, डी सी सही है, डी भी नहीं है। बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है, क्या करना है, कुछ भी नहीं करना, ऑप्शन सी राइट है। आगे बढ़ते हैं। Suppose f x equal to x, suppose कह रहा है कि एफ एक्स बराबर एक्स है, minus infinity less than x less than infinity, इसका मतलब होता है x belongs to real number, क्योंकि माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी तक चलते हैं तो रियल नंबर ही आता है अपने पास, इधर जीरो होता है। तो ये क्या है, ये आइडेंटिटी फंक्शन है। वन पे वैल्यू वन देगा, टू पे टू देगा, थ्री पे थ्री, आइडेंटिटी जैसा डोमेन से एलिमेंट आएगा वैसा ही रेंज में एलिमेंट जाएगा, इमेज बनेगा। तो कांस्टेंट नहीं है भैया, आइडेंटिटी सही है, ग्रेटर इंटीजर फंक्शन नहीं है, नॉन ऑफ these गलत, तो option B is the right answer, identity function है ये। When the growth rate was 1% per year, then world population is 1965 was 4 billion. अच्छा जी, 4 बिलियन बोले तो 400 करोड़। हाँ, एक बिलियन में एक बिलियन में 100 करोड़ होते हैं ना, 400 बिलियन, सॉरी चार, फोर बिलियन, फोर बिलियन बोले तो 400 करोड़, एक करोड़ में सात जीरो होती है, 100 करोड़ में नौ जीरो, तो 400 बिलियन में एक चार, चार एक बार आएगा और नौ जीरो आएंगे।
If the mod if the model equation is given by P, कह रहा है मॉडल इक्वेशन इस प्रकार से गिवन जाती है, population growth in Sweden in from July, Sweden की पॉपुलेशन ग्रोथ पूछ रहा है और दे किसकी रहा है भैया, वर्ल्ड पॉपुलेशन की। अच्छा जी, ये तो गड़बड़ है भैया इस क्वेश्चन में फिर तो। देखो एक बात को ठीक थोड़ा खुद का दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए दोस्त मेरे, कि वर्ल्ड की पॉपुलेशन दे रहा है 1965 में 4 बिलियन है और पॉपुलेशंस को इस प्रकार से दिखा रहा है, किस प्रकार से दिखा रहा है, P is equal to four into two point one की पावर टी। अब 1965 की बात कर रहे हैं तो 1965 में अपना टाइम कितना हो जाएगा भाई, जिस टाइम अपन कैलकुलेट कर रहे हैं उस टाइम तो उस शुरुआती दौर पे इनिशियल टाइम तो जीरो ही होता है, तो P is equal to four into two point one की power zero that's equal to four billion. तो कहने का मतलब कि 1965 में तो 4 बिलियन इस फॉर्मूले से आ रहा है, लेकिन ये वर्ल्ड की पॉपुलेशन है, किसकी पॉपुलेशन है, वर्ल्ड की, जो इस फॉर्मूले से दी जा रही है। कह रहा है कि population growth in Sweden, Sweden भाई वर्ल्ड में तो बहुत सारी कंट्रीज हैं, तो सभी कंट्री का वर्ल्ड की पॉपुलेशन दे रहा है 4 बिलियन 1965 में, और पूछ किसकी रहा है, स्वीडन की पूछ रहा है, जुलाई 1965 से 1966 तक। तो ये क्वेश्चन इनकम्प्लीट डाटा है, मतलब इसमें कुछ अधूरापन है। कैसे भाई, अगर आप हमें वर्ल्ड की पॉपुलेशन बता रहे हो तो हम एक पर्टिकुलर कंट्री का पॉपुलेशन कैसे बता सकते हैं जब तक आपको इस स्वीडन, इस कंट्री और इस वर्ल्ड की पॉपुलेशन के बीच में कोई कनेक्शन नहीं पता है, कोई रिलेशन नहीं गिवन है। तो ये क्वेश्चन मेरे दोस्त स्टार लगा लो इसके, इनकम्प्लीट स्टेटमेंट है, इनकम्प्लीट। क्यों? मेरे हिसाब से तो भाई इनकम्प्लीट है। अगर आपको लगता है ये क्वेश्चन कंप्लीट है और इसका एग्जैक्ट सोल्यूशन ये होगा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। किसी पर्टिकुलर स्वीडन देश की कैसे बता पाएंगे अगर वर्ल्ड की पॉपुलेशन गिवन है तो? अगर स्वीडन की गिवन है तो स्वीडन की बता देंगे, वर्ल्ड की गिवन है तो वर्ल्ड की बता देंगे, लेकिन अगर वर्ल्ड की देकर स्वीडन की पूछोगे कैसे बता पाएंगे? तो मेरे हिसाब से इनकम्प्लीट डाटा है, क्वेश्चन अधूरा है, है ना, इसको करेक्ट करना भी संभव नहीं है अपने हिसाब से क्या जुगाड़ लगाना, तो इसको स्टार लगा के छोड़ो, इसको स्किप करते हैं, आगे बढ़ते हैं। इन फ्यूचर का भी इसका करेक्ट सॉल्यूशन, करेक्ट स्टेटमेंट मिला तो जरूर आपको सॉल्यूशन बताएंगे, है ना। एक आधा क्वेश्चन कहीं मिल भी जाता है ऐसा, वैसे तो अब तो जितने भी पेपर सॉल्यूशन करवाए हैं एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ा है, सारे क्वेश्चंस करवाए हैं। अगर गलत स्टेटमेंट भी आई है तो उनको भी ठीक भी करवाया है, लेकिन ये तो समझ से पर है क्या कहना चाह रहा है, भगवान जाने। आगे बढ़ते हैं। A series summation a n converges if mod summation a n converges। अरे भैया अगर ये सीरीज कन्वर्ज करेगी इफ ये कन्वर्ज करती है तो ये क्या कहानी है? अरे ये तो भैया एब्सोल्युटली की तरफ जाएगा, इस खाली स्थान में क्या आएगा? एब्सोल्युटली आएगा। अल्टरनेटिंग सीरीज चैप्टर नंबर 32 में मैंने आपको पॉजिटिव टर्म सीरीज पढ़ाया है इनफाइनाइट टर्म्स के केस में, जहाँ बहुत सारे टेस्ट सिखाए हैं आपको, D Alembert Bertrand test, Raabe test, ratio test, logarithmic test, exponential, बहुत सारे टेस्ट, गास टेस्ट सिखाए हैं। उसी के साथ एक अल्टरनेट सीरीज भी चलती है जिसमें प्लस माइनस प्लस माइनस चलता है। उसमें एक स्पेशल केस आता है लैबनिज टेस्ट, वो भी पढ़ाया मैंने आपको विद द प्रूफ। और अल्टरनेटिंग सीरीज में बेसिकली दो प्रकार की सीरीज पढ़ते हैं, एक एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट और एक कंडीशनली कन्वर्जेंट। तो अगर हम इस प्रकार की सीरीज की बात करें कि ये सीरीज कन्वर्ज करेगी कैसी, एब्सोल्युटली, तो वो एब्सोल्युटली कन्वर्ज कब करती है मेरे दोस्त? जब summation mod a n converge करता है तब। और ये सीरीज एब्सोल्युटली कन्वर्ज करती है कब? जब summation mod a n converge करता है। और ये सीरीज कंडीशनली, कंडीशनली कन्वर्जेंट होती है कब? जब ये जो सीरीज, पहली शर्त तो ये कि ये कन्वर्जेंट नहीं होती, नॉट कन्वर्जेंट, मतलब इसका मोड वाला कॉन्सेप्ट कन्वर्जेंट नहीं होता। दूसरा, ये, ये सीरीज खुद कन्वर्जेंट होती है, किसके द्वारा? बाय लैबनीज टेस्ट। तो इसको लैबनीज कहेगा भैया मैं कन्वर्ज करूंगा अगर ये मोड की फॉर्म में कन्वर्जेंट नहीं है। अगर मोड की फॉर्म कन्वर्जेंट है तो एब्सोल्युटली कन्वर्जेंट, और कंडीशनली कन्वर्जेंट तभी होगी जब summation mod summation a n is not convergent and it is convergent by Leibniz test. तो इसका मतलब ये तो कह रहा कन्वर्ज है तो एब्सोल्युटली जाएगा, कंडीशनली ये लोकली इक्वली के तो मतलब ही नहीं बनता कोई। ऑप्शन ए राइट है। आगे बढ़ता है, कह रहा है S n is equal to two n plus one divided by n plus one, तो लिमिट क्या निकालना है? अरे भैया कितना सिंपल, एस एन हो या ए एन हो, काम तो वही, तरीका तो वही लगाएंगे। Limit n approach to infinity S n, limit n approach to infinity two n plus one upon में एन प्लस वन। क्या फॉर्म बन रहा है? ग्यारहवीं क्लास क्वेश्चन बन गए। A N O S N, इससे क्या मतलब है? ऊपर इन्फिनिटी नीचे infinity, infinity by infinity form. अच्छा जी, तो ऐसे केस में क्या करेंगे दोस्त? कुछ लोग सोच रहे होंगे लोपिटल रूल लगा दो, लगा दो, उससे भी हो जाएगा। या फिर एक काम करते हैं, ऊपर इन्फिनिटी नीचे इन्फिनिटी है तो एन कॉमन ले लो, two plus one by n, नीचे से एन कॉमन ले लो, one plus one by n, n से एन कट जाएगा, one upon infinity zero, one upon infinity zero, तो two plus zero one plus zero, ऊपर आएगा टू नीचे आएगा वन, तो भैया टू को कन्वर्ट करेगा। Option C is the right answer. L'Hopital rule से करोगे तो उससे हो जाएगा, इसका डेरिवेटिव क्या जाएगा, विद रिस्पेक्ट टू एन करेंगे टू, वन का जीरो, इसका करेंगे वन, टू अपॉन वन तो टू। ऑप्शन सी राइट है। आगे बढ़ते हैं, What will be the order and degree of the differential equation? Order और डिग्री पूछ रहा है, हाईएस्ट ऑर्डर देखो पहले क्या है, हाईएस्ट ऑर्डर तीन है तो ऑर्डर तो हो गया तीन। अब इसी की डिग्री देखेंगे, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव की ही डिग्री देखी जाए, पावर देखते हैं, उसी की पावर ही डिग्री होती है। तो इसकी पावर कितनी है दोस्त, इसकी पावर वन है तो degree one. Third order third degree गलत बात, फर्स्ट ऑर्डर तो है ही नहीं, थर्ड ऑर्डर फर्स्ट डिग्री ये सही है, फर्स्ट ऑर्डर तो है ही नहीं और थर्ड डिग्री गलत बात, तो ऑप्शन सी राइट है, third order first degree. Simple question है, क्या ऐसा क्वेश्चन पीछे भी गया है, कितना मामूली सा क्वेश्चन है। If the differential equation P n plus one is equal to A P n plus B, ये क्वेश्चन मैंने पहले भी करवाया हुआ है, अपन ने ये पांचवा प्रीवियस पेपर सोल्यूशन कर रहे हैं दो हज़ार इक्कीस का, ये शायद फीमेल वाला कोई पीछे पेपर गया है सोल्यूशन, मेल या फीमेल ध्यान नहीं किसमें गया, लेकिन मुझे इतना याद है कि मैंने ये क्वेश्चन करवाया है, किसी ना किसी प्रीवियस पेपर में जरूर इस्तेमाल हुआ, चाहे टीजीटी में इस्तेमाल हो या पीजीटी में हुआ जरूर है, मुझे ध्यान आ रहा है। इसका आंसर चौदह आएगा, देख लेते हैं कितना आता है, अभी कंफर्म तो नहीं, चौदह के आसपास मुझे दिख रहा है। ये वो चेक करते हैं, कह रहा है कि डिफरेंस इक्वेशन दे रहा हूँ, कह रहा है कि ये रिलेशन दे रहा हूँ मैं आपको, अच्छा जी पी जीरो की वैल्यू दे रहा हूँ, ए की वैल्यू दे रहा हूँ और बी की वैल्यू दे रहा हूँ, कह रहा है पी टू निकालो, अरे भैया निकल जाएंगे। अगर यहाँ पर एन की वैल्यू वन रखे तो पी टू आएगा, लेकिन जब यहाँ वन रखोगे तो यहाँ वन आएगा, तो पी वन की वैल्यू पता होना चाहिए, लेकिन पी वन तो अपने पास है नहीं, तो पी वन कैसे आएगा, जैसे यहाँ एन जीरो रखेंगे तो पी वन बन जाएगा और यहाँ पी जीरो की वैल्यू यहाँ से उठा लेंगे। आई बात समझ में? तो कहने का मतलब पहले N is equal to zero रखेंगे, तो यहाँ जीरो रखेंगे तो पी वन बन जाएगा। ए कितना है, तीन है, तो यहाँ तीन रखेंगे, पी जीरो, अच्छा जी, और प्लस बी कितना है, बी की वैल्यू माइनस वन, ये लो जी माइनस वन हो गया। अच्छा जी, तो पी जीरो कितना है, दो, तो तीन गुणा में दो, छः माइनस एक, मतलब कि फाइव, तो पी वन की वैल्यू आ गई मेरे दोस्त पाँच। अच्छा जी, निकालना क्या है, पी टू, तो यहाँ वन रख दो, तो जैसे N is equal to one रखेंगे तो पी टू, एक और एक दो, यहाँ ए का ए कितना है तीन, पी यहाँ रखेंगे वन, तो एक काम करते पहले रख लेते हैं, बी कितना है माइनस वन, तो तीन गुणा पी वन की वैल्यू कितनी है, यहाँ से उठाओ, पी वन अपना पाँच है, तो यहाँ रखेंगे पाँच माइनस एक, पंद्रह में से एक ही चौदह, तो पी टू कितना आ गया fourteen, option C is right answer. आया हुआ क्वेश्चन है, पहले के ना कहीं आया, सिंपल है, बेहद आसान है। आगे बढ़े, convergent series, sorry convergent sequence is conditionally unique लीजिएगा, बाउंडेड है, अरे भैया बाउंडेड है, पढ़ते ही आंसर है, ये थ्योरम है, इसका प्रूफ भी करवा रखा है, बट इसका कन्वर्स ट्रू नहीं होता। अगर कोई सीरीज, अगर कोई सीक्वेंस कन्वर्जेंट है तो भैया वो बाउंडेड होता ही होता है। Every convergent sequence is a bounded sequence, but need not to be converge, converge true नहीं होता। सपोज कैसे, जैसे ये एक सीक्वेंस है, ये एक सीक्वेंस है, ये बाउंडेड तो है, क्यों, इसकी वैल्यू हर बार माइनस वन और वन के बीच में आएगी, one minus one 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 minus one, N क्या होता है नेचुरल नंबर, तो वन पे माइनस वन, टू पर वन, थ्री पे माइनस वन, फोर पे वन, तो ऑक्सिलेटरी सीक्वेंस है ये, मतलब बाउंडेड तो है क्योंकि इसके पास दो ही वैल्यू आएंगी फाइनाइट, हर बार minus one one minus one, तो फाइनाइट सीक्वेंस है, है ना, फाइनाइट आउटपुट आ रही है, तो मतलब ये बाउंडेड है।
बाउंडेड तो है लेकिन कन्वर्जेंट नहीं है क्योंकि ऑक्सीलेट फाइनाइटली है, माइनस वन वन ऐसे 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 ऑक्सीलेट करेगा। तो मतलब every convergent sequence is bounded but not converge, converge true नहीं होता। Which is not the property of absolute value. Absolute value की कौन सी प्रॉपर्टी नहीं है। ये प्रोडक्ट में तो काम करता है, ये तो सही है, ये तो सही है। मोड माइनस है और मोड है, ये बात भी सही है भाई, नेगेटिव का मोड निकालो पॉजिटिव का मोड निकालो, बात सही है। मॉडुलस वैल्यू हमेशा नॉन नेगेटिव होती है, जीरो या जीरो से बड़ी वैल्यू, ये बात भी ठीक है। ये बात गलत है, है ना। अपन से पूछ रहा है नोट वाली बात, तो ऑप्शन डी सही है, है ना। अब आप कहोगे सर जी ऑप्शन डी सही कैसे, अभी चेक करके दिखाता हूँ। सपोज करो ए की वैल्यू माइनस टू है, तो मोड माइनस यहाँ रखेंगे minus two, that's equal to minus two, तो ये कितना आ गया minus minus plus minus two, तो टू क्या बराबर माइनस टू के होता है, गलत बात, फॉल्स। तो ये बात नोट पूछ रहा है तो नोट के हिसाब से ऑप्शन डी राइट है, ऑप्शन डी राइट है। अगर आप थोड़ा दिमाग लगाए तो मोड ए को अपन ऐसे भी सोल्व कर सकते हैं, a if a greater than equal to zero minus a if a less than zero. तो आप ये मत सोचना कि सर ये तो ऐसे होता है, अपन इस तो इन दोनों को होल्ड करने को पूछ रहा है, ये होगा कि नहीं होगा। इसकी डेफिनेशन ये होती है मॉडुलस फंक्शन की, है ना। ये नोट करना, ये तो आपको पता ही होगा, वैसे भी काम आता है बहुत। नेक्स्ट देखो question forty, the sum of convergent series is, कह रहा है कि कन्वर्जेंट सीरीज का जो सम होता है वो क्या होता है, यूनिक होता है, इंटीग्रल होता है, कंडीशनली बाउंडेड। अरे भैया यूनिक होता है। कोई भी सीरीज अगर कन्वर्जेंट है तो किसी पॉइंट को कन्वर्ज करती है, तो उस सीरीज का सम निकालेंगे, सभी टर्म्स को ऐड करेंगे, तो भैया वो एक यूनिक वैल्यू ही आएगी। मैं चेक करके दिखाऊं, देखो सबसे सिंपल सीरीज लेता हूँ, आपको याद करना भी आसान रहेगा, है ना। मैं ये लेता हूँ one by two, one by two का स्क्वायर, पहचानो ये क्या है, पहचानो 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 क्या है। ये मैंने जानबूझ के ये सीरीज ली है क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बहुत कराए मैंने। ये ज्योमेट्रिक सीरीज है मेरे दोस्त, और ज्योमेट्रिक सीरीज ये कन्वर्जेंट सीरीज कैसे है, बहुत आसान है ट्रिक याद रखना। अगर ज्योमेट्रिक सीरीज के केस मैंने आपको क्या बताया था, one by r plus one by r square one by r cube plus dot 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 infinite होती है। अगर mod r less than one होता है तो ये सीरीज क्या होती है, कन्वर्जेंट होती है मेरे दोस्त। सीरीज क्या होती है, कन्वर्जेंट होती है। अब ध्यान से देखो यहाँ पर मेरे दोस्त, यहाँ पर आर की वैल्यू कितनी है, वन बाई टू है, जो इसके अंदर आती है। तो आर अगर वन बाई टू है तो इसका मतलब ये सीरीज कन्वर्जेंट है। अब हो गया सर जी बात तो ठीक है, आपने ये तो प्रूव कर दिया कि सीरीज कन्वर्जेंट है बाय ज्योमेट्रिक सीरीज, लेकिन एक बात बताओ इसका सम यूनिक कैसे है, आइए बताता हूँ। इसका सम निकाल लो, निकाल लो ना। आपको इनफाइनाइट जीपी सीरीज का, ज्योमेट्रिक सीरीज का, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में, ज्योमेट्रिक सम में आपने सम का फॉर्मूला नहीं पढ़ा था क्या? क्या होता है, S infinity a upon one minus r, यही तो होता है। ए कौन है, वन बाई टू, आर कौन है, वो भी वन बाई टू है, तो one by two upon one by two cut गया वन। तो मतलब इस सीरीज का जो सम आएगा वो वन आएगा, और वन क्या है, एक यूनिक है। ये थोड़ी है कि भाई कभी टू आ जाएगा, कभी थ्री आ जाएगा, कभी फोर आ जाएगा, कभी माइनस वन आ जाएगा, नहीं, हमेशा वन ही आएगा। तो एक ज्योमेट्रिक सीरीज अगर मतलब कि अगर कोई सीरीज कन्वर्जेंट है तो उसका सम एक यूनिक वैल्यू ही आता है। तो ऑप्शन ए राइट है मेरे दोस्त, कन्वर्जेंट है ये सीरीज, ये प्रूव कर दिया, और ये सम इसका यूनिक आ रहा है, ये प्रूव कर दिया, हो गया। कन्वर्जेंट सीरीज का सम यूनिक होता है, है ना। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41 में। Solve limit x approach to zero log of e to the power x. Simple question है ना, एक्स अप्रोच कर रहा है जीरो को, तो अपने पास क्या कॉन्सेप्ट हो जाएगा, देखिए limit x approach to zero log of e to the power x, तो जहां पर एक्स है वहां जीरो अप्रोच करेगा, तो इसका मतलब log of e to the power zero, और अपने को पता है e to the power zero कितना होता है, वन होता है, और लॉग वन कितना होता है, जीरो होता है। तो option C is the right answer. Simple question था ये, तो ज़्यादा कुछ सोचना है नहीं इसमें। नेक्स्ट चलते हैं। Find the prism volume in the order d z d y d x. कह रहा है कि इस ऑर्डर के अंदर चलते हुए प्रिज्म का वॉल्यूम निकालो, सिक्स ऑर्डर पॉसिबल, मतलब कि जो प्रिज्म है उसमें सिक्स वर्टिसेस वाला कॉन्सेप्ट है। और सिंपल क्वेश्चन है, अपन इसको एज ए रिजल्ट याद भी रख सकते हैं। वॉल्यूम क्या है प्रिज्म का, अगर इस ऑर्डर में पूछ रहा है तो जैसे अपन वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर याद रखते हैं, वॉल्यूम सफेर याद रखते हैं, वॉल्यूम ऑफ कोन याद रखते हैं, उसी प्रकार आप इसका वॉल्यूम भी याद रख सकते हैं। प्रिज्म का वॉल्यूम अगर सिक्स ऑर्डर पॉसिबल है और इस ऑर्डर में कह रहा है तो आंसर इसका ऑप्शन बी थ्री आएगा। मैं आपको थोड़ा बता के चलता हूँ ये कैसे होता है। देखिए सिंपल कॉन्सेप्ट है। सपोज करते हैं अपने पास ये प्रिज्म है, उसका बेस है, है ना। प्रिज्म क्या होता है कि उसके पास एक बेस होता है और बेस के ऊपर उसके फेसेस निकल कर आते हैं ऐसे ट्रायंगुलर शेप में। तो अपन ये बेस मान के चलते हैं प्रिज्म का, और आप इसके जो टॉप होगा, जैसे मान लीजिए यहाँ पर है कोई, थोड़ा हवा में देखो, समझने की कोशिश करो। अब उसको ये बोर्ड टू डी है तो उस पर दिखा नहीं पाएंगे। ये जो पॉइंट हवा में है उसको मैं यहाँ दिखाने की कोशिश करता हूँ। सपोज करो ये वाला पॉइंट है एक्चुअल में, एक्चुअल में ये पॉइंट कैसे है, ऐसे हवा में है, तो ये दोनों कॉर्नर इससे मैच करेंगे ऐसे, है ना, लाइक this. उसके बाद एक ऐसे अपने पास इसका जो टॉप का एजिज आएगा, टॉप साइड का जो प्रिज्म होता है, प्रिज्म का ये बेस है तो ऊपर टॉप का जो एजिज होता है वो कुछ ऐसे निकल कर आएगा। उसी प्रकार ये इससे कनेक्ट होगा और ये इससे कनेक्ट होगा। तो अगर आप देखें, अगर इसको बेस माने तो ये वाला जो एज है वो ऊपर होगा ऐसे, ये बेस अगर नीचे है, थोड़ा आप फील कर, करेंगे, अगर आपने प्रिज्म देखा है तो आप फील कर पाएंगे। और अपन सपोज करते हैं ये अपना जेड एक्सिस है ना, ये अपना जेड एक्सिस है, और इसके अलावा अपन लोग ले लेते हैं अपना वाई एक्सिस, ये अपना वाई एक्सिस ले लेते हैं, और ये अपना हो गया एक्स एक्सिस।
अब इसने बोला है कि सिक्स ऑर्डर पॉसिबल है अपने पास, तो सिक्स ऑर्डर पॉसिबल की बात कर रहा है, तो अपन यहाँ पर इस वर्टेक्स को वन लेते हैं, यहाँ टू लेते हैं, यहाँ थ्री लेते हैं, तो one two one two three ऐसे चलेंगे, और फिर ऐसे या फिर ऐसे चलो one two three, total six order मतलब सिक्स वर्टिसेस पॉसिबल। आप थोड़ा देख भी पाएंगे यहाँ पर। जैसे अगर मैं यहाँ से काउंटिंग स्टार्ट करूँ, या सपोज करो मैं यहाँ से करता हूँ one two three four, four तो ये हो गए बेस में, और ऊपर की तरफ चलते हैं तो ये टॉप का जो एजिज है यहाँ से एक आएगा वन टू थ्री फोर, ये फाइव और ये सिक्स, तो यहाँ सिक्स ऑर्डर का पॉसिबल इस प्रकार की बात बोल रहा है ये। अब ये एक्स एक्सिस के अलॉन्ग वन टू थ्री, ये थोड़ा स्टैंडर्ड बेसिक रिजल्ट है, थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है। अगर आप इसका प्रूफ ज़्यादा इंटरेस्टेड है तो आपको सारा बेसिक जानना पड़ेगा। फिलहाल मैं ये आपको समझाना चाह रहा हूँ इसका वॉल्यूम थ्री कैसे आता है। ये अपना वाई जेड जो प्लेन है, इस साइड वाला जो वाई जेड फेस दिखाई पड़ता है इस साइड से वाई जेड, इसका इक्वेशन होता है, क्योंकि अपने को D Y Z D Y D X के अकॉर्डिंग कॉन्सेप्ट काम करना है, तो अपन पहले वाई जेड वाले फेस की तरफ काम करें। इसका इक्वेशन होता है y plus three z that's equal to three. तो पहले जेड के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेशन करने को बोलेगा, तो अपन क्या करेंगे, पहले जेड की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। यहाँ से वाई को उठा के उधर ले जाओ, तो z is equal to three minus y, और ये थ्री आ जाएगा नीचे, ये जेड की वैल्यू आ गई। अब कॉन्सेप्ट को समझते हैं, देखिए क्या कह रहा है अपने को। इसने बोला है कि भाई वॉल्यूम चाहिए मुझे तो, है ना, तो वॉल्यूम कैसे निकालेंगे, देखिए volume x axis, Y axis और जेड एक्सिस के कॉरस्पॉन्डिंग लिमिट्स अपने को मिल रही है। एक्स के यहाँ चले तो जीरो से टू जा रहा है, वाई की चले तो जीरो से थ्री जा रहा है, और जेड की चले तो जेड को अपन जब आपने यहाँ से वैल्यू निकाली है वो यहाँ से जीरो और इस प्लेन की तरफ मूव करेगा, क्योंकि एक्चुअली ये प्लेन ऐसे है, थोड़ा खड़ा है, तो यहाँ से जीरो से इधर चलेगा, तो जेड की वैल्यू है ना कहाँ से कहाँ तक जाएगी, इस पॉइंट से, यानी कि z is equal to zero से जीरो से यहाँ तक जाएगी, इस जीरो से ऊपर की तरफ ये वाला वैल्यू निकल कर आएगा। तो x की तो आएगी जीरो से टू, y की आएगी जीरो से थ्री, करेक्ट, और z की क्या आएगी जीरो से ये वाला, जीरो से three minus y divided by three, और अपने पास क्या है d z d y d x, जिसको ऑर्डर में कह रहा है उसी ऑर्डर में काम करेंगे। ये थोड़ी चीज़ें बेसिक आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट जब प्रिज्म को पढ़ेंगे तभी समझ में आएगा। फिलहाल मैं इसका यूज करके दिखा रहा हूँ आपको। देखिए जीरो से टू ये वाली लिमिट, जीरो से थ्री ये वाली लिमिट। अपन पहले करेंगे जेड के रेस्पेक्ट में, तो बाहर तो वन है, कांस्टेंट का इंटीग्रेशन क्या होता है जेड होता है, तो जेड आप रखेंगे लिमिट, लोअर लिमिट जीरो और अपर लिमिट क्या है three minus y by three और d y d x, correct. Zero से टू, जीरो से थ्री, तो वन अब अपर लिमिट रखेंगे तो क्या आएगा three minus y by three और माइनस में लोअर लिमिट क्या है zero d y d x, समझ गए होंगे आप, upper limit minus lower limit, तो लोअर लिमिट तो जीरो उसको छोड़ दो, यहाँ सोल्व कर ले, that's equal to this implies This implies तो नहीं, अपन सीधा इक्वल टू ही लगाएंगे। मैं यूं चलता हूँ, यूं करते हुए यूं चलता हूँ, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी समझने में। जीरो से टू, करेक्ट। अब ये अपॉन में थ्री तो कांस्टेंट है, इसको निकाल लो बाहर, और अब विद रिस्पेक्ट टू वाई करेंगे तो इसका इंटीग्रेशन करेंगे विद रिस्पेक्ट टू वाई, तो थ्री का तो हो जाएगा थ्री वाई माइनस वाई का हो जाएगा वाई स्क्वायर बाई टू, और लिमिट क्या है दोस्त, जीरो से थ्री, वाई की लिमिट रख रहा हूँ, और बाहर क्या है अपने पास डी एक्स। पहले जेड के रेस्पेक्ट में किया, अपर लिमिट लोअर लिमिट रखी, फिर यहाँ पहुँचने के बाद जीरो तो मतलब ही नहीं है, अब वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे, वन बाई थ्री कॉन्स्टेंट उसको बाहर निकाल लिया, three y minus y square by two, अब लिमिट रख दी। नेक्स्ट देखो लिमिट जीरो से टू एक्स की लिमिट है, वन बाई थ्री अपने पास बाहर है ही, यहाँ रखेंगे अपर लिमिट रखेंगे पहले, three into three nine, three का square minus nine by two. अभी अपन ने सिर्फ अपर लिमिट रखा है दोस्त, लोअर लिमिट रखेंगे यहाँ जीरो यहाँ जीरो, तो ख़त्म कम, और यहाँ पर आ जाएगा अपने पास डी एक्स, करेक्ट। तो वन बाई थ्री तो अपने पास बाहर है, हम्म, वन बाई थ्री अपने पास बाहर है, ये लीजिए। यहाँ से nine minus nine by two कितना होता है, नौ में से साढ़े चार घटाएंगे, नाइन बाई टू मतलब साढ़े चार, तो साढ़े चार बचेगा, मतलब कि नाइन बाई टू बचेगा, उसको बाहर निकाल लो। अच्छा जी, अब वन का एक्स का इंटी सारा कांस्टेंट है, तो वन का इंटीग्रेशन एक्स और अपर लिमिट और लोअर लिमिट है ना, यह घट जाएगा तीन पर, तो three three by two, upper limit two minus lower limit zero, तो टू से टू कट जाएगा सारा, तो आंसर कितना आएगा, फाइनली थ्री आएगा। आप उम्मीद करता हूँ थोड़ा चीज़ों को रिलेट कर पा रहे होंगे। आंसर थ्री, इसको आप एज ए रिजल्ट याद रख लो दोस्त, हाँ, जब सिक्स ऑर्डर पॉसिबल की बात आए। नेक्स्ट चलते हैं, टेलर एक्सपेंशन ऑफ ई की पावर एक्स। देखिए ऐसे क्वेश्चन बहुत है, साइन का एक्सपेंशन पूछ रहा है, कोस का, ई की पावर एक्स का, तो आप ये टेलर एक्सपेंशन और मैक्लोरिन सीरीज दो प्रकार के कॉन्सेप्ट होते हैं, आपको सिंपली एक्सपेंशन से याद रखना है, चाहे वो टेलर से पूछे या मैक्लोरिन सीरीज से पूछे या किसी भी तरीके से पूछे, आपको सिंपली एक्सपेंशन याद रखना है। मैंने साइन के कोर्स के सारे बताए हैं, बहुत सारे प्रीवियस पेपर्स करवा लिए, सब हर तकरीबन तकरीबन सभी पेपर्स में साइन कोस और एक्सपोनेंशियल फंक्शंस का एक्सपेंशन पूछ ही रहा है, तो ये दो चार फॉर्मूले इनको आप याद रख लो। ई की पावर एक्स का कैसे होता है, पहले होता है वन प्लस एक्स की पावर वन, तो जितनी पावर होती है उतना ही फैक्टोरियल नीचे आता है। एक्स की पावर टू, पावर टू है तो टू फैक्टोरियल नीचे आएगा, पावर थ्री है तो थ्री फैक्टोरियल नीचे आएगा, प्लस सारे साइन प्लस के आते हैं, ध्यान रखना इसमें कोई भी नेगेटिव वैल्यू नहीं आती। अब देखिए थोड़ा सिंप्लीफाई करें तो एक्स अपॉन में वन का फैक्टोरियल वन होता है, एक्स की पावर टू अपॉन में टू, एक्स की पावर थ्री, थ्री फैक्टोरियल कितना होता है सिक्स होता है, plus dot dot up to infinity चलता जाएगा। ऑप्शन को पकड़ो, पता लगा कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो पहले में one plus x plus x square by two आ रहा है, तो ये यहाँ पर सिक्स आ रहा है तो गलत हो गया। दूसरे में one plus x plus x square by two plus x की पावर थ्री बाई सिक्स, ये सही जा रहा है, ऑप्शन बी सही जा रहा है, सारी चीजें मिल रही हैं, है ना। ऑप्शन सी देखो, one plus x plus x square by two x की पावर थ्री बाई सिक्स, यहाँ पर टू आ रहा है, गलत।
One plus x plus x square by three आ रहा है, यहाँ पर बटे में थ्री आ रहा है, तो ये गलत, तो option B is the right answer. Clear है सर, याद रखो चीजों को। The domain of the following function exist only one, ये कह रहा है कि एक फंक्शन है three variable x Y Z में, तो इस फंक्शन की डोमेन कब एग्जिस्ट करेगी? ऑप्शन आपके सामने देखने से ही मालूम चल रहा है, मैंने बहुत बार ट्रिक्स बताई आपको, ये इलेवन ट्वेल्थ के कॉन्सेप्ट में भी बताई थी, बहुत जगह बताई थी। जब भी अपने पास फंक्शन इस फॉर्मेट में होता है वन अपॉन अंडररूट, ये न्यूमरेटर ये डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर में कोई भी फंक्शन यहाँ पर होता है, कोई भी फंक्शन यहाँ पर होता है, वो भैया ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, सिंपल सी बात है। वो डिनोमिनेटर के अंदर अंडररूट के अंदर जो फंक्शन है वो ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। तो ये तभी डोमेन एग्जिस्ट करेगी जब वन अपॉन ये न्यूमरेटर ये डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर में ये जो वैल्यू है वो क्या होगी, ग्रेटर देन जीरो होगी तभी। मतलब कि एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर प्लस में जेड स्क्वायर और माइनस का सिक्सटीन ग्रेटर देन जीरो होगा तभी भैया इसका डोमेन एग्जिस्ट करेगा। ऑप्शन देखो, पहला ऑप्शन तो गलत, क्योंकि इधर इसको जब उधर, उधर ले जाएंगे, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आए हैं कि ज़्यादा सोचना नहीं है, थोड़ा हल्का सा दिमाग लगाया तो काम हो जाता है। ये, ये वाली कंडीशन होगी तभी जो एग्जिस्ट करेगा। तो लेस देन पे गलत, ऑल सभी रियल पर तो एग्जिस्ट नहीं करेगा भैया, है ना। एक्स के वाला इसका ये, ये चीज़ सही है, ऑप्शन सी सही है, ये माइनस सिक्सटीन में गलत है, तो option C is the right answer. थोड़ा सा दिमाग लगाना, क्वेश्चन आपके सामने ही है। The maximum values always occur at rough point, critical point, end point, stationary point. Rough point का तो मतलब नहीं है, एंड पॉइंट पे जरूरी नहीं होता। क्रिटिकल पॉइंट और स्टेशनरी पॉइंट की अगर बात करें मेरे दोस्त, तो critical point is the most suitable correct answer. आपने देखा होगा मैक्सिमम मिनिमम कॉन्सेप्ट जब निकालते हैं, पहले फंक्शन का डेरिवेटिव करते हैं, डेरिवेटिव इक्वल टू जीरो रखते हैं, वहां से क्रिटिकल पॉइंट निकल कर आते हैं। क्रिटिकल पॉइंट से मतलब होता है, देखिए दो तरह की बातें, क्रिटिकल और स्टेशनरी। मैंने आपको एप्लीकेशन और डेरिवेटिव वाला चैप्टर पढ़ाया, चैप्टर नंबर सेकंड, ट्वेंटी सेकंड, बाईसवां चैप्टर है। पहली क्लास में मैंने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है कि क्रिटिकल पॉइंट क्या होते हैं, स्टेशनरी पॉइंट क्या होता है। इन दोनों में बेसिक सा थोड़ा सा डिफरेंस होता है। अक्सर लोग पूरा इलेवन ट्वेल्थ पढ़ लेते हैं, पूरी ग्रेजुएशन पढ़ लेते हैं, क्रिटिकल पॉइंट और स्टेशनरी पॉइंट का छोटा सा अंतर है वो नहीं समझ पाते हैं। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। क्रिटिकल पॉइंट का मतलब होता है कि ए, वो पॉइंट जिस पे या तो फंक्शन का डेरिवेटिव एग्जिस्ट नहीं करता या फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो होता है। सपोज करो क्रिटिकल पॉइंट का मतलब यहाँ पर दो तरह की बातें आएंगी। पहली बात तो आएगी अगर डेरिवेटिव जीरो आ जाए जिस पॉइंट पर, तो वो पॉइंट क्रिटिकल पॉइंट होता है, या फिर उसका डेरिवेटिव एग्जिस्ट ना करे, does not exist, does not exist. तो क्रिटिकल पॉइंट से मतलब होता है ऐसा पॉइंट जिस पर या तो फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो आए या फिर जिस पर फंक्शन का डेरिवेटिव एग्जिस्ट ही ना करे। तो ये दो तरह की बातें होती है क्रिटिकल पॉइंट में। और स्टेशनरी पॉइंट में सिंपल से एक ही बात होती है कि जहां पर फंक्शन का डेरिवेटिव जीरो हो जाए उसको कहते हैं स्टेशनरी पॉइंट। तो कहने का मतलब यह है कि स्टेशनरी पॉइंट क्रिटिकल पॉइंट होते ही होते हैं। Every stationary point is a critical point. तो अगर हम मोस्ट सुटेबल करेक्ट आंसर की तरफ जाएं कि जहां पर मैक्सिमम मिनिमा देखते हैं हम वो कहां पर देखते हैं, तो उस क्रिटिकल पॉइंट पर ही देखते हैं। तो option B is the most correct answer, है ना। आगे बढ़ते हैं।
Find the volume in triple integral d x d y d z inside the unit sphere. ये कह रहा है कि इसको सोल्व करके इस सफेयर का वॉल्यूम पता लगाओ। अभी मैंने पीछे प्रिज्म का वॉल्यूम निकालना सिखाया, बताया था आपको, थ्री याद रखो, वो मैंने निकाल के भी दिखाया। अब अगर पेपर में ये क्वेश्चन आता है तो जो इस इंटीग्रेशन को सोल्व करने बैठ जाता है, मैं कह रहा हूं बहुत ज्यादा बेवकूफी वाली बात हो जाएगी। जब आप कोई पेपर में आपको पता है कि सफेयर का वॉल्यूम चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, जब आपको पता है कि ये इसका फॉर्मूला है, तो क्यों आप उसको सोल्व करने में पांच मिनट खराब कर रहे हो? ऐसे ही प्रिज्म का पीछे गए, उसको भी याद रख लो आप। तो यहां पर क्लियर कट है, x square plus y square plus z square is equal to one का स्क्वायर। ये standard format, standard equation of sphere है। तो यहां पर वन का स्क्वायर मतलब आर का स्क्वायर, कंपेयर करेंगे तो आर की वैल्यू वन, रेडियस वन आ गई मेरे दोस्त। कोई जरूरत नहीं है। मैंने देखा है ऐसे बहुत सारे प्रीवियस पेपर्स में देखा है, डेट प्लस में ऐसे बहुत से क्वेश्चन आया जहां पर ये कह रहा है कि इस, इसका यूज करके वॉल्यूम पता लगाओ। अरे भैया हम बेवकूफ थोड़ी हैं जो इसको यूज करेंगे दो मिनट तीन मिनट चार मिनट खराब करेंगे वॉल्यूम निकालेंगे। हमें पता है ना आर की वैल्यू वन यहाँ सीधा पुट कर दो तो चार बटा तीन पाई आंसर आएगा। भाई वन की पावर तीन तो वन ही होता है। तो ऑप्शन देखो ना, option D is the right answer. क्या जरूरत है इस पूरा इंटीग्रेशन को सोल्व करने का, याद रखो इन चीजों को। Which one of the following, which one is not the method to recognize whether this function is discontinuous or not? ये जानना चाह रहा है which one is not, no इस पर इस लाइन फोकस करो, कौन सा नहीं है method to recognize whether this function is discontinuous or not, मतलब कौन सा ऐसा मेथड जो है वो सही नहीं माना जाएगा, डिसकंटिन्यूअस है या नहीं ये पता लगाने के लिए। देखो सबसे पहले डिसकंटिन्यूअस की तरफ जाने से पहले ये जानना जरूरी है कि फंक्शन कंटिन्यूअस कब होता है। जो फंक्शन किसी पॉइंट पर कंटिन्यूअस नहीं है, it means वो उस पॉइंट पर डिसकंटिन्यूअस है। सिंपल सा मतलब, डिसकंटिन्यूअस की कोई डेफिनेशन नहीं होती। जहां पर कंटिन्यूटी फेल होती है, जहां पर ग्राफ पे ब्रेक आ जाता है, वही उस पॉइंट पर ही वो फंक्शन ही डिसकंटिन्यूअस हो जाता है। तो फंक्शन कंटिन्यूअस होने के लिए पहली कंडीशन की फंक्शन उस पॉइंट पर, जिस पॉइंट पर कंटिन्यूटी चेक कर रहे हैं उस पॉइंट पर फंक्शन डिफाइंड होना चाहिए, एग्जिस्ट करना चाहिए फाइनाइट वैल्यू। दूसरी उस उस पॉइंट पर फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए, मतलब left hand limit is equal to right hand limit. तीसरी कंडीशन फंक्शंस की पॉइंट पर वैल्यू और लिमिट उन उस पॉइंट पर वो दोनों बराबर होनी चाहिए, तीन कंडीशन है ना। अब देखिए, अब इन तीनों कंडीशन में से कोई एक कंडीशन फेल हो जाए तो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो जाता है। तो डिसकंटिन्यूटी को दिखाने के लिए कौन सा ऐसा मेथड है जो सही आप माने नहीं जाएगा, मान्य नहीं होगा, उसके लिए देखिए क्या है, कह रहा कि prove Prove by contradiction by relating it to function known to be discontinuous. But contradiction method बहुत से हम लोग यूज करते हैं, खासतौर से थ्योरेटिकल थ्योरम प्रूव करने के लिए। अब मान लीजिए हमें किसी फंक्शन को डिसकंटिन्यूस प्रूव करना है तो हम पहले सपोज कर लेंगे, कॉन्ट्राडिक्शन मेथड कैसे लगाएंगे, let us suppose this function is continuous, फिर उसके बाद प्रोसेस करेंगे दो स्टेप, तीन स्टेप, चार स्टेप, और फाइनल स्टेप में हम कह देंगे our supposition is rose, our supposition is wrong, that's why this function is not continuous, means this function is discontinuous. तो कॉन्ट्राडिक्शन मेथड भी काम कर जाता है, खासतौर से थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट में। तो ये बात तो सही है मेरे दोस्त, करेक्ट। अब देखिए, show that the function is fails the E epsilon, epsilon delta definition. आपको मैंने कंटिन्यूटी की डेफिनेशन सिखाई थी, खासतौर से इलेवन ट्वेल्थ में तो अपसाइलन डेल्टा हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। ग्रेजुएशन के अंदर चैप्टर्स पढ़ाया था मैंने आपको, continuity, uniform continuity, absolute continuity, chapter number thirty nine था शायद। तो वहाँ वहाँ पर मैंने आपको फंक्शंस की कंटिन्यूटी को डिफाइन करने के लिए अपसाइलन डेल्टा, अपसाइलन और डेल्टा मेथड लगाया था। वो कंडीशन ये थी, अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूस होता, होता है तो f x minus f of a less than epsilon such that mod x minus a less than delta, याद आ रहा है? तो इसको बोलते हैं अपसाइलन डेल्टा डेफिनेशन। ये मैंने आपको सिखाई थी। अगर ये वाली डेफिनेशन फेल हो जाती है तो भी हम कह देते हैं कि फंक्शन डिसकंटिन्यूस है, मतलब लेस देन अपसाइलन ना करे वो ग्रेटर देन अपसाइलन आ जाए या अपसाइलन एग्जिस्ट ना करे, ऐसी कंडीशंस में हम कह देते हैं कि फंक्शन डिसकंटिन्यूस है। तो मतलब ये मेथड भी रिकॉग्नाइज कर सकते हैं हम फंक्शन को डिसकंटिन्यूटी को शो करने के लिए। तो ये बात भी सही है। नेक्स्ट देखो, show that the function fails the sequence definition. Sequence definition क्या होती है? सीक्वेंस बेसिकली अपना नेचुरल, जैसे आप सीक्वेंस को इस प्रकार से डिफाइन करते हैं तो अपना यहाँ पर ए एन एन टर्म होती है और एन अपना क्या होता है, नेचुरल नंबर से बिलोंग करता है। तो अपन क्या करते हैं, एन की वैल्यू वन रखकर, टू रखकर, थ्री रखकर, फोर रखकर इस प्रकार से चेक करते हैं। तो किसी पॉइंट पर फंक्शन की वहाँ पर वो डिफाइंड नहीं हो पा रहा है सीक्वेंस, तो उस कंडीशन से अगर सीक्वेंस की डेफिनेशन फेल हो जाती है, बेसिकली ये फंक्शंस को एट the point पर वैल्यू चेक करना होता है। जैसे अपन कंटिन्यूटी चेक करते हैं तो पहली कंडीशन क्या लगाते हैं कि जिस पॉइंट पर कंटिन्यूटी चेक कर रहे हैं उस पॉइंट पर फंक्शन डिफाइंड है या नहीं। तो ये वही बात है। तो सबसे पहले हम उस पॉइंट पर चेक करके अगर फेल हो जाता है तो हम कहते हैं डिसकंटिन्यूटी है। तो मतलब एट the point sequence के फॉर्म में भी हम लोग चेक कर सकते हैं कि फंक्शन कंटिन्यूस है या नहीं। तो ये बात भी ठीक है। नेक्स्ट देखो, decomposing, decomposing a function into simple discontinuous. ये कह रहा है कि फंक्शन को सिंपल डिसकंटिन्यूस फंक्शन में कन्वर्ट कर लो। अरे भाई जब डिसकंटिन्यूटी चेक ही करनी है तो डिसकंटिन्यूस फंक्शन में क्यों करेंगे? तो अगर आप डिसकंटिन्यूस में कर ही रहे हैं तो मतलब डिसकंटिन्यूटी ही चेक हो रही है अपने आप में। तो ये मेथड को डिकम्पोज कर लो, कह रहा है कि फंक्शन को टुकड़ों में तोड़ लो डिसकंटिन्यूस फंक्शंस की फॉर्मेट में, ब्रेक कर लो सब इंटरवल्स में। तो ये मेथड मोस्ट सूटेबल नहीं माना जाएगा क्योंकि इसमें तो पहले ही डी, इस मेथड में अपने को पहले ही डी डिसकंटिन्यूटी में तोड़ना पड़ेगा।
तो ये options A B C most suitable correct answer है, जबकि ऑप्शन डी डीकम्पोजिशन वाला यहाँ पर ठीक नहीं रहेगा। तो अपन किस ऑप्शन की तरफ जाएंगे मेरे दोस्त? Option D is the most decomposing a function into. अरे डिसकंटिन्यूटी भैया चेक ही करनी है, तो आप तो डिसकम्पोज करने को कह रहे हो, तो वो कहीं ना कहीं फर्दर बर्डन वाला काम ही है, तो ये मेथड नॉट रिकॉग्नाइजेबल होगा, है ना। नेक्स्ट चलते हैं, Which operator is use to Stokes theorem? कह रहा है स्टोक थ्योरम में क्या यूज करते हैं। मैंने आपको बहुत बार बताया है कि गास डाइवर्जेंस थ्योरम में अपन डाइवर्जेंस यूज करते हैं, डाइवर्जन का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, और स्टोक थ्योरम में अपन कर्ल का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। अगर आपने ये कॉन्सेप्ट पढ़ा है, सीखा है, अरे ये तो मैं प्रीवियस पेपर्स कराए हैं बहुत सारे, उनमें बहुत बार इन थ्योरम्स के बारे में जिक्र किया है, स्टेटमेंट लिख कर दिखाई है, तरीका समझाया है, शॉर्टकट बताया है। तो जब भी स्टोक का कनेक्शन नाम दिखाई दे आपको भैया कर्ल की तरफ जाना है। और डाइवर्जेंस गास थ्योरम का जिक्र आए, देखिए पेपर में पूरा नाम नहीं भी नहीं आ सकता, Gauss divergence theorem, simply Gauss theorem भी वो आ सकता है, है ना। Gauss theorem for a vector point function इस प्रकार से भी आ सकता है। तो अपन सिर्फ फिर उधर जाएंगे डाइवर्जेंस की तरफ। अब मैं थोड़ा लिख के बता देता हूँ। स्टोक थ्योरम में अपन क्या करते हैं, line integral over the close curve C F vector dot D R vector that's equal to double integral over the surface S del cross F vector dot n cap D S. याद आ रहा है? तो यहाँ पर ये क्या चीज़ है दोस्त, ये कर्ल है, ये कर्ल है अपना। तो बाय डेफिनेशन बाय स्टेटमेंट से आपको आइडिया लग जाएगा अभी आंसर क्या है। देखो थोड़ा बहुत हल्का फुल्का कॉन्सेप्ट ग्रेजुएशन के आपने पढ़े हुए हैं ना, तो ये कह रहा हूँ मैं, बहुत आसान है चीज़ों को कवर कर पाना अगर आप पढ़ के चल रहे हैं, समझ के चल रहे हैं। तो स्टेटमेंट्स, रिजल्ट्स, प्रॉपर्टीज समझ के चलो, याद करके चलो, इनका प्रूफ डिटेल में जानने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि हल्का हल्के ऊपर हवा से सरफेस लेवल से क्वेश्चन उठा रखे हैं अगर पढ़ा हुआ कॉन्सेप्ट है तो। नेक्स्ट देखो, Which composition of elementary function is not consider as derivable. मतलब कह रहा है कि कौन सी कंपोजिशन ऐसी एलिमेंट्री फंक्शन की जो कंसीडर नहीं की जाती डेरिवेबल के फॉर्मेट में। एक्सपोनेंशियल फंक्शन डेरिवेबल होते हैं, बिल्कुल होते हैं। ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस डेरिवेबल होते हैं, भाई ट्रिग्नोमेट्री साइन कोस का डेरिवेटिव एग्जिस्ट करते हैं। पॉलिनोमियल फंक्शन भी डेरिवेबल होता है, तो none of these is the right answer. ये कह रहा है कि कौन सा नहीं कंसीडर किया जाएगा, तो सारे के सारे किए जाएंगे। Option D is the right answer, none of this, है ना। The function f x equal to x to the power minus x, x belongs to R, real number के सेट में, तो कंटेन मैक्सिमम वैल्यू एट, कह रहा है किस पॉइंट पर इसकी पास मैक्सिमम वैल्यू होगी। सीधी सी बात है, क्रिटिकल पॉइंट पता कर लो, क्रिटिकल पॉइंट पर ही मैक्सिमम मिनिमम होता है, पूरा सॉल्यूशन नहीं करना है, इसका क्रिटिकल पॉइंट पता कर लो। थोड़ी देर पहले ही बताया है, जहां पर डेरिवेटिव एग्जिस्ट, जहां पर डेरिवेटिव जीरो आ जाता है वो बेसिकली वहीं पर क्रिटिकल पॉइंट देखने को मिलता है।
तो इसका डेरिवेटिव इक्वल टू जीरो रख देंगे अपन। तो इसका डेरिवेटिव निकालें पहले, चलो पहले एक काम करते हैं, एफ डैश एक्स निकालते हैं। एफ डैश एक्स निकालने से पहले अपन क्या करेंगे, देखिए फंक्शंस की पावर में फंक्शन आ रहा है, तो जब भी फंक्शंस के पावर वेरिएबल हो, फंक्शंस की पावर फंक्शन हो, तो अपन लेते हैं भैया लॉग। तो बोथ साइड लॉग लेंगे तो इधर आ जाएगा log f x that's equal to minus x. जब इधर लॉग लेंगे तो पावर नीचे आ जाएगी ना, तो माइनस एक्स बाहर आ गया और अंदर क्या आएगा लॉग एक्स। उम्मीद करता हूँ कि समझ में आएगा। फॉर्मूला है log m to the power n, n log m, तो एन लॉग एम लगा दिया मैंने। और डेरिवेटिव करेंगे तो लॉग एफ एक्स का तो हो जाएगा वन अपॉन एफ एक्स और एफ एक्स का हो जाएगा मेरे दोस्त एफ डैश एक्स। माइनस को बाहर रखते हैं, अब यहाँ पर लगाएंगे प्रोडक्ट रूल, ये फर्स्ट ये सेकंड, करेक्ट, माइनस को बाहर रख लिया। First as it is, derivative of second one by log x का derivative one by x plus log x as it is और एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा वन, करेक्ट। अब एफ एक्स को ले जाओ उधर, तो एफ डैश एक्स क्या आएगा अपना, अब एफ एक्स उधर जाएगा तो एफ एक्स की वैल्यू क्या है, x to the power minus x है, है ना, और बाहर माइनस लगा ही हुआ है, और यहाँ से आ जाएगा one plus log x, correct. ये आ गया अपना एफ डैश एक्स। अब एफ डैश एक्स को इक्वल टू जीरो रखना है, कहने का मतलब minus x to the power minus x one plus log x, इसको इक्वल टू अपन रख देंगे भैया जीरो। ये माइनस कहाँ चला जाएगा, ये माइनस चला जाएगा जीरो में, इसको हटा दो, माइनस कहाँ चला गया, जीरो में जाके चला गया, उसका रोल खत्म। अब बात करते हैं, अपने पास दो फंक्शन है, एक फंक्शन ये रहा, दूसरा फंक्शन ये रहा, दो फंक्शंस का प्रोडक्ट जीरो आ रहा है, मतलब या तो दोनों जीरो है या दो में से कोई एक जीरो है। लेकिन ये वाला फंक्शन जो होता है ये एक तरीके से एक्स की पावर एक्स एक्सपोनेंशियल फॉर्मेट में जा रहा है, इसकी जो डोमेन होगी, इसकी सॉरी इसकी जो रेंज होगी वो always open interval zero comma infinity होगा, ये कभी भी नेगेटिव या जीरो नहीं हो सकता, ऑलवेज पॉजिटिव नंबर देगा। तो मतलब ये तो जीरो नहीं होगा, तो कौन जीरो होगा, ये जीरो होगा, मतलब one plus log x is equal to zero होगा। तो मतलब कि लॉग एक्स क्या हो जाएगा अपना माइनस वन हो जाएगा। तो यहाँ पर बेस क्या होता है, ई होता है, तो एक्स क्या हो जाएगा अपना ई की पावर माइनस वन हो जाएगा, that's equal to one upon में ई। तो अपना आंसर क्या आ जाएगा, इस पॉइंट, ये क्रिटिकल पॉइंट है तो इस पॉइंट पर ही मैक्सिमम मिनिमम आ जाएगा। तो मैक्सिमा की बात कर रहा है तो अपना option C is the right answer. ज़्यादा सोल्व करने की जरूरत नहीं है, आप सेकंड डेरिवेटिव निकाल कर इसको, इसका देखिए मैक्सिमा के लिए क्या करते हैं, फर्स्ट डेरिवेटिव के बाद सेकंड डेरिवेटिव, अगर अपना सेकंड डेरिवेटिव अपना ग्रेटर देन जीरो आ जाता है तो अपन कह देते हैं कि फंक्शन क्या अपना मिनिमा है, और अपना f dash x f double dash x less than zero आ जाता है तो अपन क्या कह देते हैं फंक्शन क्या है अपना मैक्सिमा है। तो मैक्सिमा केस में ये होता है, मिनिमा के केस में ये होता है, है ना। तो अपन अगर इसका सेकंड डेरिवेटिव निकालेंगे तो हमारे पास यही वाली कंडीशन आएगी, जब सेकंड डेरिवेटिव इसका लेस देन जीरो आएगा, नेगेटिव आएगा, तो इस वजह से अपन इसको मैक्सिमा कह देंगे। लेकिन वो पूरा करना नहीं है, इससे क्रिटिकल पॉइंट से मालूम चल जाएगा, ऑप्शन सी राइट है, है ना। नेक्स्ट देखो, what is the intermediate value of this function. कह रहा है कि इस फंक्शन की इंटरमीडिएट वैल्यू क्या होगी। अब ये चीज़ थोड़ी नई है आपके लिए, अगर आपने पहले पढ़ा हुआ है तो अच्छी बात है, थोड़ा मैं आपको बता के चलता हूँ। अपन इंटरमीडिएट वैल्यू से पहले अपने को एक चीज़ पर काम करना है और वो है इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम। वो क्या है अपनी intermediate, intermediate value theorem, intermediate value theorem.
Intermediate value theorem. देखिए इसकी डेफिनेशन को थोड़ा समझेंगे ना तभी इस क्वेश्चन को आप समझ पाना थोड़ा आसान रहेगा आपके लिए। डेफिनेशन ये कहती है मेरे दोस्त, अगर कोई फंक्शन आपके पास एफ एक्स है, अगर वो फंक्शन कंटिन्यूस है, सी टी एस शॉर्टकट में लिख रहा हूँ, अगर कोई फंक्शन कंटिन्यूस है किसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर, है ना, and and f of a not equal to f of b, मतलब एंड पॉइंट पर, एंड पॉइंट पर फंक्शन, इन दो एंड पॉइंट पर फंक्शन की वैल्यू क्या है, बराबर नहीं है, then then there exist, ये there exist का साइन है, पता होगा आप ग्रेजुएशन पढ़कर आए हैं, then there exist in at least one point x is equal to c lying between a less than c less than b, मतलब ए और बी के बीच में एक ऐसा पॉइंट सी एग्जिस्ट करेगा, a less than c less than b, such that such that f of c is equal to k, और वेयर के क्या चीज है, where k lies between f of a less than k less than b, मतलब k जो है एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में लाई करेगा। ये तो इसकी डेफिनेशन है, बहुत सिंपल है, थोड़ी बात को समझो। कह रहा है कोई फंक्शन कंटिन्यूस है आपके पास इस इंटरवल में, तो इन एंड पॉइंट पर दोनों की वैल्यू बराबर नहीं होनी चाहिए। इस शर्त के काम करते हुए there exist एक ऐसा पॉइंट इस ए और बी के बीच में एक सी पॉइंट ऐसा बैठा मिलेगा कि उस पॉइंट पर जो वैल्यू आएगी के, वो के वैल्यू भी इन दोनों एंड पॉइंट्स पे आने वाली वैल्यू के बीच में आएगी। ये बात को समझो, मैं थोड़ा ग्राफ बनाता हूँ फिर कहानी समझ में आएगी। थोड़ा ग्राफ से समझे देखो तो मैं कहना क्या चाहता हूँ। जैसे मान लेते हैं ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, करेक्ट। ए पॉइंट पर वैल्यू अपने पास आई यहाँ पर, बी पॉइंट पर वैल्यू अपने पास आई यहाँ पर, सपोज कर लेते हैं, है ना। अब देखिए f of a not equal to f of b का मतलब क्या है, दो बातें हो सकती है, f of a less than f of b हो सकता है, या फिर f of a greater than f of b हो सकता है। दोनों ही केस संभव हो सकते हैं। मैंने ये वाला केस ले लिया, समझाना आसान रहेगा। आप ये वाला कर सकते हैं। इसमें क्या हो जाएगा, एफ ऑफ बी बड़ा है तो बी बी की वैल्यू ऊपर आएगी, ए की वैल्यू नीचे आएगी। मैंने ये ले लिया तो ए की वैल्यू ऊपर दिखा दिया, बी की वैल्यू नीचे, तो ये हो गया अपना, ये अपना क्या हो गया, और ये ये ऐसे ऐसे चलेगा। थोड़ा समझाने के लिए बता रहा हूँ, है ना, आप समझ पाए, रिलेट कर पाए चीज़ों को। तो ये अपनी एफ ऑफ ए की वैल्यू है, ये अपनी एफ ऑफ बी की वैल्यू है, ये वाला पॉइंट है ना। तो कुछ इस प्रकार से आएंगी ग्राफ शो करने की अगर दिखाना चाहे तो। और ये अपना हो गया x is equal to a, ये हो गया अपना x is equal to b। हम्म ठीक है। अब देखिए ये कहना ये चाह रहा है, कहना ये चाह रहा है कि there exist a point x is equal to c between a and b। तो ए और बी के बीच में सपोज करते हैं यहाँ पर एक point x is equal to c, तो इस पर जो वैल्यू आएगी, ये वैल्यू, इसको क्या नाम दिया इसने, एफ ऑफ सी नाम दिया, यानी कि के नाम दिया। इस पॉइंट पर जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू क्या है, एफ ऑफ सी, जिसको अपने नाम दिया है के। तो ध्यान से देखें तो ये के जो वैल्यू है, ये के वैल्यू एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में लाई कर रही है।
कह रहा है कि अगर कोई कंटिन्यूस फंक्शन है तो अगर उनके एंड पॉइंट पर वैल्यू बराबर नहीं है, जैसे ये वैल्यू ऊपर है ये नीचे, तो मतलब ये बड़ी है ये छोटी है, तो कह रहे एक ऐसा पॉइंट सी होगा ए और बी के बीच में कि उस पॉइंट पर जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू इन दोनों एंड पॉइंट पर वैल्यू आने वाले के बीच में लाई करेगी। मतलब एक ऐसा पॉइंट मिलेगा जहां पर इन दोनों पॉइंट्स के बीच की इंटरमीडिएट वैल्यू मिलेगी अपने को। देखो ये मिल रही है कि नहीं मिल रही है यहाँ पर इस तरीके से। तो ये है इस ए और बी के बीच में सी आ रहा है, तो सी पर जो वैल्यू है वो एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी के बीच में आ रही है। देखो F of A F of B के बीच में आ रही है, ये इसका कॉन्सेप्ट है। अब अपन से पूछना चाह रहा है इंटरमीडिएट वैल्यू क्या होगी इस कॉन्सेप्ट में, अपन क्या करेंगे, इसी डेफिनेशंस को देखेंगे। ऑप्शन क्या है, one by two, one, two और can not be determined. अगर ये वाली कंडीशंस फेल हो रही है तो कहीं ना हो सकता है इसकी वैल्यू इन अपन फाइंड आउट भी ना कर सके, कैन not be determined. तो अपन इन ये डेफिनेशन को आप समझ लेना, मैं इसका यूज करने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले उस फंक्शन को उठा के लाते हैं। अपने पास फंक्शन क्या है दोस्त, f x is equal to x square minus का टू एक्स और प्लस में टू डिवाइडेड बाई एक्स की power four plus one. Rational function आ रहा है, पॉलिनोमियल न्यूमरेटर में पॉलिनोमियल है, डिनोमिनेटर में एक पॉलिनोमियल है, एक रैशनल फंक्शन है। अब देखो इसको मैं थोड़ा सिंपलीफाई करूँ तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ, एक्स स्क्वायर माइनस का two x plus one plus one, इस टू को दो भाग में तोड़ सकते हैं, वन प्लस वन। ऐसा क्यों कि अभी मालूम हो जाएगा। इन तीनों को यूज करें मैं, इन तीनों को मैं यूज कर लूँ तो क्या बनेगा, क्या बनेगा देखो, एक्स माइनस वन का whole square plus one divided by x की पावर फोर प्लस वन। अच्छा मैंने ऐसा क्यों किया, ताकि मैं एक ऐसे निष्कर्ष पर पहुंचना चाहता हूं जिससे मुझे क्लियर हो जाए कि भाई कहानी क्या चल रही है। अब ध्यान से देखो, अब ये पावर में दो आ रही है, है ना, इसमें कितने आ रहा है, पावर में दो आ रहा है, एक इवन नंबर आ रहा है, पावर में इवन, इवन पावर आ रही है, यहाँ पर इवन पावर आ रही है, और ये वन एक कांस्टेंट है जो कि पॉजिटिव है, वन कांस्टेंट है। कहने का मतलब ये है मेरे दोस्त, यहां से जो भी आप वैल्यू रखोगे, zero positive negative minus two plus two four दस बीस पच्चीस पचास माइनस का पचास, मतलब आप नेगेटिव वैल्यू रखो, जीरो रखो या पॉजिटिव रखो, इसकी वैल्यू जो आएगी वो जीरो या जीरो से बड़ी आएगी। जीरो आती है तो प्लस वन होगा, तो मतलब एक पॉजिटिव वैल्यू। जीरो से बड़ी आती है तो तो पॉजिटिव आनी आनी है। नीचे आ जाओ, यहाँ पर जीरो रखो या जीरो से बड़ी वैल्यू रखो या नेगेटिव रखो, ओवरऑल पावर चार ई वन है, हमेशा एक पॉजिटिव नंबर आएगा, एक जीरो भी आ सकता है और जीरो से बड़ा भी आएगा। तो कहने का मतलब ये सारा का सारा न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर कहीं ना कहीं ग्रेटर देन जीरो एक पॉजिटिव नंबर ही देगा, क्योंकि न्यूमरेटर में पॉजिटिव वैल्यू आएगी सारे सोल्व करने पर, चाहे नेगेटिव रखो पॉजिटिव रखो जीरो रखो, इस प्रकार डिनोमिनेटर में तो पॉजिटिव वन वन पॉजिटिव, ये वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आने वाली है। लेकिन इस पॉजिटिव आने से एक चीज़ में दिक्कत आएगी मेरे दोस्त, इसका अगर अपन ग्राफ बनाने की कोशिश करें, इसका थोड़ा हल्का ग्राफ का आइडिया ले, तो एक बात नोटिस करिए आपने, मैं थोड़ा यहाँ करके दिखाऊँ आपको। देखो अगर मैं एफ ऑफ जीरो की वैल्यू निकालूं, क्योंकि यहाँ पर सभी सभी रियल नंबर्स के लिए ये ग्रेटर देन जीरो होने जा रहा है, सभी रियल नंबर्स पर ये फंक्शन ग्रेटर देन जीरो आएगा। अब एक बात समझो मेरे दोस्त, एफ जीरो की वैल्यू क्या आएगी, यहाँ जीरो रखेंगे, यहाँ जीरो रखेंगे, टू अपॉन में वन मतलब टू आएगी। एफ ऑफ वन की वैल्यू निकालो, एफ ऑफ वन रखेंगे यहाँ, यहाँ रख लो यहाँ रख लो, एक ही बात है, इसी को सिंप्लीफाई किया, मैं यहाँ रख लेता हूँ। यहाँ रखेंगे one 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 zero, zero का स्क्वायर जीरो वन, यहाँ रखेंगे वन, वन बाई टू आएगी। एफ ऑफ माइनस वन रख लो, एक नेगेटिव ले लेते हैं, बहुत ही इतना ज़्यादा बड़ा काम भी नहीं करना है। तो माइनस वन रखेंगे, minus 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 two, minus two का स्क्वायर फोर, फोर एक फाइव, फाइव आ जाएगा। और नीचे कितना आ जाएगा मेरे दोस्त, दो की पावर माइनस वन का मतलब फाइव बाई टू आ जाएगा, मतलब दो पॉइंट पाँच आएगी। थोड़ा ग्राफ का आइडिया लें तो इसका ग्राफ पता कैसा बनेगा, ए मेरे दोस्त देखो, तो मैं आपको हल्का सा आइडिया दे देता हूँ, मैंने काफ़ी कुछ अभ्यास किया इस पर। इसका ग्राफ कुछ ऐसा आएगा, ऐसा आएगा इसका ग्राफ, इसका ग्राफ कुछ ऐसा आएगा। कैसे, जीरो पर वैल्यू टू आ रही है, ये एक्स की वैल्यू जीरो है तो ये अपने को वैल्यू मिलेगी टू। ये वाई को वाई एक्सिस पे कट कर रहा है टू पॉइंट पर। एक्स एफ की वैल्यू वन, सपोज करो ये वन है, तो वन पे कितना आ रहा है, वन बाई टू आ रहा है, तो ये वन है तो इसका हाफ इधर मिलेगा, ये वन ये हाफ, तो वन पर आएगा वन बाई टू, यहाँ ये पॉइंट यहाँ पर आएगा, एक पॉइंट यहाँ पर आएगा। और एफ माइनस वन पर कितना आ रहा है, टू पॉइंट फाइव। देखो नेगेटिव वैल्यू पर बढ़ रहा है, माइनस वन पर टू पॉइंट फाइव आ रहा है, तो अगर ये माइनस वन ले लें तो ये दो है, ऊपर की तरफ यहाँ कहीं अपने को तीन मिलेगा, तो यहाँ तीन मिलेगा, तो यहाँ सपोज करो थोड़ा यहाँ से मान लो टू पॉइंट फाइव मिलेगा, तो माइनस वन पर पॉइंट अपना यहाँ आएगा, माइनस वन पर पॉइंट अपना यहाँ आएगा, है ना। तो माइनस वन पर पॉइंट कहाँ आएगा, यहाँ, ये पर टू पॉइंट फाइव पर, ये फाइव बाई टू पर, ये फाइव बाई टू है। तो एक बात देखो मेरे दोस्त, इसका ग्राफ कुछ ऐसा, इसका ग्राफ कभी नेगेटिव नहीं आएगा। देखो मैंने पहले बताया इसकी वैल्यू हमेशा क्या आएगी, पॉजिटिव। तो मतलब एक्स एक्सिस को टच भी नहीं करेगा ये, क्योंकि एक्स एक्सिस को टच करेगा तो मतलब एफ एक्स की वैल्यू जीरो है, और अगर ग्राफ नीचे आता है तो मतलब ये नेगेटिव वैल्यू है, लेकिन नेगेटिव तो है नहीं, ऑलवेज पॉजिटिव है। अगर ये greater than equal to zero होता तो ये ग्राफ एक्स एक्सिस को टच भी कर सकता था। एक्स एक्सिस को टच करने का मतलब है f x equal to zero, एक जीरो मिलेगा, पॉलिनोमियल का जीरो निकलता है तो अपने को पता है, अगर कोई अपने पास पॉलिनोमियल है एफ एक्स इक्वल टू कोई पॉलिनोमियल है, तो अगर वो एक्स एक्सिस को ग्राफ एक बार टच करेगा तो उसका एक जीरो पॉसिबल है, दो बार टच करेगा तो दो जीरो पॉसिबल है। अब ये ग्राफ एक्सिस को टच ही नहीं कर रहा तो कोई जीरो पॉसिबल नहीं, मतलब सारी की सारी वैल्यूज ऊपर आए एक्स एक्सिस से, तो मतलब तभी तो ग्रेटर देन जीरो आया है।
तो इसका ग्राफ कुछ ऐसा रहने वाला है। अब इसमें देखो अपने को, अपन जो पीछे डेफिनेशन पढ़कर आए हैं कि एफ एक्स क्या होता है, कंटिन्यूअस होता है किसी क्लोज इंटरवल ए बी के अंदर, तो वहां पर एंड पॉइंट का जिक्र होता है, उन एंड पॉइंट के बीच में कोई एक नंबर लेकर के वहां पर एक इंटरमीडिएट वैल्यू एग्जिस्ट करती है। लेकिन यहाँ पर हम कोई एंड पॉइंट ले ही नहीं पाएंगे क्योंकि स-, आ, सभी रियल नंबर पर काम चल रहा है। यहाँ पर अपने कोई पास कोई दो एंड पॉइंट फिक्स अवेलेबल ही नहीं है, है ना। क्यों नहीं है? अगर मान लो अपन यहाँ पर एक एंड पॉइंट ले, यहाँ एंड पॉइंट ले, तो यहाँ पर वैल्यू बढ़ भी रही है और फिर घट भी रही है। और अपने पास क्या केस, केस था, या तो f of a less than f of b होगा या फिर f of a greater than f of b होगा, दो में से एक पॉसिबल था। लेकिन यहाँ तो अगर मैं एंड पॉइंट यहाँ लूँ यहाँ लूँ तो फिर मेरे दोस्त बढ़ भी रहा है और घट भी रहा है, कोई चीज़ नहीं निकल के आ रही। अगर मैं एंड पॉइंट यहाँ ले लूँ यहाँ ले लूँ तो इन दो एंड पॉइंट के बीच में जो भी वैल्यू आएगी उनके अंदर भी इनफाइनाइटली मैनी पॉइंट्स आ जाएंगे। तो कहने का मतलब अपन एक ऐसा point x is equal to c जो ए और बी में लाई करता है वो अपन यहाँ पर फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे, एग्जिस्ट नहीं करा पाएंगे। तो यहाँ पर इंटरमीडिएट वैल्यू एग्जिस्ट करना पॉसिबल नहीं है, है ना। तो मतलब जो डेफिनेशन इंटरमीडिएट वैल्यू थ्योरम की लगाते हैं वो यहाँ पर अप्लीकेबल नहीं है, क्योंकि हमें पर दो एंड पॉइंट नहीं मिल पा रहे हैं और उन दो एंड पॉइंट के बीच में एक कोई वैल्यू हम जो निकाल नहीं पा रहे, फाइनाइट वैल्यू जो एग्जिस्ट करती है। तो कहने का मतलब ऑप्शन डी की तरफ जाएंगे, कैन not determined, यहाँ पर वो चीज़ें संभव नहीं है। ग्राफिकली थोड़ा आइडिया लग जाएगा अपने को, है ना। तो option D is the right answer. Next चलते हैं, what is the difference between Stokes theorem and Green theorem. कह रहा है कि स्टोक थ्योरम और ग्रीन थ्योरम में क्या डिफरेंस है। बेसिकली यहाँ पर आप देखें तो डेफिनेशंस जो थ्योरम की स्टेटमेंट है उनका इस्तेमाल हो रहा है। क्वेश्चन काफी बड़ा है देखने में, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि बहुत सिंपल है अगर आपको दो छोटे से बेसिक इनकी थ्योरम की स्टेटमेंट पता है तो। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। देखो पहले मैं दोनों बता के चलूंगा और काफी बार बता भी चुका हूँ प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन में। पहले अपन बात करते हैं, पहले ग्रीन थ्योरम का जिक्र आ रहा है ना, तो पहले ग्रीन थ्योरम की डेफिनेशन लिखता हूँ। देखो बाय बाय स्टेटमेंट क्या है इसकी, वो स्टेटमेंट क्या है इसकी, line integral over the close curve C F one D x plus में F two d y that's equal to double integral over the region R. एक सरफेस होता है, उस सरफेस पे जो शैडो होता है उस रीजन को कहते हैं आर। अपन डी भी लिख सकते हैं यहाँ पर, लेकिन बेसिकली अपन रीजन are लिखते हैं अगर उसका जनरल मीनिंग देखें तो। करली एफ टू अपॉन में करली एक्स, एफ टू का विद रिस्पेक्ट टू एक्स करते हैं और curly F one with respect to Y करते हैं, और बाहर क्या लगाते हैं दोस्त, बाहर मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, डी एक्स डी वाई लगाते हैं, डी एक्स डी वाई। काफी बार मैं लिख चुका हूँ। ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड, कोई जहां नहीं है, थोड़ा एडजस्ट करके चलो। ये कौन सी थ्योरम है दोस्त, ग्रीन थ्योरम है, ये ग्रीन है, है ना, पहला। और दूसरा देखो मैं स्टोक का लिखता हूँ। स्टोक में क्या करते हैं, line integral over the close curve C F vector dot D R vector that's equal to double integral over the surface S that's equal to डेल क्रॉस एफ, थोड़ी देर पहले ही बताइए मैंने, dot N cap D S, ये होती है। अब देखिए इन दोनों की स्टेटमेंट से इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। देखिए कैसे, एक बात नोटिस करिए आपने, ये टू डी पर काम कर रहा है, X Y X Y over the curve C, और जा कहाँ रहा है मेरे दोस्त, टू डी पर ही जा रहा है, एफ टू एफ वन, तो कहीं ना कहीं टू से टू पर जा रहा है, टू से टू पर जा रहा है, टू से टू पर जा रहा है। यहां पर देखें तो over the close curve C, तो टू का इस्तेमाल तो हो रहा है around the curve two dimensionally, और जा किधर रहा है, एफ वेक्टर की तरफ जा रहा है, ये थ्री डायमेंशनली स्पेस पे जा रहा है, ये कहाँ जा रहा है, स्पेस की तरफ जा रहा है, ये रीजन में जाता है, है ना, ये कहाँ जाता है, रीजन में, टू डी रीजन में जाता है ये, और ये कहाँ जाता है, स्पेस थ्री डी में जाता है, मतलब टू से थ्री पे जा रहा है, टू से थ्री पे जा रहा है, ये टू से टू पर, टू से थ्री पर, ठीक है। अब डेफिनेशन पर आते हैं, है ना, ऑप्शंस पर आते हैं। Green theorem state that for object dimension three, अरे भैया शुरुआत ही गलत कर दी इसने। Green's theorem state the object dimension three living in space of dimension two and Stokes theorem state for the object dimension two living in space of dimension three. कहने का मतलब ये थ्री से टू पर जा रहा है ग्रीन्स थ्योरम, तो अपने पास टू से टू जाएगा, तो ऑप्शन ए तो गलत। इधर आ जाओ, Green's theorem state for the space dimension two living in space of dimension two, ये बात तो सही जा रहा है, टू से टू पर जा रहा है, लेकिन एक बात समझो, यहां पर एक इसने स्पेस का जिक्र किया है, इस पर बाद में आएंगे। And Stokes theorem object dimension two working in space of dimension three, two से थ्री, ये तो सही जा रहा है। अभी इसको होल्ड पे रखते हैं, इसमें कुछ कमी है वो मैं बात बताऊं, पहले बाकी ऑप्शन देखते हैं। Green theorem state the object dimension two living in space of dimension two, two से टू जा रहा सही है। Stokes theorem state for the objects dimension three living in a dimension two, मतलब थ्री से टू जा रहा है, स्टोक में थ्री से टू जा रहा है, जबकि टू से थ्री जाना चाहिए, तो ऑप्शन सी गलत। इधर आ जाओ, Green's theorem state for this object dimension two living in a region in dimension two, Green theorem two region से डायमेंशन टू पे जा रहा है, मतलब ये वाली बात हो रही है। Stokes theorem state for the objects dimension two in a space of dimension three, space dimension three में जा रहा है, मतलब टू से थ्री जा रहा है, तो ऑप्शन डी भी अपना करेक्ट होने वाला है, मतलब ऑप्शन डी में स्टोक के लिए टू से थ्री स्पेस हो रहा है, ग्रीन के लिए टू से टू। अब ऑप्शन बी और डी के अंदर फैसला करना है। बी में देखो क्या कमी रह रही है, Green theorem in a space, अब यहां पर स्पेस का जिक्र आ रहा है जबकि ये रीजन पे काम करता है, और रीजन भी कैसा है, टू डी होता है, और यहाँ पे कहीं ना कहीं स्पेस की तरफ जा रहा है तो वो अपना थ्री डी की तरफ चला जाएगा, तो स्पेस नहीं अपन रीजन का काम करेंगे। जैसे यहाँ पर देखो, Green theorem state for the object dimension two living in a region, region क्या है, जैसे बेसिकली अपने पास कोई भी सरफेस होता है थ्री डी, थ्री डी सरफेस जो होता है उसका जो शैडो बनता है, वो शैडो जो बनता है वो टू डी में बनता है, एक्स वाई प्लेन में बनता है या वाई जेड प्लेन में बनता है। तो कहीं ना कहीं अपन यहाँ पर स्पेस के नहीं एक रीजन का इस्तेमाल करेंगे दोस्त, हाँ। तो अपन ऑप्शन बी की तरफ नहीं जा करके ऑप्शन डी की तरफ जाएंगे, हल्का सा बारीक सा अंतर है। तो ऑप्शन बी टू से टू रीजन की तरफ और टू से थ्री स्पेस की तरफ, तो option D is the right answer. हल्का सा थोड़ा सा चेंज आपको समझना पड़ेगा। नेक्स्ट देखो, the total flux F vector dot N cap D S, ये टोटल फ्लक्स जो है ना थ्रू एवरी क्लोज सरफेस, जब भी किसी क्लोज सरफेस के अलोंग अपन टोटल फ्लक्स निकालते हैं मेरे दोस्त, तो वो टोटल फ्लक्स क्या होता है। अच्छा ये फिगर क्या बना रहे हो सर जी, मैं थोड़ा समझाने के लिए बना रहा हूँ। टोटल फ्लक्स क्या होता है मेरे दोस्त, फ्लक्स का मतलब समझो पहले तो क्या होता है, जो करंट कैरिंग चार्जेस होते हैं, जो फील्ड होते हैं किसी भी प्लेन सरफेस से, the field lines basically field lines vector format में होती है। वेक्टर का कॉन्सेप्ट चल रहा है यहाँ पर, देखो आप देख रहे हैं ना, ये एक तरीके से इलेक्ट्रिक करंट फिजिक्स से रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, फील्ड को शो करता है यहाँ वेक्टर, एफ वेक्टर कहीं ना कहीं वेक्टर क्वांटिटी है। तो field lines passing through the plane surface in perpendicular form, कहने का मतलब ये परपेंडिकुलर फॉर्म होती है सरफेस के ऊपर। तो जो फील्ड लाइंस होती है, field lines passing perpendicular to the plane surface, उनको कहते हैं फ्लक्स। क्या कहते हैं उसको? उसको फ्लक्स कहते हैं मेरे दोस्त। क्या कहते हैं उसको? उसको फ्लक्स कहते हैं। और total flux around the close curve जब भी बनता है मेरे दोस्त, वो क्या बनता है? जीरो बनता है। तो option D is the right answer. Simple basic result है। आपको मैंने Cauchy integral formula, Cauchy integral theorem, extension of Cauchy integral theorem, ये कॉन्सेप्ट पढ़ा रखे हैं आपको मैंने, डिरिचलेट इंटीग्रल वगैरह चैप्टर थर्टी नाइन के अंदर, वहां पर भी आपने देखा था around the close curves integral zero होता है। तो कहना ये कॉन्सेप्ट वहीं से रिलेट कर रहा है, वो फिजिक्स, ये फिजिक्स के फॉर्मेट में है, वो मैथमेटिकल फॉर्मेट में। तो option D is the right answer. वहां पर भी अपन इंटीग्रल जीरो निकालते हैं, याद आ रहा है? F, F vector D Z vector that's equal to G, F Z is analytic होता है अराउंड द क्लोज कर्व, याद आ रहा है अब तो थोड़ा बहुत। This function f x equal to x square minus two x plus two upon में एक्स की पावर फोर प्लस वन। हाँ भाई, क्या जानना चाह रहा है, क्या जानना चाह रहा है? ये फंक्शन कैसा होगा, कैसा होगा? दो घंटे कवर हो गए भैया, दो घंटे से ऊपर चले गए समय।
ये फंक्शन कैसा है भाई? ये न्यूमरेटर है, ये डिनोमिनेटर, ये पोलिनोमियल, ये पोलिनोमियल, तो पी अपॉन क्यू फॉर्मेट है, रैशनल फंक्शन है, है ना। और सभी वैल्यू पर डिफाइंड हो रहा है, नेगेटिव पर भी, पॉजिटिव पर, जीरो पर भी, आराम से डिनोमिनेटर एग्जिस्ट करेगा, क्योंकि x की power four plus one not equal to zero for all x belongs to R, सभी रियल वैल्यूज पर नॉट इक्वल टू जीरो आएगा, डिनोमिनेटर एग्जिस्ट कर रहा है। तो कहीं ना कहीं linear, continuous, discontinuous, non linear की बात करें तो ये कंटिन्यूअस है भैया। कैसा है? कंटिन्यूअस, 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 क्योंकि रैशनल फंक्शन, अपन ने कुछ बेसिक डेफिनेशन पढ़ी है, exponential function, rational functions, identity functions, ये सब क्या होता है? कंटिन्यूअस फंक्शंस होते हैं, है ना। तो पी अपॉन क्यू है, ये एक पोलिनोमियल है, पोलिनोमियल कंटिन्यूअस फंक्शन होती है, ये पोलिनोमियल है कंटिन्यूअस, तो P upon Q rational function, और ये denominator not equal to zero रहेगा ही सभी रियल वैल्यूज के लिए, तो always continuous. Option B is the right answer. Simple basic results है। Which is not the way of write Taylor expansion. Taylor expansion मतलब जो अपन ई की पावर एक्सपेंशन पीछे किया है, साइन का एक्सपेंशन, कोस का एक्सपेंशन, ये एक्सपेंशन लिखने के लिए कौन सा सही तरीका नहीं है। कह रहा है onto constant cubic quadratic. Quadratic, अरे भैया अपन किसी भी फंक्शंस को क्वाड्रेटिक फॉर्मेट में लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, जैसे एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर लिख दिया। क्यूबिक में लिख सकते हैं, जी हाँ, क्यूबिक फॉर्मेट में एक्सपेंशन बना सकते हैं। कांस्टेंट फॉर्मेट में बना सकते हैं, जी हाँ बना सकते हैं। ये लीजिए मैंने कांस्टेंट सी ले लिया। ऑन टू, अरे ऑन टू तो एक टाइप हो गई फंक्शन की, जैसे one one function, onto function, into function, many one function, ये तो एक टाइप हो गई। इस टाइप का एक्सपेंशन से कोई मतलब नहीं है। एक्सपेंशन तो कांस्टेंट, क्यूबिक, क्वाड्रेटिक, ये सब एक्सपेंशन होती है, है ना। तो नोट पूछ रहा है तो onto is the right answer. अपन किसकी तरफ जाएंगे मेरे दोस्त? अपन जाएंगे ऑन टू की तरफ। ऑन टू ये एक टाइप है, तो ऑन टू वाला कोई एक्सपेंशन में नहीं काम, ये सब, ये सब एक्सपेंशन में काम आता है फंक्शन का। तो option A is the right answer. Next देखो, ग्रीन्स थ्योरम is, फिर से एक थोड़ा क्वेश्चन ग्रीन्स थ्योरम के ऊपर कॉन्सेप्ट आया। कह रहा है double integral around a simple close curve C to a line integral over the dimension along the region D bounded by C. अपन एक काम करेंगे, ग्रीन्स थ्योरम का कॉन्सेप्ट देखिए कैसे लगाएंगे। अपन एक बात आया थोड़ी देर पहले भी डिस्कस किया मैंने, ग्रीन्स थ्योरम, ग्रीन्स थ्योरम का कॉन्सेप्ट कैसे लगाएंगे देखिए। Over the close curve C F one D X plus में F two D Y double integral over the region R या रीजन डी भी ले सकते हैं अपन यहाँ पर। करली एफ टू अपॉन में करली एफ टू अपॉन में curly Y minus curly sorry X आएगा, एफ टू का विद रिस्पेक्ट टू एक्स करते हैं, with respect to X curly F one with respect to Y और डी एक्स डी वाई, ये इसकी डेफिनेशन। अब ऑप्शन को पढ़ते हैं।
Double integral around a simple close curve C to a line integral over the dimension region D bounded by C. देखिए क्लोज कर्व सी कह रहा है, ओके जी, simple close curve C to a line कह रहा है, ठीक कह रहा है, over dimension of region D bounded by C, over the, over the over the dimension of region D bounded by C, इस over the bounded region bounded by C, भाई क्लोज कर्व सी के द्वारा बाउंडेड तो नहीं है, है ना। ध्यान से देखो क्या, डबल इंटीग्रल अराउंड मतलब डबल इंटीग्रल होता है, double integral around a simple close curve C, ये बात तो गलत। Double integral around the simple close curve C नहीं होता, ओवर the region are होता है या ओवर the region D होता है। तो डबल इंटीग्रल क्लोज कर्व के अराउंड, क्लोज कर्व तो सिंगल लाइन इंटीग्रल के अराउंड होता है, तो इसने डबल इंटीग्रल को ही क्लोज कह दिया, ऑप्शन ए तो गलत, क्योंकि डबल इंटीग्रल पे क्लोज नहीं आता ऐसे, वो तो लाइन इंटीग्रल पर आता है, तो ऑप्शन ए तो गलत हो गया, है ना। और देखो the surface integral, the surface integral of a curl of a function. अब कर्ल कहां से आ जाएगा, वो तो कर्ल का कौन सा तो स्टोक में लगाते हैं अपन, थोड़ी देर पहले भी जिक्र किया है, कह रहे हैं surface integral of curl of function, नहीं कर्ल ऑफ फंक्शन तो स्टोक में चलता है, वो भी सरफेस इंटीग्रल पर, तो ऑप्शन बी भी गलत हो गया। ऑप्शन सी पर आते हैं, a line integral around a simple close curve C to a double integral over the three dimensional region D bounded by the C. ये फिर से गड़बड़ कर दी इसने। मैंने बोला था ग्रीन थ्योरम में टू से टू होता है, इसने क्या कर दिया, लाइन इंटीग्रल तो सही कह रहा है, यहां तक तो सही कह रहा है, उसके बाद डबल इंटीग्रल कह रहा है over the three D region, ये फिर इसने गल, गलती कर दी। इधर आओ, a line integral around a simple close curve C, यहां देखो, इस यहां तक रुको, यहां से यहां तक देखो, line integral around a simple close curve C, line integral around a simple close curve C, यहां तक ये मिल गई। टू किसके साथ, double integral over the plane region D, double integral over the plane region D का हो या रीजन are का हो, कई बार डी भी लिख देते हैं, कई बार आर भी लिख देते हैं, उससे कोई कंफ्यूजन नहीं होता। बाउंडेड बाय सी, जो कर्व सी के द्वारा बाउंडेड बन के आता है, तो ये अपना ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट जा रहा है। और line integral simple close curve के साथ, और डबल इंटीग्रल जो होगा वो रीजन डी के साथ होगा, और ये रीजन डी इस क्लोज कर्व से ही बाउंडेड होता है। तो कहना कि अपना option D is the right answer, option D की तरफ जाएंगे। यहाँ पे कुछ कमियां रह गई है, पहले डबल इंटीग्रल को सिंपल क्लोज कर्व सी के साथ कर रहा है, है ना, आ, और यहाँ क्या कह रहा है, सरफेस ऑफ कर्ल कह रहा है, कर्ल का कॉन्सेप्ट चलता नहीं है यहाँ पर। यहाँ पे line integral simple close curve C double integral over three D region कह रहा है, ये भी गलत है। तो कहना कि अपना option D is the most correct answer, option D की तरफ जाएंगे।
सोल्व करना है इस लिमिट को, बेहद सिंपल क्वेश्चन है। टू का टू माइनस टू अप्रोच कर रहा है ना, तो माइनस टू की पावर थ्री, फोर का फोर माइनस टू की power two plus eight minus two और प्लस में टेन। हाँ जी, माइनस दो की पावर तीन करेंगे माइनस आठ, माइनस आठ दो नहीं माइनस का सोलह प्लस का या चार चौक सोलह हो जाएगा और माइनस का सोलह प्लस का टेन हो जाएगा, तो ये दोनों तो भैया कट जाएंगे, तो दस माइनस सोलह माइनस का छः। Option B is the right answer, option B is the right answer. उम्मीद है क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। Is the derivability of the function x square possible? क्या एक्स स्क्वायर फंक्शन है उसका डेरिवेबल, डेरिवेटिव पॉसिबल है? हाँ बिल्कुल पॉसिबल है। F dash x equal to two x और सभी रियल नंबर के लिए डिफाइंड भी है। If yes then what is the range? अगर हाँ संभव है तो इसकी रेंज क्या है? सबको बताइए function greater than equal to zero होगा तो इसकी रेंज क्या होगी? Close interval zero comma infinity पर ओपन, जीरो या नेगेटिव वैल्यू तो कभी नहीं आएगी, जीरो जीरो से बड़ी। यस, तो ऑप्शन नंबर सी पर जाएंगे, close interval zero comma infinity open. Yes, option C पर जाएंगे ना। नो तो वाली बात है नहीं, रियल नंबर तो होगा नहीं। क्या इसकी डोमेन, इस, क्या इसकी रेंज रियल नंबर होगी? नहीं, नेगेटिव वैल्यू थोड़ी देगी। इसमें जीरो वन के बीच के अलावा और बाकी चीज़ें भी तो आती हैं। नो वाला भी गलत, ऑप्शन सी राइट है। In sine h, h plus order of higher order terms plus three. देखो इसका मतलब क्या है, हायर ऑर्डर टर्म्स थ्री मतलब तीन ऑर्डर वाली टर्म, ओ का मतलब ऑर्डर दिखा रहा है यहाँ पर। What is the value of order of h की पावर थ्री? देखिए एक बात बताओ, साइन एक्स का एक्सपेंशन बताया था मैंने आपको, यहाँ पर एक्स, यहाँ पर क्या है, एच इस्तेमाल कर रहा है, तो साइन एक्स का एक्सपेंशन क्या होगा? वही जो साइन एक्स का है। साइन में ओड पावर चलती है तो पहले ओड पावर क्या आएगी, वन, तो मतलब अपने पास आएगा पहले वन, एच की power one divided by factorial one plus फिर माइनस आएगा एच की power three divided by three factorial plus h की power five divided by five factorial फिर माइनस एच की power seven divided by seven factorial plus dot dot up to infinity. ये होता है साइन एच का एक्सपेंशन। साइन में ओड पावर चलती है एक तीन पाँच सात, alternate sign plus minus plus minus, जितनी पावर उतने फैक्टोरियल, एक पावर एक फैक्टोरियल, तीन पावर तीन फैक्टोरियल। तो इस क्वेश्चन में देखो क्या जाना चाह रहा है, साइन ऑफ एच क्या जाना चाह रहा है, साइन ऑफ एच। इसको लिख लो पहले क्या है पूरे को, h plus order of h की पावर थ्री, ये लिख दिया पूरा का पूरा। अब दोनों को कंपेयर करेंगे, दोनों को कंपेयर करेंगे, h की पावर वन अपॉन में वन फैक्टोरियल, तो ये दो, इसको नीचे एक लगा लो, क्या फर्क पड़ता है, ये दोनों बराबर। अब इसको कंपेयर करेंगे तीन पावर वाली टर्म के साथ, तो तीन पावर वाली टर्म कहाँ है, यहां पर है, तो h की पावर थ्री का वन अपॉन में थ्री फैक्टोरियल, तो h की पावर थ्री का ऑर्डर ऑफ h की पावर थ्री को अपन कंपेयर करें तो क्या आएगा, माइनस वन अपॉन में थ्री फैक्टोरियल h की पावर थ्री।
भाई इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो अपने पास कितना आ रहा है, minus one upon three factorial, कि minus one upon three factorial कितना, six, minus one by six. Answer ऐसे भी दे सकते हैं और ऐसे भी दे सकते हैं, मतलब इसकी वैल्यू जाना चाह रहा है, इसकी वैल्यू ये है minus one upon three H की पावर थ्री फैक्टोरियल एच की पावर थ्री। ऐसे लिखो थ्री फैक्टोरियल सिक्स तो होता है, तो कौन सा ऑप्शन जाएंगे, पहला ऑप्शन तो गलत, दूसरा भी गलत, तीन ये माइनस आएगा तो ऑप्शन डी राइट है, माइनस आएगा, minus one by three factorial H की पावर थ्री, तो ऑप्शन डी राइट है। आगे बढ़ते हैं। Which one is not related to the limit of function, कह रहा है लिमिट ऑफ फंक्शन के साथ क्या जुड़ा हुआ नहीं है। The constant multiple rule, constant multiple rule लगा सकते हैं, हाँ भाई बिल्कुल लगा सकते हैं। Limit x approach to zero C of f x that's equal to C of limit x approach to zero f x, सिखा रखा ना, यहाँ पर सपोज करो ए ले लेते हैं, एक जनरल केस ले लेते हैं। क्या इस प्रकार से लिमिट कांस्टेंट मल्टीपल लगाकर कर सकते हैं? हाँ, किसी फंक्शन की लिमिट निकाल रहे हैं उसको कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो उसकी लिमिट की वैल्यू आई वो कांस्टेंट से मल्टीप्लाई हो जाती है, तो ये बात तो सही है। पावर रूल लगा सकते हैं, हाँ भाई बिल्कुल लगा सकते हो। Limit x approach to a, ये तो ए ऑप्शन हो गया, सही है। ऑप्शन बी, जैसे अपन लगा दिया एफ एक्स की पावर एन, हाँ तो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं limit x approach to a f x और उस पूरे की पावर एन, तो लिमिट के पावर के केस में भी लिमिट काम करती है। Constant function rule, constant function पर भी लिमिट लगा सकते हैं, है ना, limit x approach to a और यहाँ फंक्शन कांस्टेंट मान लो के है, तो कांस्टेंट की लिमिट क्या होती है, कांस्टेंट ही होती है। कांस्टेंट फंक्शन रूल भी लगा सकते हैं, है ना। कांस्टेंट मल्टीपल रूल, ये मल्टीपल में है, कांस्टेंट की लिमिट कांस्टेंट होती है। पावर रूल लगा सकता है। नन ऑफ these, note पूछ रहा है कि कौन सा लिमिट फंक्शन का रिलेटेड नहीं है, तो भाई तीनों ही ऑप्शन पॉसिबल है। ऑप्शन डी राइट है क्योंकि नन ऑफ these ही ऐसा है, तीनों को तीनों तो काम कर ही रहे हैं, तो ऐसा कोई है ही नहीं, तो option D is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61 की तरफ। Every metric space is blank Khalistan and every Cauchy sequence in a metric space is not. चार ऑप्शन आपके सामने, देखिए जानना चाह रहा है कि यहाँ जो ब्लैंक है, जो खाली स्थान आपको दिख रहे हैं, यहाँ पर क्या आएगा कि every metric space is homomorphism, topological, convergent और टोपोलॉजिकल। और यहां अदर सेकंड ब्लैंक में क्या आएगा, every Cauchy sequence in a metric space is not convergent, homomorphism, topological, convergent. मतलब कि दो ब्लैंक भरने हैं कॉरस्पॉन्डिंग, पहले वाले में यहां से कोई एक आने वाला है और सेकंड वाले में यहां से कोई एक आने वाला है। ये सिंपल बेसिक थ्योरेटिकल रिजल्ट है, बेसिकली एक थ्योरम की स्टेटमेंट है, इनके प्रूफ भी होते हैं। अपन ने तकरीबन सभी स्टेटमेंट्स, थ्योरम की स्टेटमेंट्स को कवर किया हुआ है और ये बेसिक रिजल्ट है। देखिए एक दो चार बातें मैं आपको बताऊंगा, वहां से आपको तुरंत क्लियर हो जाएगा और आपको इनको as a result, as a statement याद रखना है। देखिए सबसे पहले मैट्रिक्स स्पेस की बात करते हैं, फिर काची सीक्वेंस में आएंगे।
और काची सीक्वेंस और मैट्रिक स्पेस, इनमें कुछ कॉन्सेप्ट हैं, कुछ रिजल्ट्स हैं कि काची सीक्वेंस कन्वर्जेंट होता है, convergent sequence metric space Cauchy sequence होता है। ये कुछ बेसिक रिजल्ट्स मैंने आपको बताए हुए हैं और सेम टू सेम क्वेश्चन इससे पहले जो प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन किए उनके अंदर भी कवर किए हुए हैं। तो दो चार रिजल्ट्स है वो आपको मैं बता के चलूंगा। चलो एक काम करते हैं, पहले काची सीक्वेंस के उठा लेते हैं। देखिए दो तीन बातें जो आपको नोट करनी। सबसे पहली बात तो आपको ध्यान रखनी है कि एवरी, एवरी, देखिए जब मैं वर्ड एवरी बोलता हूं ना तो इसका एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है, सारी की सारी स्टेटमेंट ही चेंज हो जाती है। अगर मैंने एवरी बोला तो मतलब वो सभी के लिए बात कर रहा हूं मैं, है ना। एवरी कन्वर्जेंट सीक्वेंस इन, अपन बात कर रहे हैं मैट्रिक्स स्पेस के अंदर, in metric space, in metric space is a Cauchy sequence, is a Cauchy sequence, is a Cauchy sequence. बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, बहुत से पेपर्स में इस्तेमाल हुआ है, इसको याद रखना है। इसमें एक खास बात हो रहा है, but not converse, but not converse. इसका मतलब समझना आपको, बड़ा मजेदार कॉन्सेप्ट है कि एवरी कन्वर्जेंट सीक्वेंस, कि सभी कन्वर्जेंट सीक्वेंस जो होते हैं, सभी कन्वर्जेंट सीक्वेंस जो होते हैं मैट्रिक्स स्पेस के अंदर, वो काची सीक्वेंस होते हैं। अगर कोई सीक्वेंस कन्वर्जेंट है मैट्रिक्स स्पेस में तो वो अपना काची सीक्वेंस होता है। ज-, आ, अगर हम रियल नंबर सिस्टम की बात करें, रियल नंबर्स के ऊपर, तो कन्वर्जेंट सीक्वेंस काची सीक्वेंस होता है, काची सीक्वेंस कन्वर्जेंट होता है, बोथ वे रिवर्सिबल, दोनों तरफ काम करता है। लेकिन बात करें मैट्रिक्स स्पेस की, तो कन्वर्जेंट सीक्वेंस तो काची सीक्वेंस होता है, but every Cauchy sequence need not to be a convergent sequence. मतलब सभी कर-, काची सीक्वेंस कन्वर्जेंट नहीं होंगे, सभी कन्वर्जेंट काची तो होंगे बट नॉट कन्वर्स, मतलब हो भी सकता है नहीं भी हो सकता। जब भी बात नॉट कन्वर्स की आती है तो इसका मतलब ये नहीं होता कि काची सीक्वेंस कन्वर्जेंट नहीं होगा, इसका मतलब है समटाइम्स हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, एग्जैक्टली हम कंफर्म नहीं है। लेकिन अब य-, यहां एवरी कह रहे हैं, अगर मैं ऐसे बोलता हूं every convergent is in metric space, every convergent sequence in metric space in Cauchy, तो मतलब सभी कन्वर्जेंट सीक्वेंस की बात हो रही है। बट नॉट कन्वर्स, इसका मतलब कि every Cauchy sequence is not a convergent sequence, सभी काची सीक्वेंस कन्वर्जेंट नहीं होते। सब, अगर मैं एवरी वर्ड को हटा दूं तो समटाइम्स कुछ एक पर्टिकुलर केस ऐसे भी हो सकते हैं जो काची भी है और कन्वर्जेंट भी है, और जो काची भी है कन्वर्जेंट नहीं भी है। तो नोट कन्वर्स, इस बात को बड़ा इंपॉर्टेंट तवज्जो देनी है आपको, समझना है इस बात को। नोट कन्वर्स का मतलब ये होता है कि every Cauchy is not convert, convergent sequence.
और अगर मैं एवरी वर्ड को हटा दूं तो समटाइम्स वाली बात आ जाएगी, मतलब कुछ एक काची कन्वर्जेंट हो भी सकते हैं, कुछ एक काची कन्वर्जेंट नहीं भी हो सकते हैं। इस बात को मैंने बड़ी गहराई से आपको समय देकर बताया, इस बात को समझना है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन थोड़ा बहुत ही वर्ड चेंज करके आपको कंफ्यूज कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं कि एवरी, जब भी मैं एवरी वर्ड लिख रहा हूं वो सभी के लिए बात कर रहा होता है, ठीक है। तो every metric space, every metric space is a topological space. ये कॉन्सेप्ट हालांकि इसके अंदर काम भी आएगा और आगे फ्यूचर में दूसरे अदर क्वेश्चंस या दूसरे पेपर में भी काम आ सकता है। Every metric space is a topological space, topological space. मैंने आपको मैट्रिक स्पेस का कॉन्सेप्ट पढ़ाया चैप्टर 49 और टोपोलॉजिकल स्पेस भी पढ़ाया है चैप्टर 50 में। दोनों पर कनेक्शन पे क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में देखा गया है। मैट्रिक स्पेस का टोपोलॉजी के साथ, टोपोलॉजी का मैट्रिक स्पेस के साथ कनेक्शन पर क्वेश्चन जरूर आता है। तो every metric space topological space होता है, but not converse, but not converse. इसका मतलब सभी टोपोलॉजिकल स्पेस मैट्रिक नहीं होते। Not converse मतलब सभी नहीं होते, तो इसमें भी कुछ अपवाद आ जाते हैं, एक्सेप्शनल केस आ जाते हैं। कुछ एक टोपोलॉजिकल स्पेस ऐसे भी हो सकते हैं जो मैट्रिक स्पेस हो सकता है, और कुछ एक ऐसे भी होंगे जो नहीं हो सकते। तो एवरी वाली बात रिवर्स में नहीं होती। हाँ, ऐसे होती है कि every metric is topological but not converse, मतलब सभी टोपोलॉजिकल मैट्रिक नहीं होते। Not converse का मतलब ये होता है। समटाइम्स वाली बात है, कुछ एक हो भी सकते हैं, कुछ एक नहीं भी हो सकते, कुछ एक पर्टिकुलर केस ऐसे भी मिल भी जाते हैं। तीसरा रिजल्ट आपको याद रखना है, मैंने आपको इनर वेक्टर स्पेस का कॉन्सेप्ट पढ़ाया लीनियर अलजेब्रा में, फिर मैंने लीनियर अलजेब्रा सेकंड पार्ट में आपको इनर प्रोडक्ट स्पेस पढ़ाया और एक नॉर्मल स्पेस के बारे में पढ़ाया था। तो एक कम, कमाल की बात ये आपको ये रिजल्ट यहां से एक और निकल के आता है, एवरी नॉर्म्ड स्पेस, क्योंकि डिस्टेंस फंक्शन काम करता है यहां पर, every normed space is a metric space. Every normed space, जो नॉर्म्ड स्पेस होते हैं ना वो क्या होता है, मैट्रिक स्पेस होते हैं। क्योंकि जब बात मैट्रिक स्पेस की आ रही है तो मैं आपको तकरीबन सारे रिजल्ट्स बता दूंगा जो काम के। Every normed space is a metric space but not converse, but not converse. Converse नहीं होता, मतलब कि सभी मैट्रिक स्पेस नॉर्म नहीं होते, कुछ एक हो भी सकते हैं, कुछ एक नहीं भी हो सकते, लेकिन सभी नॉर्म स्पेस मैट्रिक स्पेस होंगे। इस बात को थोड़ा समझना, एवरी का मतलब क्या होता है और नोट कन्वर्स का मतलब क्या होता है। नोट कन्वर्स का मतलब सभी नहीं होते, कुछ एक हो सकते हैं, कुछ एक नहीं हो सकते। इस बात को आपको समझना है, है ना। जैसे अपन इलेवन ट्वेल्थ में कंटिन्यूटी डिसकंटिन्यूटी के कॉन्सेप्ट पढ़ते थे कि अगर कोई फंक्शन अपना डिफरेंशिएबल है तो वो कंटिन्यूस तो होगा ही होगा, है ना। डिफरेंशिएबल फंक्शन है तो कंटिन्यूस तो होगा होगा, लेकिन कोई फंक्शन कंटिन्यूस है तो वो जरूरी नहीं है कि डिफरेंशियल भी हो। तो every differentiable function is continuous function but not converse.
है ना। तो कुछ, कुछ एक कंटिन्यूस ऐसे भी होते हैं जो डिफरेंशिएबल नहीं होते और कुछ एक कंटिन्यूस ऐसे भी होते हैं जो डिफरेंशिएबल भी होते हैं। तो इस बात को समझना है, नोट कन्वर्स और एवरी का मतलब को, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं। अब इन पर बेस्ड क्वेश्चन देखिए, every metric space is, every metric space is topological space, है ना। तो ये क्योंकि यहाँ नॉर्म की बात हो नहीं रही वहाँ ऑप्शन के अंदर, है ना। तो every metric space is topological यहाँ भी आ रहा है और यहाँ पर भी आ रहा है। तो ऑप्शन ए होमोमॉर्फिज्म वाली बात तो है नहीं, है ना। कन्वर्जेंट सीक्वेंस के साथ कनेक्ट होता है, तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं जाएगा यहाँ पर। तो and every Cauchy sequence in metric space is not, every Cauchy sequence, convergent तो काची होता है बट एवरी काची, सभी काची नहीं होते, कुछ एक हो सकता है, लेकिन ये तो एवरी की बात कर रहा है ना, एवरी की बात कर रहा है। तो every Cauchy sequence in metric space is not convergent, तो इसका मतलब यहां अपन चले तो ऑप्शन डी राइट होने वाला है, ऑप्शन बी भी गलत। क्यों? देखो टोपोलॉजिकल यहां भी आ रहा है, यहां भी आ रहा है, ठीक है, लेकिन यहां अगर हम एवरी काची सीक्वेंस की बात करें तो यहां होमोमॉर्फिज्म का कोई मतलब नहीं बनता यहां पर, तो कन्वर्जेंट not convergent का मतलब बनेगा यहां पर। तो अपना option D is the most correct answer. तो उम्मीद करता हूँ ये, उम्मीद करता हूँ ये रिजल्ट्स आप इन ऑप्शन के साथ कनेक्ट करना आ रहे होंगे। मैट्रिक्स स्पेस का टोपोलॉजिकल होता है, every Cauchy sequence in metric space is not convergent. हाँ, अगर ये होता every convergent sequence in metric space is a Cauchy sequence, अगर यहाँ काची होता, अगर वो एवरी कन्वर्जेंट के बारे में पूछता तो हम कह देते हैं हाँ काची होता है। उम्मीद करता हूँ ये सारे रिजल्ट्स आप याद रखेंगे और इनका यूज करना भी आप सीखेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, limit x approach to infinity log x upon x. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, कोई बड़ा काम नहीं करना है। Limit x approach to infinity log x divided by x. अब देखिए लॉग इन्फिनिटी कितना होता है, इन्फिनिटी होता है, और अपॉन इन्फिनिटी आएगा तो मतलब इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म आ गई। और मैंने आपको इलेवेंथ क्लास में लिमिट्स का कॉन्सेप्ट पढ़ाया था, चैप्टर नंबर ट्वेंटी या नाइन ट्वेंटी है लिमिट्स कंटिन्यूटी का। तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि भैया जब भी इन्फिनिटी बाई इन्फिनिटी फॉर्म या जीरो बाई जीरो फॉर्म बनती है, आप एल हॉस्पिटल रूल लगा दो। तो यहां पर लगाएंगे तो एल हॉस्पिटल रूल क्या कहता है, डेरिवेटिव कर दो न्यूमरेटर का और डिनोमिनेटर का। तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, वन बाई एक्स, और एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा वन, तो लिमिट तो अपनी वही चल रही है। तो जब एक्स अप्रोच यहाँ तो वन है फिक्स है, तो वन अपॉन इन्फिनिटी कितना हो जाएगा, दैट्स इक्वल टू जीरो। तो कहीं ना अपना जीरो को अप्रोच करेगा ये, तो इसकी जो लिमिट आएगी वो आएगी जीरो, और जीरो पर हमेशा कन्वर्ज होता है, डाइवर्ज नहीं होता। Zero converge, option A is the right, D zero diverge गलत है, है ना, क्योंकि डाइवर्ज जब भी करता है एक इनफाइनाइट क्वांटिटी को करता है, कोई फिक्स फाइनाइट क्वांटिटी को नहीं करता है। जीरो एक फाइनाइट क्वांटिटी है, तो जीरो डाइवर्ज कभी मत करना, जीरो इन्फिनिटी तो आ ही नहीं रहा, तो option A is the right answer, है ना।
नेक्स्ट देखो, F a close interval a to b to R, ये अपना डोमेन है, ये codomain is bounded and P and Q are partition of close interval a b. Then मैंने आपको चैप्टर नंबर थर्टी नाइन पढ़ाया है, रियल एनालिसिस सेकंड, उसमें मैंने आपको रिमान स्टेल्जेस का कॉन्सेप्ट पढ़ाया है। तो रिमान स्टेल्जेस का एक स्पेशल पर्टिकुलर केस है रिमान इंटीग्रल। रिमान स्टेल्जेस में दो फंक्शन होते हैं एफ और जी, और रिमान इंटीग्रल में एक ही फंक्शन एफ पर काम करता है। तो उन पर रिजल्ट्स हैं, पार्टीशन का कॉन्सेप्ट है। ये क्या है, एल एफ पी क्या है और ये एल एफ क्यू, ऐसे क्वेश्चन इससे पहले जो प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन किए हैं वहां पर भी आए हुए हैं। इनको बोलते हैं lower Riemann sum, upper Riemann sum. L बोले तो lower Riemann sum of the function f under the partition P, ये क्या है, lower Riemann sum of the function f under the partition Q. अब देखिए पूछना चाह रहा है कि कौन सी बात सही है, तो एक बात तो आपको समझ के रखनी है कि जब एल एफ पी और एल एफ क्यू की बात आ रही है और पी और क्यू दो पार्टीशन है, अब यहां पर देखो एक पार्टीशन क्यू है और एक पार्टीशन पी है, इन दोनों में कनेक्शन नहीं बताया। कनेक्शन से मतलब क्या होता है कि पी और क्यू आपस में एक दूसरे का रिफाइनमेंट है या नहीं है। तो मैं आपको थोड़ा बेसिक बताऊंगा, फिर इस क्वेश्चन का मैं ऑप्शन की तरफ जाऊंगा। तो कुछ बेसिक बातें आपको मैं बता के चलूंगा। सबसे पहली बात आपको ध्यान रखनी है, जब भी कोई फंक्शन अपने को दिया हुआ है किसी क्लोज इंटरवल ए बी में डिफाइंड है, सुन लीजिए बात ध्यान से, जब भी कोई अपने पास फंक्शन दिया हुआ है किसी क्लोज इंटरवल ए बी पर डिफाइंड है और उसके पास कोई पार्टीशन पी हो जाए, उसके पास कोई पार्टीशन पी हो, तो जब भी एक सिंगल पार्टीशन पी की बात होती है तो अपने पास लोअर रिमान सम जो होता है L F P always less than equal to upper Riemann sum. Lower Riemann sum हमेशा, लोअर रिमान सम एक क्वांटिटी होती है, एक वैल्यू होती है। तो जब भी कोई फंक्शन किसी क्लोज इंटरवल पर डिफाइंड है और पी उसकी कोई पार्टीशन है, पार्टीशन क्या होती है ये सब मैंने आपको डिटेल में पढ़ा रखा है, तो हमेशा लोअर रिमान सम हमेशा छोटा ही होगा अपर रिमान सम से, चाहे पार्टीशन पी हो, क्यू हो, आर हो, कुछ भी हो। करेक्ट बात। एक बात तो आपको ये याद रखनी है मेरे दोस्त। अब मैं बात करता हूं दो पार्टीशन लेकर, उनमें कनेक्शन को बताऊंगा। हालांकि यहां पर पी और क्यू के बारे में कोई कनेक्शन नहीं दिया हुआ है, तो कुछ ऑप्शन तो देखते ही बाहर एलिमिनेट हो जाएंगे, बाहर कर देंगे, कांटा लगा देंगे उनको, लेकिन पहले तो मैं थोड़ा समझाता हूं। मान लीजिए एक पार्टीशन और आपके पास क्यू, तो एक कॉन्सेप्ट होता है रिफाइनमेंट का। क्या? रिफाइनमेंट। अगर इस क्वेश्चन की स्टेटमेंट में रिफाइनमेंट का जिक्र होता तो क्वेश्चन ही बदल जाता और आंसर देने का तरीका ही बदल जाता। तो मैं ये वाला तरीका भी बता रहा हूँ, साथ में ये रिफाइनमेंट का कॉन्सेप्ट भी सिखा रहा हूँ आपको। इन फ्यूचर कभी रिफाइनमेंट यूज करना आ जाए तो आप उसका आंसर तुरंत देंगे। रिफाइनमेंट क्या होता है? सपोज करो हमारे पास दो पार्टीशन है, एक पी है और एक क्यू है। पी पार्टीशन को मैं कुछ इस प्रकार से लिख लेता हूं, एक इसमें एलिमेंट्स ए है, एक एक्स नोट है और एक बी है। पॉइंट कहते हैं इनको, ए एक्स नोट बी।
ये एक पार्टीशन है। पार्टीशन का मतलब होता है इसके दो एंड पॉइंट तो आएंगे, इसके बीच के और एलिमेंट्स भी आते हैं और पॉइंट्स भी आते हैं। तो एक पी पार्टीशन मैंने ले ली, एक पार्टीशन मैं क्यू ले लेता हूं, ए, एक्स नॉट, एक्स वन और बी। ध्यान से देखिए, पी पार्टीशन के सारे के सारे पॉइंट्स क्यू पार्टीशन के अंदर आते हैं। तो इसका मतलब यह है कि जो पी पार्टीशन है और क्यू पार्टीशन दोनों को ऑब्जर्व करें तो इसका मतलब यह निकलता है कि क्यू पार्टीशन रिफाइनमेंट है पी का। जी हाँ, यहां पर क्या है, Q, Q is refinement of P. ये बात को समझो, रिफाइनमेंट का मतलब होता है, अगर हम कह रहे हैं क्यू रिफाइनमेंट है पी का, तो इसका मतलब यह है पी के सारे के सारे पॉइंट्स क्यू के अंदर आएंगे और एक ऐसा पॉइंट जरूर होगा क्यू के अंदर जो पी के अंदर नहीं है। एक एटलीस्ट वन पॉइंट मोर होगा, मोर देन वन पॉइंट। इससे कहीं ना कहीं एक पॉइंट ज्यादा मिलेगा, एटलीस्ट वन, एक या दो से ज्यादा, अपन X one, X two, X three भी ले सकते हैं, एटलीस्ट वन पॉइंट ज्यादा होगा। तो ये होता है रिफाइनमेंट का कॉन्सेप्ट। तो यहां पर क्यों रिफाइनमेंट है पी का, क्योंकि पी के सारे एलिमेंट क्यों, मतलब एक तरीके से समझ लो पी, पी जो है वो सबसेट है क्यू का, है ना। और यहां पर इक्वलिटी नहीं होती है, अगर इक्वलिटी हो जाएगी दोनों बराबर ही हो जाएंगे फिर। तो क्यू रिफाइनमेंट कह रहे हैं पी का, तो क्यू के अंदर पी से एटलीस्ट वन एलिमेंट ज्यादा होना चाहिए। अब देखिए, एक तो ये रिजल्ट आपको ध्यान रखना है, हमेशा L F P less than equal to U F P होगा, चाहे यहां पर पी आए यहां पर क्यू आए, कुछ भी आ जाए, हमेशा बराबर होगा। अब दो इंपॉर्टेंट बात जो मैं यहां आपको बताने वाला हूं, मैं इधर भी आऊंगा, पहले इधर आता हूं। जब भी क्यू रिफाइनमेंट पी की बात आए तो दो केस बनेंगे, एक लोअर के केस में, एक अपर के केस में। तो lower Riemann sum of the function f under the partition P, correct, is less than equal to lower Riemann sum of the function f under the partition Q. एक ये रिजल्ट समझाऊंगा, पहले लिख देता हूं। एक होता है, एक होता है अपना यू के अंदर U F P is greater than equal to U of F Q. ये रिजल्ट आपको याद रखना है, सुनिए ध्यान से। जब भी रिफाइनमेंट का कॉन्सेप्ट हो तभी ये रिजल्ट लगेंगे। क्यू रिफाइनमेंट ऑफ पी कह रहा है, मतलब क्यू बड़ा है पी छोटा है। तो इसमें कैसे याद रखना है ट्रिक को, लोअर के केस में जो बड़ा है उधर आएगा, लेस देन इक्वल टू, मतलब this quantity less than equal to this. जहां रिफाइनमेंट है उधर लेस देन इक्वल टू, उधर ये साइन आएगा इनइक्वलिटी का। और अपर में उल्टा हो जाता है, क्यू बड़ा है लेकिन फिर भी पी की तरफ साइन आएगा, U F P greater than equal to U F Q. तो जब रिफाइनमेंट का कॉन्सेप्ट होता है क्यू रिफाइनमेंट ऑफ पी, तो L F P less than equal to L F Q, मतलब लोअर के केस में लेस देन इक्वल टू आएगा, लोअर के केस में क्यू की तरफ साइन आएगा जो बड़ा है उधर।
और अपर के केस में उल्टा हो जाएगा, जो छोटा है, पी छोटा है, क्यू बड़ा, तो छोटे की तरफ साइन आएगा। इस तरीके से याद रखो। क्लियर हो रही बात है? अब इधर आ जाओ, मैंने एक बताया कि लोअर और अपर का जब भी कंपैरिजन, देखो बात को ध्यान से सुनना, एक बात नोटिस करिए आपने क्या, कि यहां एल है तो यहां एल ही है, इस रिजल्ट में एक खास बात है, यहां पर यू है तो यहां पर यू ही है, मतलब एल का एल से कंपैरिजन हो रहा है, यू का यू से। जब रिफाइनमेंट का कॉन्सेप्ट है तो एल के केस में क्यू जो बड़ा है, रिफाइनमेंट है, उसकी तरफ इक्वलिटी आएगी, मतलब L F P less than equal to L F Q. और अपर के केस में जो छोटा है, पी छोटा है, तो पी की तरफ इक्वलिटी आएगी, मतलब L F P greater than equal to L F F Q. इधर आते हैं, इधर देखो ध्यान से, यहां पर क्या कहानी चल रही है, एल है तो यू है, तो जब भी एल और यू का कंपैरिजन हो, लोअर और अपर का कंपैरिजन हो, हमेशा अपर की तरफ ही बड़ा रखना है अपने को इक्वलिटी, मतलब कि L F P less than equal to U F P. एक और बात ध्यान रखिए, L F Q less than equal to U F Q. कहने का मतलब जब बात लोअर और अपर रिमान सम की होगी तो चाहे पार्टीशन पी हो चाहे क्यू हो, हमेशा लोअर छोटा ही होगा अपर से, हमेशा छोटा हो। अच्छा जी, अब आप कहोगे सर जी एक बात बताओ, जब मैं यहां पर पी की जगह क्यू ले लूं और यहां पर एफ, यहां पर क्यू रखूं, मतलब यहां पर देखो पी से पी था, क्यू से क्यू था, लेकिन अगर मैं पार्टीशन चेंज कर दूं, यहां पी कर दूं और क्यू कर दूं, क्यू रिफाइनमेंट है, क्यू बड़ा है, तब क्या होगा, तब भी लेस देन इक्वल टू ही आएगा। कहने का मतलब लोअर रीमान सम हमेशा छोटा ही होगा, चाहे पी हो या क्यू हो, चाहे रिफाइनमेंट पी हो या रिफाइनमेंट क्यू हो। अच्छा एक बात और, अगर मैं ऐसे कर दूं, कैसे, ऐसे L F Q less than equal to L F P, तब भी लोअर छोटा ही होगा। कहने का मतलब यह है कि जब लोअर और अपर का कंपैरिजन होगा तो लोअर हमेशा छोटा ही होगा, यहां पार्टीशन नहीं देखते, फिर पी है तो पी है, क्यू है तो क्यू है, यहां पी से क्यू है या क्यू से पी है, लोअर हमेशा छोटा ही होगा। लेकिन जब बात इधर रिफाइनमेंट की आती है, लोअर का लोअर से करते हैं, अपर का अपर से करते हैं, तो जो रिफाइनमेंट है क्यू बड़ा है तो बड़े की तरफ लेस देन इक्वल टू आएगा, L F P less than equal to L F Q, और अपर में उल्टा हो जाता है, छोटे की तरफ आएगा। तो ये चीजें आपको नोट करके चलनी है, आपके बहुत काम आने वाली है। हुँ? उम्मीद करता हूं ये चीजें आपको याद रहेंगी। अब देखिए इस क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन में आते हैं, क्या कह रहा है, पार्टीशन पी है तो L F P less than equal to L F Q. अब देखिए अब यहां पर क्यू और पी का सिर्फ सिंपली पार्टीशन बता रखी है, रिफाइनमेंट के बारे में आपने को कुछ बताया नहीं, तो अपन कैसे समझ ले कि क्यू रिफाइनमेंट है या कैसे समझ ले पी रिफाइनमेंट है, कोई कंक्लूजन नहीं निकल रहा, तुक्के मारने वाली बात है, मतलब कोई स्पेसिफिक बात नहीं है पी और क्यू के अंदर, कुछ कहा नहीं जा रहा। तो अपन यहां पर एल एफ पी और एल एफ क्यू के बारे में डिसीजन नहीं ले पाएंगे कि आबादी सही है कि नहीं है, मतलब सुटेबल करेक्ट आंसर नहीं है। इसी प्रकार यहां पर अपन डिसीजन नहीं ले पाएंगे।
इधर आ जाओ, L F P less than equal to L F Q, ये बात सही है क्योंकि लोअर हमेशा छोटा ही होता है अपर से, चाहे पार्टीशन पी हो या क्यू हो। इधर वाला रिजल्ट देखो, ये वाला, ये वाला रिजल्ट काम करेगा। इन दोनों के बारे में अपन डिसीजन नहीं ले पाएंगे ए और बी के बारे में, क्यों? अपने को पी और क्यू का कनेक्शन नहीं पता रखा, तो अपन ऑप्शन सी की तरफ जाएंगे। Option C is the most correct answer. ये रिजल्ट नोट कर लेना, बहुत काम आएंगे, बहुत बढ़िया तरीके से जैसे मैंने कोर्स के अंदर क्लास में एक्सप्लेन किया है उससे कहीं ज़्यादा मैंने यहाँ पर अच्छे तरीके से आपको बता दिया। The series summation x minus five to the power n upon n square has radius r is equal to one around its base. Base को सेंटर, ये बेस पॉइंट को बोलते हैं सेंटर। बेस पॉइंट क्या है? Centre. A is equal to five, तो ये बेस पॉइंट है अपने को क्या दिया हुआ अपने को? बेस पॉइंट। और इसको जो इंटरवल बनता है, सर्कल कन्वर्जेंस बनता है, उसको बोलते हैं सेंटर भी बोलते हैं इसको, इसको सेंटर भी बोलते हैं। और रेडियस अपने को दे रखी है r is equal to one. तो क्या जानना चाह रहा है, what is the interval of convergence? तो इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस का सिंपल बेसिक फॉर्मूला होता है ए माइनस आर ऊपर interval a minus r a plus r. बस वैल्यू पुट कर दो, तुरंत आंसर आपके सामने। कैसे? एक वैल्यू कितनी है? Five, five minus one comma five plus one. Open interval में चलता ही, यहाँ से तो जाएगा फोर, यहाँ से आ जाएगा सिक्स। ये लीजिए, बिल्कुल बेसिक सा पॉइंट है, है ना। ये रेडियस होता है अपना। तो कहाँ जाएंगे? ऑप्शन डी पर जाएंगे, फोर टू सिक्स, है ना। ऑप्शन डी पर जाएंगे, फोर टू सिक्स। आगे बढ़ते हैं। Suppose that f, f is function close interval a to b to r, it bounded and p is a partition close interval a b and q is refinement of p। अरे भैया वाह, पीछे रिजल्ट बताया, काम आएगा। देखो, q is refinement of p, then which one is true? Statement one is statement two. आप सुन लीजिए, काम की बात आ गई है। F a function is close interval a b से डिफाइंड है, p और q दो पार्टीशन है, और Q refinement है P का। Q क्या है? रिफाइनमेंट है P का, कुछ इस प्रकार से है। Q बड़ा है इस केस में, और इक्वल वाली बात नहीं होती यहाँ पर, ध्यान रखना, है ना। यहाँ पर दोनों इक्वल नहीं होते, मतलब ए एटलीस्ट मतलब लिमिट मोर देन होता है P के अंदर, Q के अंदर। Then which one is true? अब देखिए यहां से U का U का कंपैरिजन हो रहा है, तो मैंने बोला था अपर के केस में जब चलते हैं तो जो छोटा होता है उधर की तरफ साइन आता है, तो P छोटा है, Q बड़ा है, Q refinement है, तो रिफाइनमेंट वाला बड़ा होगा, तो मतलब कि P की तरफ साइन आएगा। ये बात बिल्कुल ठीक है। मतलब कि ये वाला केस मैंने आपको रिजल्ट बताया थे, L F P less than equal to less than equal to L of L of P F, L of F, P पे नहीं, एफ पे काम चल रहा है, एल ऑफ एफ क्यू। मैंने बताया था अगर क्यू रिफाइनमेंट है और लोअर की बात हो रही है, लोअर रीमान सम तो लेस देन इक्वल टू मतलब क्यू की तरफ आएगा, और अपर के केस में उल्टा हो जाता है, यहां पर ग्रेटर देन इक्वल टू आ जाएगा।
पी छोटा है पी की तरफ आएगा, तो देखिए पी छोटा है तो पी की तरफ आ रहा है, सही है। यहां पर देखो L F P less than equal to L F Q, तो क्यू बड़ा है तो बड़े की तरफ आ रहा है, ये वाली बात। तो जो पीछे पिछले क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट बताया था वो यहाँ काम आ रहा है कि नहीं आ रहा है, और इससे पहले प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन के उसके अंदर भी इस्तेमाल हुआ है, टीजीटी वाले में भी पीजीटी वाले में भी। तो बहुत स्टेटमेंट दोनों के दोनों ट्रू है भाई, दोनों स्टेटमेंट फॉल्स नहीं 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 नहीं, एक नहीं, बहुत स्टेटमेंट आर ट्रू। तो option D is the right answer. उम्मीद करता हूँ क्लियर हो रहा होगा। ये वाली बात ध्यान रखनी है, क्यू रिफाइनमेंट पी का मतलब पी के सारे एलिमेंट क्यू में, और एटलीस्ट वन एलिमेंट ऐसा जरूर होगा पी के क्यू के अंदर जो पी से पी के अंदर नहीं होगा। Every metric space is congruent topological continuous normed. अभी थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था अपन ने, अपन ने थोड़ी देर पहले रिजल्ट बताए थे, शायद पीछे क्वेश्चन 61 गया था। कॉन्ग्रेंट का तो मतलब ही नहीं है, कॉन्ग्रेंट के अंदर तो अपने पास दो मैट्रिक डिफाइंड होते हैं, वहां पर अपन चेक करते हैं। अगर बात करें every metric space is topological, yes ये रिजल्ट है, मैंने कहा था, but not converse. Every topological metric नहीं होते। कंटिन्यूअस का तो वहां पर कोई सीक्वेंस या फंक्शन डिफाइंड होगा। नॉर्म्ड की बात भी नहीं होती क्योंकि एवरी मैट्रिक स्पेस नॉर्म्ड नहीं होते, जबकि every normed space is metric space होता है, है ना। Every normed space is metric space, but every metric space is every word लिख दिया ना, तो सभी नहीं होते, तो ये बात सभी के लिए हो रही है। तो एवरी मैट्रिक तो टोपोलॉजिकल तो होते हैं, ऑप्शन बी पीछे गया है ना ये कॉन्सेप्ट ये, तो नॉर्मल वाला कॉन्सेप्ट भी पीछे आपको बता के लाया हूं। नेक्स्ट देखो, which function is not the Riemann integrable. Riemann integrable कौन सा नहीं हो सकता, ये जाना जाना चाह रहा है। देखिए बाउंडेड के साथ अगर कोई फंक्शन मोनोटोनिक भी हो जाए, बाउंडेड के साथ कोई फंक्शन अगर मोनोटोनिक भी हो जाए तो वो रीमान इंटीग्रेबल हो जाता है। डिसकंटिन्यूटी के मतलब क्या होता है, डिसकंटिन्यूटी मतलब क्या होता है, कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं जो किसी इंटरवल पर डिफाइंड होते हैं, उनके पास finite number of discontinuous point होते हैं, finite number of discontinuous point होते हैं, तो भी वो रीमान इंटीग्रल हो जाता है। ये थ्योरम्स होती हैं सारी की सारी। कंटिन्यूअस फंक्शन तो रीमान इंटीग्रल होता ही है। तो इन केस के अंदर जाना चाह रहा है कि कौन सा ऐसा जो रीमान इंटीग्रेबल नहीं होगा, तो भैया अनबाउंडेड कभी भी रीमान इंटीग्रल नहीं होता। तो option D is the right answer. In case में बाउंडेड में डिसकंटिन्यूअस में इनमें पॉसिबिलिटी है under certain circumstances, under certain conditions कि ये सब अपने को एक रीमान इंटीग्रल फंक्शन दे सकते हैं, लेकिन अनबाउंडेड है तो कभी वो रीमान इंटीग्रल होगा ही नहीं मेरे दोस्त। Option D is the right answer. आगे बढ़ते हैं, limit x epsilon approach to zero plus, right hand limit की बात कर रहा है, मतलब जीरो से अपने को वन तक जाना है, देखो ये कह रहा, और इसका इंटीग्रल फाइंड आउट करना बहुत सिंपल है। इंटीग्रल जीरो से वन चलेंगे भाई, एप्सिलॉन की बात करिए, जीरो प्लस कर रहा है, जीरो के राइट में जाएंगे तो कहां तक जाएंगे, वन तक जाएंगे, इसने बता दिया।
वन अपॉन में twice of under root x d x. चलिए जी सॉल्यूशन कीजिए। वन अपॉन टू तो कांस्टेंट है, इंटीग्रेशन जीरो से वन इसको ऊपर ले आओ, एक्स की power minus half d x. तो पहले क्या करेंगे, पावर में एक बढ़ा देंगे तो एक बढ़ाएंगे तो one by one minus one by two में एक जोड़ेंगे तो प्लस वन बाई टू हो जाएगा, और वन बाई टू से कर देंगे डिवाइड, और अपने पास लिमिट आ जाएगी, कहाँ से कहाँ तक आ जाएगी दोस्त, लिमिट आ जाएगी अपने पास जीरो से वन, तो ये वन बाई टू से वन बाई टू कट जाएगा। तो अपर लिमिट पे कितना आएगा वन, और लोअर लिमिट पे कितना आएगा जीरो, तो मतलब अपना आंसर आ जाएगा दोस्त वन। तो अपन किधर जाएंगे दोस्त, option number A is the right answer, option A is the right answer, one इसका आंसर आएगा, है ना। उम्मीद करता हूं क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं। The intersection of finitely many open set is open. जब भी इंटरसेक्शन की बात आए, फाइनाइटली मैनी ओपन की बात आए, तो ओपन का इंटरसेक्शन भैया ओपन ही होगा, ऐसा नहीं है कि ओपन का क्लोज हो जाएगा। और union of finitely many close set is close, close set का यूनियन करेंगे तो वो क्लोज ही आएगा मेरे दोस्त, है ना। तो ओपन क्लोज कहां पर आ रहा है, close close open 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 close, option C is the right answer, option C is the right answer. तो इसमें ट्रिक भी है याद रखने की, ऐसा क्वेश्चन एग्जैक्टली ऐसा क्वेश्चन पीछे जो प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन के उसके अंदर भी आया। मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी, मैंने आपको बताया था जब भी यूनियन की बात हो और अपने पास ओपन सेट का जिक्र हो, किसका बात, किसका जिक्र हो दोस्त, ओपन सेट्स का, ओपन सेट्स is, तो जब भी यूनियन की बात होगी ना दोस्त, तो अपने पास और यूनियन और ओपन का कनेक्शन बनता है, तो यूनियन में आर्बिट्रेरी आता है मेरे दोस्त, arbitrary, A R A R B I T R A R Y, arbitrary. और जब बात हो इंटरसेक्शन की, तो जब बात हो इंटरसेक्शन की ओपन सेट्स के साथ, तो जब बात हो इंटरसेक्शन की, तो इंटरसेक्शन और ओपन का कनेक्शन जब भी बनता है तो फाइनाइट आएगा। तो union of arbitrary collection of, collection मतलब सबका जो कलेक्शन लेंगे, तो union of arbitrary collection of open set is open, याद रखना है इसको, काफी बार बताया रिजल्ट मैंने। Intersection of finite collection of open set is open, मतलब कि ओपन का ओपन ही बनेगा, चाहे आर्बिट्रेरी यूनियन करो या इंटरसेक्शन करो। तो दो रिजल्ट तो ये है मेरे दोस्त, इसके अलावा दो और चलते हैं, क्लोज के अंदर भी चलते हैं। देखो कैसे इसका उल्टा हो जाएगा, यूनियन का जिक्र हो और बात हो क्लोज सेट की, यूनियन का जिक्र हो और बात हो क्लोज सेट की इज, और इंटरसेक्शन का जिक्र हो, ये सब ट्रिक ही है, या ट्रिक्स बता रहा हूं याद रखने की। इंटरसेक्शन का जिक्र हो और क्लोज सेट की बात हो क्लोज सेट्स, तो यूनियन ऑफ क्लोज सेट्स किसका यूनियन? उल्टा करना है ओपन के केस का। यूनियन में ओपन के साथ आर्बिट्रेरी आता है, लेकिन इंटर इसमें क्लोज में उल्टा हो जाएगा। यूनियन में क्लोज के साथ फाइनाइट आ जाएगा, मतलब ये दोनों जगह बदल लेंगे अपनी, और यहां आ जाएगा आर्बिट्रेरी। ये छोटे छोटे पॉइंट्स बहुत कंफ्यूज करते हैं, मैंने आपको ट्रिक से बताया, आप याद रखोगे तो लंबे समय तक याद रहेगा। यूनियन ओपन है तो आर्बिट्रेरी आएगा, इंटरसेक्शन ओपन है तो फाइनाइट, यूनियन क्लोज है तो फाइनाइट, इंटरसेक्शन क्लोज है तो आर्बिट्रेरी। अच्छा जी, एक बात और, union of finite close set, union of finite collection of close set is close. Close का भैया क्लोज ही बनेगा, ओपन नहीं बनेगा। क्लोज का क्लोज ही बनेगा, ओपन नहीं बनेगा। तो ये चीजें आपको याद रहेंगी। अब देखिए यहां पर इंटरसेक्शन ऑफ फाइनाइटली आ रहा है ना, ओपन का, intersection of finitely open set is open, union of finitely many close set, union of finitely many close set is close. तो ओपन क्लोज। तो मैंने इस क्वेश्चन का आंसर भी दिया, साथ के साथ तीन चार बातें एक्स्ट्रा बताई है। कई बार ये ट्रू फॉल्स में भी आ जाते हैं कि ये लाइन ट्रू है, जैसे मान लीजिए यहां पर कर दिया फाइनाइट और यहां कर दिया आर्बिट्रेरी और लिख दिया, कह रहा है कि ट्रू और फॉल्स, तो गलत हो जाएंगे, फिर ये उल्टा काम हो जाएगा। इस फॉर्म में होना चाहिए, है ना। नेक्स्ट देखो, एफ एन सीक्वेंस, ये सीक्वेंस को दिखा रहा है, sequence F n converges to uniformly to F S, then F n converges to F on S. क्या होगा, क्या होगा? अरे भैया जब कोई सीक्वेंस यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होता है तो वो पॉइंट वाइज तो होता ही होता है। यहां पर देखिए option D is the right answer. Every uniformly convergent sequence is a point wise convergent but not converge. कोई पॉइंट वाइज है तो जरूरी नहीं है कि वो यूनिफॉर्मली भी हो, हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो अगर यहां पर ऑप्शन जाए इंटीजर इनकॉन्स्टेंट ये तो आएगा नहीं, option D is the right answer, point wise convergent होगा। इसको सोल्व करना है, क्या से करेंगे? अरे भैया वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग एक्स, और लिमिट क्या अपने पास वन टू एक्स जाना है, है ना, लिमिट कहाँ है वन टू एक्स जाना है, वो लिख रखी साइड में। तो लॉग एक्स, सॉरी मैंने यहाँ गलत लिख दिया, यहाँ पर टी आएगा क्योंकि अपन विद रिस्पेक्ट टू टी कर रहे हैं ना, तो यहाँ पर टी आएगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, log of x minus log of one, तो log of x, log one कितना होता है जीरो, तो अपने पास आंसर कितना आएगा मेरे दोस्त, log x is the right answer, है ना, लॉग एक्स आएगा अपना। तो अपना option D is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। The convergent, the convergence of the series, इस सीरीज का कन्वर्जेंस, रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस जाना चाह रहा है। कन्वर्जेंस से मतलब यहां पर क्या है, रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस। तो अपन ने को सीधा ए एन से मतलब है, अपन ने इसके शॉर्टकट सीखे हुए। ए एन क्या है, अरे भैया एक्स की पावर एन का जो मल्टीपल है वो क्या है, वन अपॉन एन फैक्टोरियल। ये कॉम्प्लेक्स एनालिसिस वाले चैप्टर में पढ़ाया था। अगर मैं ये क्वेश्चन ऐसे आता, Z to the power n upon n factorial, तो भी पावर सीरीज के कॉन्सेप्ट में ऐसा ही रिजल्ट निकलता। तो यहाँ पर भी ए एन ये है और यहाँ पर भी ए एन ये है, यहाँ पर बस एक्स की फॉर्म में आ रहा है, रियल नंबर सिस्टम में चल रहा है, ये कॉम्प्लेक्स में चल रहा होता है, तो चीजें एग्जैक्टली उसी पैटर्न पर होगी। तो ए एन निकाल लिया, इसका मल्टीपल देखते हैं कौन है, वन अपॉन एन फैक्टोरियल। इसका मल्टीपल कौन है, वन अपॉन एन फैक्टोरियल। तो ये तो ए एन आ गया, तो ए एन प्लस वन क्या आएगा अपना, one upon n plus one factorial. अब आपके दिमाग में चल रहा होगा सर जी ए एन तो ठीक है, ए एन प्लस वन क्यों निकाला? अरे भैया रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस का फॉर्मूला होता है ना, one upon r that's equal to limit n approach to infinity mod of a n plus one divided by a n, that's it. एक फॉर्मूला और भी होता है, one upon r that's equal to limit n approach to infinity mod of a n to the power one by n. ये फॉर्मूला कब लगाते हैं, जब अपना ए एन कुछ पावर की फॉर्मेट में हो, इसकी पावर वन अपॉन एन आ जाए, वन अपॉन टू एन आ जाए, इस प्रकार से। लेकिन अभी तो पावर वाला है नहीं, सिंपल है, तो ऐसा लगाएंगे। तो वन अपॉन में r that's equal to limit n approach to infinity, अपने पास पहले ए एन प्लस वन की वैल्यू पुट करेंगे तो one upon n plus one factorial, और इसके नीचे ए एन आएगा तो वो पलट जाएगा, तो ऊपर चला जाएगा एन फैक्टोरियल। अब ये नेचुरल नंबर्स पे काम होता है, तो यहाँ पर मोड की ये तो पॉजिटिव वे में आएगा, तो अपन हटा देंगे इनको, मोड को हटा देंगे, limit n approach to infinity, ऊपर एन फैक्टोरियल और नीचे एन प्लस वन फैक्टोरियल क्या लिखेंगे, n plus one into n factorial, है ना, n plus one into n factorial, इतना ही रख लेना बहुत है भैया, ये दोनों कट जाएंगे। तो limit n approach to infinity one upon n plus one, तो एन अप्रोच करेगा इन्फिनिटी को, तो वन अपॉन इन्फिनिटी कितना हो जाएगा, जीरो। तो वन अपॉन आर कितना आ गया, one upon r is equal to zero, तो this implies r is equal to one upon zero that's equal to infinity. तो रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस कितना आ जाएगा, माइनस इन्फिनिटी, है ना। तो कहीं ना कहीं इसका अगर इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस पूछे तो इसका इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस यहाँ से ये निकल जाएगा, है ना, तो क्योंकि यहाँ पर सेंटर तो जीरो आ गया ना, है ना, सेंटर ही क्या है यहाँ पर जीरो है, क्योंकि ये इस फॉर्मेट में ये x minus x naught to the power n, और एक्स नोट की वैल्यू कितनी है यहाँ पर दोस्त, जीरो है, तो सेंटर तो जीरो हो गया, है ना। अभी पीछे भी a minus r a plus r का फॉर्मूला होता है, तो आर तो यहाँ पर इन्फिनिटी है, सिंपल सी बात है, ये आएगा अपना, तो अपना इंटरवल तो ये आएगा और रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस इन्फिनिटी आएगा, तो option A is the right answer. आगे बढ़ते हैं। Which one of the following has topological property, कौन सा ऐसा जिसके पास टोपोलॉजिकल प्रॉपर्टी होती है? पाथ कॉम्पैक्टनेस नहीं भैया, नियर कनेक्टेडनेस को मतलब ही नहीं है, near compactness, path connectedness exactly same to same question इससे पहले और प्रीवियस पेपर सॉल्यूशन किए उनके अंदर भी आया हुआ है। देखिए पाथ टोपोलॉजिकल प्रॉपर्टी पाथ कनेक्टेडनेस के पास ही होती है, क्योंकि यहाँ पर कहीं ना कहीं डिस्टेंस काम कर जाता है, वो ही टोपोलॉजिकल स्पेस में काम आता है। ये इसका मतलब ये होता है कोई भी दो पॉइंट अगर हम लेते हैं गिवन सेट से तो उनके बीच में एक पाथ बनता है जो स्टार्टिंग और एंड को कनेक्ट करता है, एक पाथ बनाता है स्टार्टिंग और एंड से। ये इसका बेसिक थ्योरी होती है। आपको मैं थोड़ा मैथमेटिकली बताना चाहूँ, मान लीजिए अपने पास एक फंक्शन डिफाइन हो रहा है इस प्रकार से, क्लोज इंटरवल जीरो वन से एक्स की तरफ, और अपन कोई दो पॉइंट ले लेते हैं, एक पॉइंट ए ले लेता हूँ, एक पॉइंट बी ले लेता हूँ एक्स के साथ, है ना। तो अपने यहाँ पर एफ ऑफ जीरो की वैल्यू क्या आएगी मेरे दोस्त, ए आएगी, इस पॉइंट पर ए आएगी कहीं ना कहीं, और एफ ऑफ वन की वैल्यू कहीं ना कहीं बी आएगी। तो यहाँ से एक पाथ कनेक्ट होता है ए टू बी, है ना, यहाँ से पाथ कनेक्ट होता है जीरो से वन के लिए, और वो कहीं ना कहीं ए से बी तक जाता है, तो उसको अपन कहते हैं पाथ कनेक्टेडनेस। इसको एक नाम और भी देते हैं, आर्क वाइज कनेक्टेडनेस, याद रखिए कहीं ना कहीं काम आ सकता है, एक नाम और होता है इसका, arc wise connectedness, arc wise connectedness, दो नाम है इसके, पाथ वाइज कनेक्टेडनेस या आप सिंपली आर्क वाइज कनेक्टेडनेस भी इसको बोल सकते हैं, आर्क वाइज कनेक्टेडनेस, दो नाम इसके। टोपोलॉजिकल स्पेस का मतलब कहाँ से होता है, पाथ कनेक्टेडनेस से होता है। The function f j x, x to the power j, j greater equal to zero, defined in finite series, then nth partial sum. देखिए सीरीज का कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट बिहेवियर उसके पार्शियल सम पर डिफाइंड होता है। तो अपने को nth पार्शियल सम जानना चाह रहा है, तो मेरे दोस्त nth पार्शियल सम क्या होगा, nth पार्शियल सम क्या होगा, ये एफ एन एक्स क्या शो कर रहा है, nth पार्शियल सम को शो कर रहा है। बहुत सिंपल है, यहाँ पर जे की वैल्यू जीरो रखेंगे तो जे की वैल्यू जीरो रखने पर क्या आएगा, वन, एक्स की पावर जीरो वन, फिर एक्स की पावर वन, जे की वैल्यू वन रखेंगे, एक्स की पावर वन, फिर टू रखेंगे, एक्स की पावर टू, ऐसे रखते जाएंगे डॉट डॉट एक्स की पावर एन, तो ये अपना हो जाएगा एन एथ पार्शियल सम। पर सिंपल है, यहाँ पर zero one two three four रखो तो ऑप्शन ए तो गलत हो जाएगा, है ना, क्योंकि यहाँ वन से शुरुआत होगी, यहाँ वन से शुरुआत हो रही है लेकिन यहाँ माइनस आ रहा है, कोई सम की बात कर रहे हैं, और यहाँ पर नेगेटिव साइन ऊपर से तो निकल के आ ही नहीं रहा। यहाँ पर फिर से वही गड़बड़ है क्योंकि एन एथ पार्शियल सम तक जाना है। ये अपना सही है कहीं ना कहीं, ऑप्शन डी एग्जैक्टली वैसा ही है जो अपन चाहते हैं, ये वाला, तो ऑप्शन डी राइट है। If T is compact then T is, ये कॉम्पैक्ट भैया पीछा नहीं छोड़ेगा। किसी भी Shift का पेपर उठा लो डी डबल सी टी जी टी का, कॉम्पैक्ट वाले, कॉम्पैक्ट वाले कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन जरूर आया। और मैंने कितनी बार बताया है, कोई भी सेट अगर अपना कॉम्पैक्ट होता है तो दो बातें होती हैं, वो क्लोज होता है मेरे दोस्त और वो बाउंडेड होता है। क्लोज और बाउंडेड ही क्या होता है मेरे दोस्त, कॉम्पैक्ट होता है। ये दो बातें जिसके पास होती है वो अपना क्या होता है, कॉम्पैक्ट होता है। तो T is compact then T is close and bounded. तो close bounded, option A is the right answer. Bounded open, close unbounded, unbounded open, गलत बात रे, गलत बात भैया, ऑप्शन ए राइट है, कितनी बार बताया।
ए सेट खालिस्तान if and only if it contains all limits point, देखते ही आएगा। ये चैप्टर 42 का छोटा सा रिजल्ट है जो मैंने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है। ऐसे बहुत सारे रिजल्ट मैंने आपको बताया है। Close set contain all of its limits point. Close set जो होता है ना, क्लोज सेट, क्लोज सेट जो होता है वो कोई सेट क्लोज कब होता है? If it contains all of its limits point, जो अपने सारे के सारे लिमिट्स पॉइंट्स को कंटेन करता है। और set of all limits points को डिराइव्ड सेट भी बोलते हैं। जो set of all limits point होता है ना, उसको क्या बोलते हैं मेरे दोस्त? डिराइव्ड सेट बोलते हैं। Derived, D E R I, D E R I V E D, derived set. और एक रिजल्ट ये होता है कि डिराइव्ड सेट क्या होता है मेरे दोस्त? क्लोज सेट होता है, क्योंकि डिराइव्ड सेट में set of all limits point को डिराइव्ड सेट कहते हैं। और कोई सेट क्लोज है क्योंकि if and only दोनों तरफा बात होगी ना, तो इसका मतलब जो लिमिट पॉइंट कंटेन करेगा वो डिराइव्ड सेट, डिराइव्ड सेट क्या हो जाएगा? क्लोज, if and only दोनों तरफ बात होगी। तो close set is the most correct answer. ये बहुत सिंपल बेसिक रिजल्ट है, जिसने टोपोलॉजी ऑफ रियल नंबर्स का कॉन्सेप्ट पढ़ा उसने ये रिजल्ट जरूर पढ़ा होगा, है ना। क्लोज सेट कब होता है? If and only contains all its limits point. ये थ्योरम है, स्टेटमेंट है। तो आपको देखो कितना बिल्कुल स्टेटमेंट ही बनकर आया, कितने सिंपल सा क्वेश्चन है, पढ़ते ही आंसर, अगर पढ़ा हुआ है तुरंत आंसर दोगे। ये बात याद रखना, डिराइव्ड सेट क्लोज भी होता है, एक एक्स्ट्रा बात बता दी आपको। नेक्स्ट देखो, topological space is a metric space. Topological space is metric space. मैंने आपको बोला था every metric space is a topological space but not converse. मतलब सभी टोपोलॉजिकल स्पेस मैट्रिक स्पेस नहीं होते। मैंने बोला था every metric space is topological space, हाँ, बट not converse. सभी टोपोलॉजिकल मैट्रिक स्पेस नहीं होते, मतलब कुछ एक हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते। तो नेवर वाली बात तो नहीं आएगी। नेवर तो हम तब कहेंगे every metric space never be a topological space. Every word तो नहीं कह रहा, ओनली टोपोलॉजिकल की बात कर रहा है, एवरी नहीं कह रहा। देखो क्वेश्चन बदल गया एवरी ना कहने से। अगर एवरी कहता तो नेवर कर देते, भाई सभी नहीं होते, सभी कभी नहीं होते। अगर ओनली टोपोलॉजिकल की बात कर रहा है तो उसका मतलब कुछ एक हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। अगर ये कहता है every metric space is topological space, तब बात सही थी। लेकिन टोपोलॉजिकल मैट्रिक होगा, सभी नहीं होते, समटाइम्स हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, है ना। वाइस वर्सा नहीं होगा, समटाइम्स वाली बात सही है, ऑलवेज वाली बात भी गलत है, सभी हमेशा नहीं होते, तो समटाइम्स हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। पी एंड फाई, ये देखिए ये पी और फाई क्या है, इक्विवेलेंट मैट्रिसेस, दो मैट्रिक्स स्पेस जो डिफाइन करते हैं। जैसे अपन यहाँ पर मैट्रिक्स स्पेस और एक्स डी डिफाइन करके लाते हैं, इसी प्रकार एक अपन एक्स डी स्टार भी डिफाइन कर सकते हैं। ये डी मैट्रिक फंक्शन को शो करता है। यहाँ पर मैट्रिक फंक्शंस को लिए पाई पी और फाई यूज कर रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, अपन एक्स डी और एक्स डी स्टार यूज कर सकते हैं। तो कह रहा है कि इक्विवेलेंट होंगे ए पी ए। देखिए यहाँ पर एक्स डी X D star, इसने एक्स की जगह तो ए इस्तेमाल कर लिया, डी और डी स्टार की जगह पर पी और फाई इस्तेमाल कर, पाई इस्तेमाल कर लिया। देन कह रहा है दोनों कैसे होंगे, तो एक बात याद रखना, जब भी दो मैट्रिक्स स्पेस इक्विवेलेंट होते हैं तो वो सेम सेट पर, सेम, सेम सेट पर डिफाइंड होते हैं और भैया ओपन होते हैं। तो टू मैट इक्विवेलेंट देन ये दोनों को दोनों कैसे होंगे, सेम सेट पर डिफाइंड होंगे और दोनों के दोनों सेम होंगे, मतलब दोनों के दोनों मैट्रिक्स स्पेस ही सेम होंगे एंड ओपन होंगे, कहीं ना कहीं ओपन वाली बात आएगी। अब देखो ये, ये भी एक स्टेटमेंट है मैट्रिक्स स्पेस की, ये शायद मैंने आपको चैप्टर 49 में बताया हुआ है, आप पढ़ेंगे रिजल्ट तो वहां मिलेगा आपको। ओपन डिफरेंट गलत बात, डिफरेंट क्लोज गलत बात, क्लोज सेम गलत, same and open, option D is the right answer, same और ओपन होंगे तो ये बात सही है। A set T is compact if it is has the property, compact का जिक्र आ रहा है मतलब क्लोज और बाउंडेड की बात होगी, है ना। और जब भी कॉम्पैक्ट आता है तो उसका कनेक्शन हेनरी बोरल प्रॉपर्टी होती है। जैन बोरल ये तो कोई नाम ही नहीं है, हेनरी कोरल भी गलत, जैसे एक्चुअल नाम तो हेनरी बोरल है, तो आपको कंफ्यूज करने के लिए ए वहीं अपनी मर्जी से कुछ भी नाम बना दिए। हेनरी कोरल कोई नाम ही नहीं है, जैन बोरल कोई नाम ही नहीं है, यूनिक, यूनिक ये तो कोई मतलब ही नहीं बनता, यहाँ पर कोई कनेक्शन नहीं बन रहा। Henry Borel is the right answer. ये एक प्रॉपर्टी होती है, बताऊं क्या होती है, हेनरी बोरल थ्योरम एक तरीके से एक प्रॉपर्टी है, वो स्टेटमेंट क्या है वो बता के चलता हूँ, कहीं काम आ सकती है, वैसे मैं ऑलरेडी काफी बार बताया भी है। वो ये कहती है कि every open, every open cover of a compact set, every open cover of a compact set has a finite subcover, finite subcover. अब ये कवर क्या चीज होती है, ओपन कवर क्या होती है, मैंने बहुत अच्छे से बताया हुआ है। ये स्टेटमेंट है किसकी, हेनरी बोरल थ्योरम की, हेनरी बोरल प्रॉपर्टी की। Every open cover of a compact set has, compact set has a finite sub cover. एक हेनरी बोरल थ्योरम है, एक विट्रास थ्योरम है, ये मैंने सब आपको अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन करके इस थ्योरम का ये स्टेटमेंट है, इस हेनरी बोरल थ्योरम की, इसका प्रूफ भी मैंने करवा रखा है कि कैसे इसको प्रूव करना है, कॉन्सेप्ट को बहुत डिटेल में पढ़ा रखा है, चैप्टर 42 में मिलेगा। फिलहाल देखो स्टेटमेंट मैंने बोला कि स्टेटमेंट ही क्वेश्चन बनकर आते हैं, प्रूफ को बार बार देखने की जरूरत है ही नहीं, एग्जाम में थोड़ी ना आएंगे। तो एवरी कॉम्पैक्ट सेट कौन सी प्रॉपर्टी रखता है, हेनरी बोरल, और प्रॉपर्टी क्या है, every open cover of a compact set has a finite sub cover. ये बाकी नाम तो फर्जी हैं, यूं चिपका रखे। If all convergent sequence are mapped to a convergent sequence then the function is, अरे भैया जब भी कन्वर्जेंट सीक्वेंस की बात होती है, मैप करता है तो सीधी सी बात है कंटिन्यूअस ही आएगा।
ऑप्शन में क्या है? कॉन्टिन्यूस ये रहा, नॉट डिफाइंड, डिफरेंशिएबल, डिसकंटिन्यूअस, गलत बात। जब भी कोई फंक्शन अपने पास, देखो मैं फिर से अच्छे से बता के चलता हूं, जब भी कोई फंक्शन अपने पास एक्स टू वाई कॉन्टिन्यूस होता है, नोट कर लेना ये काम आएगा मेरे दोस्त, जब भी कोई फंक्शन अपना एक्स से वाई कंटिन्यूस होता है तो जो सीक्वेंस होता है, सपोज करो यहां पर एक सीक्वेंस बन रहा है एफ ऑफ ए एन से, सीक्वेंस ऑफ फंक्शन, तो वो कन्वर्ज करेगा एफ ऑफ ए को, ये यहां से आएगा और ये यहां से आएगा। तो जब मैप करता है कन्वर्जेंट सीक्वेंस, देखो लिख रखा है ऑल कन्वर्जेंट सीक्वेंस, ये ऑल कन्वर्जेंट सीक्वेंस को शो कर रहा है, मैप्ड करता है, एक मैपिंग बनाता है यहां से वहां, यहां से यहां की तरफ, किसकी तरफ, एक कन्वर्जेंट सीक्वेंस की तरफ, ये भी एक कन्वर्जेंट सीक्वेंस को शो कर रहा है। देन द फंक्शन कैसा होता है, फंक्शन मेरे भाई कंटिन्यूअस होता है, है ना। तो option A is the right answer. ये एक स्टेटमेंट है थ्योरम की, है ना, मैट्रिक्स स्पेस, टोपोलॉजिकल स्पेस पढ़ते हैं वहीं पर आती है ये। तो option A is the most correct answer. उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 81 में चलते हैं। Every sub group of prime order is cyclic, non abelian, triangular abelian. देखते हैं मालूम चल रहा है। चैप्टर 33 मॉडर्न अलजेब्रा पढ़ा रखा है, इसका बेसिक रिजल्ट्स थ्योरम से तो एक तरीके से प्रॉपर्टी है, एज रिजल्ट आपको याद रखना है कि कोई भी ग्रुप जिसका ऑर्डर प्राइम होता है, पी, जैसे हम लोग प्राइम नंबर्स को पी से डिनोट करते हैं, पी की वैल्यू 3 है, 5 है, 2 है, ये सब प्राइम नंबर्स होते हैं। अगर किसी ग्रुप का ऑर्डर प्राइम आता है तो वो अपना क्या होता है, साइक्लिक होता है। लेकिन इसमें एक रिजल्ट भी अपन ने पढ़ा था कि every cyclic group is a abelian group, is an abelian group. तो कहने का मतलब अगर कोई ग्रुप साइक्लिक है वो अबेलियन तो हो गया होगा, तो उसका मतलब अगर किसी ग्रुप का ऑर्डर प्राइम है तो वो साइक्लिक भी होगा और अबेलियन भी। इसके दोनों के दोनों ऑप्शन करेक्ट हैं, option A and D both are correct. तो ये आपको ध्यान रखना है, है ना। नेक्स्ट चलते हैं। A group G is complete. अरे ये तो रिपीटेड क्वेश्चन है, ऐसा ही क्वेश्चन पीछे प्रीवियस पेपर सॉल्यूशंस किए हैं अपन ने, शायद किसी ना किसी पेपर में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। कह रहा है कि जी अगर कोई ग्रुप कंप्लीट है अपना, तो जी से लेकर आई जी तक एक फंक्शन डिफाइन करे, एक मैपिंग डिफाइन करे जो जी से ऑटोमॉर्फिज्म तक जाती है, ऑटोमॉर्फिज्म ऑफ जी तक जाती है, तो वो अपनी आइसोमॉर्फिज्म होती है। ये बेसिक रिजल्ट्स हैं, कुछ एक स्टेटमेंट्स हैं, रिजल्ट्स हैं, प्रॉपर्टीज हैं जो अपनों को याद रखनी है। आइसोमॉर्फिज्म के बारे में आपको काफ़ी बार बताया हुआ है, जो वन वन होता है और ऑन टू होती है, वन वन हो, होती है और ऑन टू होती है, वो अपनी होमोमॉर्फिज्म क्या होती है, आइसोमॉर्फिज्म कहलाती है। तो जब कंप्लीट का जिक्र आए ऑटोमॉर्फिज्म जी से, तो अपन कहाँ जाएंगे, आइसोमॉर्फिज्म की तरफ जाएंगे ना। Option D is the right answer. Next चलते हैं, देखिए क्या कह रहा है, let G be a finite group, G एक फाइनाइट ग्रुप है and order of G is equal to P to the power R into M. ये मोड ऑफ, मोड के अंदर जी जो लिखा हुआ है बेसिकली ये, ये क्या करता है, ऑर्डर ऑफ जी को रिप्रेजेंट करता है। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, है ना, मेरा कह रहा है कि m is not divisible by p, ये तो भैया साइक्लिक वो क्या बोलते हैं सैलो पी सब ग्रुप की डेफिनेशन की तरफ जा रहा है, है ना। हालांकि अपने सैलो सब ग्रुप नहीं पढ़ा है, ये अपने सिलेबस में नहीं आता, एक दो ही, एक दो क्वेश्चन ही है, एक ही क्वेश्चन है शायद ये जो सैलो के ऊपर आया हुआ है, इसको पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, अपने सिलेबस में नहीं है। हालांकि हल्का जरा सा टच है वो थोड़ा बहुत है, वो मैं आपको बता के चलूंगा, कहीं काम आ सकता है आपके, है ना। जैसे ये बात लिखी आती है m is not divisible by p, या फिर हम यूं कह सकते हैं p not divides m, p not divides m, ये ऐसे भी लिखा सकता है, एक ही बात है। Then the property do not fit for the condition, इस कंडीशन के लिए देखिए कह रहा है, इस कंडीशन के लिए, इस कंडीशन के लिए कौन सा ऑप्शन फिट नहीं रहेगा, है ना। देखिए इसमें आपको थोड़ा ध्यान से देखें तो ये जो मैंने कंडीशन बताई है, डेफिनेशन जो ऑर्डर ऑफ जी को दिखा रहा है और फाइनाइट ग्रुप की बात कर रहा है, तो ये कहीं ना कहीं सैलो पी सब ग्रुप की तरफ जा रहा है। और देखिए ऑप्शन आप देखेंगे तो उसमें भी देखिए every p sub group of G contain in the Sylow, तो कहीं ना कहीं सैलो को जिक्र आ रहा है। तो पहले आपको मैं वही बता के चलता हूँ। देखो यहाँ पर एम और एन, यहाँ पर आर और एम इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं आपको बेसिक डेफिनेशन बता के चलूँ सैलो सब ग्रुप की, सैलो पी सब ग्रुप की, सैलो पी सब ग्रुप। और बेसिकली अगर हम थोड़ा एमएससी लेवल का मैथमेटिक्स की तरफ बढ़ें तो बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ में आपको सैलो सब ग्रुप्स के बारे में मिल जाएगा कॉन्सेप्ट। नेट लेवल की जो तैयारी कर रहे हैं खासतौर से एमएससी के बाद, वहाँ पर ये कॉन्सेप्ट चलता है। और बेसिकली तीन प्रकार की थ्योरम्स होती है, सैलो थ्योरम्स फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तीन थ्योरम्स काम करती है इसके ऊपर। फिलहाल मैं आपको थोड़ा बता के चलता हूँ सैलो पी सब ग्रुप का कॉन्सेप्ट क्या है। देखिए <clears throat> अगर अपने पास कोई ग्रुप जी है, फाइनाइट ग्रुप है, और उसका ऑर्डर इस प्रकार से लिखा जा रहा है p to the power m into n, मैंने यहाँ पर आर की जगह क्या इस्तेमाल कर लिया, एम और एन, वो भी ठीक है, मैंने अपनी लेवल पर चीज़ों को यूज किया है। थोड़ा यहाँ पर बता के चलें आपको, जो पी होता है ना, ये पी, ये पी आपका होता है एक प्राइम नंबर, पी आपका एक प्राइम नंबर होता है। एम और एन क्या होता है, एम और एन ये क्या होता है, पॉजिटिव इंटीजर्स होते हैं। क्या होते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स। एंड जो पी है वो डिवाइड नहीं करता है एन को, मतलब n is not divisible by p। तो ऐसे केस में जो सब ग्रुप होता है एच, जो, जो ग्रुप जी का जो सब ग्रुप एच होता है वो कहलाता है H is known as, known as Sylow P sub group, Sylow P sub groups कहलाता है। ये सब बातें होती है। अच्छा एक खास बात और, अगर आप पी अपना फाइनाइट ग्रुप का ऑर्डर, अगर पी कोई फाइनाइट ग्रुप है और ऐसे केस में अगर पी डिवाइड करता है ऑर्डर ऑफ जी को, अगर पी प्राइम नंबर जो है वो डिवाइड करता है ऑर्डर ऑफ जी को, तो ऐसे केस में क्या होता है, ऐसे केस में अपने पास जो दो सैलो सब ग्रुप्स होते हैं वो एक दूसरे के कॉन्जुगेट होते हैं, है ना। जो भी दो सैलो सब ग्रुप होंगे, जो भी जो जो भी दो पी सैलो सब ग्रुप्स होंगे, है ना, वो क्या होंगे, कॉन्जुगेट होंगे।
कैसे होंगे? कॉन्जुगेट होंगे एक दूसरे के। ये आपको ध्यान रखनी है। अगर P divide करता है ऑर्डर ऑफ G को, G एक फाइनाइट सब ग्रुप है, फाइनाइट ग्रुप है, तो उसके जो दो सैलो P सब ग्रुप्स होंगे, जो दो P सब ग्रुप्स होंगे वो एक दूसरे को डिवाइड करेंगे, सॉरी एक दूसरे के कॉन्जुगेट होंगे। अब देखिए, अब इस क्वेश्चन पर आते हैं, तो कौन सी प्रॉपर्टी फिट नहीं रहेगी इस कंडीशन में? पहली कंडीशन देखिए, every P shallow, every P sub group of group G contained in shallow P sub group, ये बात तो ठीक है, जो भी सब ग्रुप होगा पी सब ग्रुप होगा जी का, वो सैलो सब ग्रुप जी के अंदर कंटेन्ड होगा, ये बात ठीक है। Let S P denote the number of shallow sub groups, ये नंबर ऑफ सैलो सब ग्रुप को डिनोट करता है इस, इस कंडीशन। देखो अपने को जो आंसर सेलेक्ट करना है वो इस कंडीशन के हिसाब से चलना है, इस कंडीशन के हिसाब से। तो ऑप्शन ए तो सही है, पी सब ग्रुप जो होंगे वो सैलो सी सब ग्रुप के अंदर कंटेन्ड होंगे, और ये अपने क्या दिखाता है, नंबर ऑफ सैलो सब ग्रुप को दिखाता है, ये बात भी ठीक है। Any two sub group of sub group, any two shallow P sub groups are conjugate, ये कॉन्जुगेट होते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर बताया ना, पी अगर पी का ऑर्डर डिवाइड कर जाता है, सपोज करो यहाँ पे एन की वैल्यू वन आ जाए, टू आ जाए, एन की वैल्यू वन आ जाए इस प्रकार से, तो कहीं ना कहीं ये अपना डिवाइड कर जाएगा इस केस में पी ऑर्डर ऑफ जी को, है ना। उस केस में अगर डिवाइड करता है तो ये जो दो पी सब ग्रुप्स होंगे वो क्या होंगे, कॉन्जुगेट होंगे। इस shallow P sub group is normal if only it is the only sub group, ये ये बात भी ठीक है, ये थ्योरम है, स्टेटमेंट है कि अगर कोई सैलो पी सब ग्रुप नॉर्मल है, if and only if it is the only sub P sub group, अगर वो केवल एक ही खुद ही सैलो पी सब ग्रुप है तो वो नॉर्मल ही होगा। लेकिन इस कंडीशन के हिसाब से चले तो अपने पास यहाँ नॉर्मल वाली कोई कंडीशन यहाँ पर शो नहीं हो रही है। स्टेटमेंट तो ये ठीक है, लेकिन इस गिवन कंडीशंस पर ये स्टेटमेंट फिट नहीं हो रही है, तो option D is the right answer. तो अभी मैं ये हटा रहा हूँ, है ना। तो अगर अपन करेक्ट आंसर की तरफ जाएं तो ये बात ठीक तो है सारी, इस गिवन कंडीशन के हिसाब से ये सारी बातें ठीक है, लेकिन इस गिवन कंडीशन से ये नॉर्मल वाली बात यहाँ पर फिट नहीं हो रही है। हालांकि ये ठीक है ये बात, लेकिन इस गिवन कंडीशन में फिट नहीं है, तो ऑप्शन डी की तरफ जाएंगे। नेक्स्ट देखो, let S I less than equal to G, ये कहीं ना कहीं एक तरीके से ये शो करना चाह रहा है कि भाई H one H two sub groups हैं ग्रुप जी के, तो इस प्रकार से ही ये बातें, subset of H one subset of G, H two subset of G, इस तरी-, इस तरीके से यहाँ पर ये less than equal to format में लिखना चाह रहा है कि H one less than equal to G for I कहाँ पे जा रहा है, एन तक जा रहा है। Then which of the following sets does not satisfy the IDP? IDP, what do you mean by IDP? IDP मतलब internal direct product, internal, internal direct product, internal direct product को बोलते हैं IDP। ये कह रहा है कौन से ऑप्शन ऐसा है जो IDP property को सेटिस्फाई नहीं करेगा। पहला एक बार देखिए कि H one into H two dot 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 H N is equal to X one into dot dot X N where X I, X I belongs to X I, ये ही बात गलत है। मतलब दो एलिमेंट्स उठाएंगे ना, जैसे एच अपना एक element H one H H one से आया और एक्स वन एच वन से आया, इसी प्रकार से इन जब एलिमेंट्स निकालेंगे H one H two H three इस प्रकार से और X one X two X three इस प्रकार से, तो कह रहा है उनका जो प्रोडक्ट निकालेंगे ना H one H two dot H N का, वो इसके इक्वल होता है। ये बात सही नहीं है, डायरेक्ट प्रोडक्ट में ये पॉसिबिलिटी नहीं है कि इक्वल हो सकते हैं, है ना, इस बात का ध्यान रखना है। जैसे यहाँ पर मैं कह दूँ भाई two into three into four, हाँ X H one H two H three की वैल्यू, यहाँ पर मैं कह दूँ one into two into three, तो ये बराबर होंगे, ये जरूरी नहीं होता। H I belongs to G for all I, हाँ ये बात सही है कि सारे के सारे जो एलिमेंट्स होंगे एच आई के सब ग्रुप्स के वो जी के अंदर बिलोंग करेंगे, ये बात ठीक है। कह रहा है G is equal to H one into H two dot dot, मतलब ये जो डायरेक्ट प्रोडक्ट है ना, देखिए अगर ग्रुप जी के H one H two H one H two dot H N ये सारे के सारे सब ग्रुप है, तो इंटरनल डायरेक्ट प्रोडक्ट में उन सभी सब ग्रुप्स का जो प्रोडक्ट होता है वो कहीं ना कहीं जी के इक्वल ही होता है, ये बात ठीक है। अगर जी के H one H two H N सब ग्रुप्स हैं तो उन सबका प्रोडक्ट किसके इक्वल होगा मेरे दोस्त, जी के इक्वल होगा। और ये प्रोडक्ट किस प्रकार से डिफाइंड होगा, ये डिफाइंड होगा set having element H one into H two dot dot H N, फिर H I belongs to capital H I, मतलब कि ये एच वन आएगा कैपिटल एच वन से, नेक्स्ट एच टू आएगा कैपिटल एच टू से, डॉट डॉट एच एन आएगा एच एन से, ये वाली बात, ये बात भी ठीक है। नन ऑफ के बारे में पता नहीं है, तो अपन से पूछ रहा है सेटिस्फाई नहीं करेगा, तो ये पहला ही ऑप्शन राइट है, पहला ही ऑप्शन नहीं करेगा। ऑप्शन बी और सी तो आराम से करेगा भैया, है ना, इन सबका प्रोडक्ट ही जी होगा और इस सब के प्रोडक्ट को इस प्रकार से डिफाइन करेंगे। तो ओवरऑल अगर हम बात करें, ओवरऑल अगर हम बात करें तो ऑप्शन डी नोट के हिसाब से चलें तो option A, sorry option A is the right answer, option does not के हिसाब से चले तो ये दोनों बातें तो ठीक है। Which is not the level transitive of conjugate classes, पूछा रहा कि कौन सा ऐसा ट्रांजिटिव का लेवल नहीं है यहाँ पर, not the level transitive of conjugate classes की बात कर रहे हैं। आपको मैंने चैप्टर थर्टी थ्री में कॉन्जुगेट का कॉन्सेप्ट पढ़ाया था। जैसे अपने पास कोई दो एलिमेंट है ए और बी जो ग्रुप जी के अंदर बिलोंग करते हैं, तो बी कहलाता है conjugate, conjugate of A, B कहलाता है conjugate of A if B is equal to X inverse A X, याद आ रहा है जहां एक्स कहां से बिलोंग करता है, जी से। तो ये सब चीजें मैंने आपको पढ़ा रखी है, तो कहीं ना कहीं अपन से ये जाना चाह रहा है जो कॉन्जुगेट वाली बात है, अगर अपन ए कॉन्जुगेट टू बी कह रहे हैं तो उसको इस प्रकार से लिखते हैं, और ये कहलाता है अपना relation of conjugacy, relation of conjugacy. और कहीं ना कहीं जो रिलेशन ऑफ कॉन्जुगेसी होता है वो अपना इक्विवेलेंस रिलेशन होता है, कहने का मतलब वो रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव सब प्रकार से होता है। अपन से जानना चाह रहा है चीज not the level of transitive, transitive का कौन सा लेवल नहीं है, तो ट्रांजिटिव तो है ही है, इनवर्स ट्रांजिटिव वाली बात नहीं आएगी यहाँ पर, डबल ट्रांजिटिव, फुल ट्रांजिटिव, ये सब ट्रांजिटिव के अंदर ही आते हैं। तो अगर ऑप्शन ए की तरफ जाए तो इनवर्स ट्रांजिटिव वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पर काम नहीं करेगा दोस्त। तो अगर अपन बेस्ट करेक्ट आंसर की तरफ जाएं तो option B is the right answer, inverse transitive की तरफ ये नहीं जाने वाला है, है ना। फुल ट्रांजिटिव, डबल ट्रांजिटिव सब इसी के अंदर आ जाने वाले हैं, है ना। चलिए।
नेक्स्ट देखो, a finite group G is, एक फाइनाइट ग्रुप जी है वो क्या है आपका, if and only if it is, if and only if every element has a order of power, मतलब कोई ग्रुप जी है और उसका ऑर्डर जो है पी, पी एक प्राइम नंबर उसकी पावर में है, पावर वन पावर टू इस प्रकार से, इस प्रकार से है, तो वो क्या है? ऑप्शन देखो, dihedral group, cyclic group, P sub group है, तभी तो अगर पी की पावर में आ रहा है ग्रुप का ऑर्डर तो उसको स्पेसिफिक नाम दिया गया ना, पी सब ग्रुप, तो उसमें कुछ ज्यादा सोचने वाली बात है ही नहीं। Option C is the right answer. Next देखो, every non trivial finite group, every non trivial finite P group, every non trivial finite P group has centre graphical, nodal, radial, non trivial. अगर non trivial finite P sub group है तो उसका जो सेंटर होगा वो भी कैसा होगा, नॉन ट्राइवल ही होगा। इस बात का ध्यान रखना है। सिंपल बेसिक रिजल्ट है, थ्योरम्स होते हैं ये सब, वन लाइनर क्वेश्चन की तरह इस्तेमाल हुई है, इनके प्रूफ के पीछे नहीं जाना अपने को। ए खालिस्तान ब्लैंक में क्या आएगा, a group of G is sub group of H such that alpha H is equal to H for all automorphism alpha of G। मतलब अल्फा जो है ना वो कहाँ से आ रहा है, जी से आ रहा है। देखिए ये अपना कहीं ना कहीं अल्फा एच, ये left coset right coset concept पढ़ा था अपन ने, तो अगर अल्फा एच बराबर एच आ रहा है तो कहीं ना कहीं ये करैक्टरिस्टिक्स ग्रुप की बात करना चाह रहा है। ऑप्शन देखते हैं, augmented sub groups and general sub groups, characteristic sub group, normal sub group. अपन जाएंगे ऑप्शन सी की तरफ, कैरेक्टरिस्टिक सब ग्रुप। अगर ये इस तरीके से ना होगा, इस प्रकार से होता अल्फा एच बराबर एच अल्फा, तो कहीं ना कहीं ये अपना लेफ्ट कोसेट राइट कोसेट को इक्वल शो करने की बात कर रहा है, तो ऐसी कंडीशन में नॉर्मल की तरफ जाते हैं। लेकिन अभी ये वाली बात तो नहीं है, है ना, ये वाली बात तो नहीं, तो नॉर्मल की तरफ तो नहीं जाएंगे, ऑप्शन सी की तरफ जाएंगे, कैरेक्टरिस्टिक सब ग्रुप की तरफ, है ना। Which is, which condition is not equivalent regarding the group theory? Group theory के अकॉर्डिंग कौन सी कंडीशन इक्विवेलेंट नहीं है? Alpha belong, A belongs to G for all X belongs to G. अरे भैया ये तो कोई ए जी में जाएगा जब एक्स जी में जाएगा, इन दो ए और एक्स के बारे में कोई कहा ही नहीं जा रहा, कोई रिलेशन नहीं गिवन है, तो अपन कुछ नहीं बोलेंगे। G one alpha one intersection G two alpha one is a singleton set having element D one, ये बात भी ठीक है, है ना, कहीं ना कहीं इन दोनों के कॉमन एलिमेंट को इस प्रकार से लिखा जा सकता है। G one alpha one is equal to G one, हाँ बिल्कुल लिख सकता है, अभी थोड़ी देर पहले कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पढ़ा था अपन ने, तो ये चीज़ भी ग्रुप थ्योरी के अंदर पॉसिबल है। G two alpha one is a singleton D one with D one alpha one is equal to D one, ये बात भी ठीक है। हाँ कहीं ना कहीं जो एलिमेंट होगा इसमें इस प्रकार से फॉर्मेट में होगा, सिंगलटन सेट होगा तो उस इस प्रकार से लिखा जाएगा, तो ये बात भी ठीक है। लेकिन ये कंडीशन जो है कि ए जी में होगा तभी एक्स जी में होगा, ये तो कोई इसमें कोई ग्रुप थ्योरी की ऐसी कोई खास बात नजर नहीं आ रही। तो नोट के हिसाब से चलें तो अपन ऑप्शन ए की तरफ जाएंगे, option A is the right answer. और आज का अंतिम क्वेश्चन मैथमेटिक्स के हिसाब से देखें तो ये अपना अंतिम क्वेश्चन है, 90 क्वेश्चन मैथ्स के आते हैं, 10 क्वेश्चन अपने पेडागोगी के आते हैं। फिलहाल इस पर आते हैं। Which condition is not used satisfy internal direct product? Internal direct product IDP, internal, internal direct product में कौन सी प्रॉपर्टी जो सेटिस्फाई नहीं करेगी, use to satisfy. G one alpha one is equal to G one, G one alpha one is equal to G one, यही है वो जो अपनी यहाँ पर डायरेक्ट प्रोडक्ट में काम नहीं करती। डायरेक्ट प्रोडक्ट में जो एलिमेंट्स का प्रोडक्ट होता है वो कहीं ना कहीं उनके सब ग्रुप्स को प्रोडक्ट की फॉर्मेट में लिखते हैं। हाँ ये हो सकता है उन, उनका देखिए ये मोड की फॉर्म दिखा रहा है, ऑर्डर दिखा रहा है, ये क्या दिखा रहा है अपना, इस राइट कोसेट्स का ऑर्डर दिखा रहा है। ये इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और इसको अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, order of G two alpha one. तो कहीं ना कहीं ये ऑर्डर को शो करता है। दो का ऑर्डर इक्वल हो सकता है मेरे दोस्त, हाँ हो सकता है, ऑर्डर इक्वल हो सकता है। Every element of G one commutes with the every element of G two, ये बात भी ठीक है, कम्यूट कर सकते हैं। G has a neutral identity element, ये बात भी ठीक है। तो कहीं ना कहीं अगर हम बात करें जो सेटिस्फाई नहीं करेगी वो ये वाली बात है, ये वाली बात है। तो option A is the right answer. तो करेक्ट ऑप्शन की तरफ जाएं तो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट होगा, ये बात आपको ध्यान रखना है। ऑर्डर इक्वल हो सकता है, कम्यूट कर सकता है, इन न्यूट्रल आइडेंटिटी एलिमेंट हो सकता है। अगर नहीं की तरफ जाएं तो ये, ये वाली कंडीशन यहाँ पर इंटरनल डायरेक्ट प्रोडक्ट में काम नहीं करती है। तो option A is the right answer. तो यहाँ पर अपना मैथमेटिक्स के 90 क्वेश्चंस कवर होते हैं। उम्मीद करता हूँ समझ आए, पसंद आए होंगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अ, 91 से 100 जो कि अपने, अ, पेडागोगी के हैं। उनके सॉल्यूशन मैंने ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन कर सक-, कर रखे हैं। अगर इनमें कोई अगर ऑप्शंस जो अपना पेपर ओरिजिनल पेपर आया था, अ, इस एग्जाम के लिए, उसमें अगर थोड़ा बहुत अगर आपको डाउट आता है कि इस ऑप्शन ए नहीं भी है तो आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी आप उसको ठीक करेंगे। फिलहाल ये पेडागोगी क्वेश्चंस जो होते हैं इनके मैं आपको हाईलाइट करके बताऊंगा, ये आपको खुद से कंफर्म करना ही है सही है या नहीं, क्योंकि मैथमेटिक्स के लगभग सारे पार्ट मैंने आपको कवर करके दिए, ठीक है ना। एक बार आप जरूर यहाँ से एक बार मैथ जरूर कर लीजिएगा। तो देखिए पहला ऑप्शन 91, 91 क्वेश्चन क्या है, what is the main objective of punishment of students, इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा it is form of moral education. पिछला जो पेपर सॉल्यूशंस करवाया था तो किसी स्टूडेंट ने, अ, यूट्यूब पे कमेंट किया हुआ है कि सर पेडागोगी का जो क्वेश्चन नंबर 91 है उसमें मुझे डाउट है। तो पेडागोगी के जो 10 क्वेश्चन लास्ट के होते हैं ना, अगर आपको इन पे डाउट भी आते हैं तो अपने जो सब्जेक्ट एक्सपर्ट हैं जहाँ से भी आप पढ़ रहे हैं वहाँ से आप इस चीज़ को कंफर्म करेंगे, क्योंकि इन क्वेश्चंस का सही या गलत मैं आपको एग्जैक्ट नहीं बता पाऊंगा, मैं वही बता रहा हूँ जो ओरिजिनल पेपर में आया हुआ है। तो आप इनको खुद अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर चेक जरूर करें एक बार, है ना। एक आधा ऑप्शंस में ऊपर नीचे हो भी सकता है कोई क्वेश्चन, है ना।
नेक्स्ट देखो, gender differences can be noticed in relation to physical activities whereas men are into manual labour. Next देखो, which of these is benefit of an activity based curriculum to develop creative thinking skills. Next अपन चल रहा है literacy skills specialized to history, science, mathematics, literature और other such matter is called dispensary literacy, which is the first step towards equality. Define, define the purpose and parameters. Mathematics study can help person develop which of the following skills? Better problem solving skill. ये बात तो ठीक है, मैथमेटिक्स प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल पैदा करता है। In order to arrive at gender equalized school, a hostel, a holistic approach involving various interventions, interventions is required from following which is holistic approach. कह रहा है कि training teachers in the skills for making the teaching and learning process responsive to a specific need of girls and boys. Blank of the UNCRPD detail deals with the right to education person with disabilities, Article 24 यहाँ पर आएगा। Which of the following is not characteristics of good information? Costly. अच्छा जी। Narration is an art in itself which aims at representing to pupils, है ना। तो ये थे अपने 100 क्वेश्चंस थर्टीन सितंबर का जो एग्ज़ाम था 2021 का Shift 1 का, तो इसके अपन ने पूरे 100 क्वेश्चंस को कवर कर लिया है। और मैं उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ तक पढ़ा है वह सारा समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर कोई भी बात आपको पसंद आती है, अच्छी लगती है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बहुत मेहनत से चीज़ें तैयार होती हैं, है ना। अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूलें ये वीडियो। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाएं, बेल आइकन के बटन दबाएं ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आप हमारे पेड कोर्स के साथ जुड़ना चाहते हैं, हमसे पढ़ना चाहते हैं तो एप्लीकेशन Nitin Sharma Maths को ज़रूर डाउनलोड करें और कोर्स का डिस्क्रिप्शन पढ़ें, सारी बातें तसल्ली से, उसके बाद आप कोर्स को ज्वाइन करें। फिलहाल के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे आपसे फिर एक नई वीडियो के अंदर, है, और एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद, वंदे मातरम।